और आप हैं शंजय सुकला जी सोभन सरकार आपके और से जनक जी के सुन्दर विलाब पर प्रुभाविट हो करके एक से पत्रमद्राय जनक जी के चड़ों में समर्पित हैं बहुत भनवात पुट सस्सा धुआ दिए बेटिया आप बेटी वाले बैठे हैं आप बेटी वाले जिसने बेटी को जाया है जिसने बेटी को जन्म दिया है और आप हैं पावनी आदो जी जनक जी के सुन्दर विलाब पर प्रुभावद हुए हैं और एक्क्यावल पत्रमद्राय जनक जानकी की चड़ों में समर्पित हैं और बहुत धन्वार यह बेटिया दुनिया की जाय होगी और यह बेटिया बेद की पावन रिचाएं होगी ऐसे होते हैं बेटिया और आप हैं राजू सैनी जी आपकी और से एक्क्यावन पत्रमद्राय जनक जी के चड़ों में समर्पित हैं और बहुत धन्वाद धन्वार हाँ देखिए प्रधान जी जिनको देना हो तो हमारे प्रधान जी बैठ गए हैं उनको लिखा लें दियूपति उत्तु के भूपती जाए सुनकर कन्या प्याह कहाई देवयारे दादों पी आए ये पिपुले फीर की बना दिखाए जिन तु नहीं दादों अब भी तूटा पुझसे कोई पाप हुआ है ऐसा लगेता बिधीर फेलू था या फिर आज ये फाकिर ये पी प्रशूनी बशुंधरा ये फीरो शे तिर पूले हो गई पिस्वर चैता प्रम्हा से थी कैसी भारी फूलू अज विधाता ने पिस्वर थोड़ने वाले की रचना ही नहीं उसे रचना ही नहीं नहीं है आज थरा पे पीर आज सुख सुखा दे कोई पीर नहीं है जो आज मेरे प्रण की पूर्च कर दे मेरी पेठी के बाद में शितूर भर दे मेरी पेठी के हाग पी ले कर दे कोई जिर नहीं है नहीं है यह आप हैं बेदेही सरण मिस्रा जी कुरसेडाल प्रण जी आपकी और से एक से एक पत्त मद्राय जिलक जी की चड़ों में पुना समर्पित हैं और एक्यावन पत्त मुद्राय भ्रगुनात्र पाठी राम लिला ध्यच आपके और से एक्यावन पत्त मुद्राय जिलक जी के चड़ों में समर्पित हैं और एक्यावन पत्त मुद्राय अनिल सिंग यादो जी राम लिला के जुट समर्पित हैं आपके और से जनक जी के च नहीं है आज खरा देखी रो रही बेटिया की अधीर बहे रहा इतने दो में नहीं अब को नहीं बनाए तीर नहीं है आज तरा में तीर नहीं है जिसने बेटी को जाया नहीं जिसने बेटी को जन्म नहीं दिया बेटी के दर्द को बेटी के किस्ट को क्या जाने कि बेटी का दर्द क्या होता है बेटी का किस्ट क्या होता है और जिस माता पिता ने बेटी को चल्म दिया है बेटी को जाया है वो माता बेटी के दर्द को बेटी के कष्ट को वही माता तमस्ती है क्योंकि ये बेटिया मंता मही होती है इन बेटियों के हिदे में मंता कूट कूट के भरी होती है बेटी मम्ता की मोटी बनी के जब ये पिता इन वेटियों का दिवाहते करने जाते है और दिवाहते कराते है ये मेटिया कदी नहीं पूछती पिता जी आप मुझे कहां भेज रहे हैं जीवन भर मैं आपके साथ में रही हूँ आपने मुझे चल्ब दिया है आपने पाला है बोसा है बड़ा किया है और आज मुझे अपने से अलग कर रही है माता जी आज अपने से मुझे अलग कर रही है कहां मुझ रही है बेती ममता की मोटी बखत जहां कहो चल्ब देती है किसके संग तुमने गाठे बात्वी स्वीकार तुरंते कर लेती माता जी ता चाहे जहां विवाह खरावे बेती कि मुझे माता जी कहां बेज रही है जिसने कन्या जाई ही रही वो कन्या कहां दुख क्या जाने जिसे पेरे दिवाई भटी नहीं वो पीरे पराई क्या जब जिन माता पिता के नेत्रों में आशू होगे वो चरूर माता पिता बेटी वाले होगे जिने आखों में आशू होगे वो मा बेटी वाली होगे जो माता यहां रो रही है वो मा बेटी वाली होगे पेटी की ममता मा के बिन ये संसारी भला ये क्या जाने जिसके गन्या चाही ही नहीं वो गन्या का दुक क्या जाने संसार का कोन ऐसा मता पिता है जो अपनी बेटी को जब कुछ देने के बाद भी उसके हर्दे में संदोस नहीं होता है वो यहीं दोते है कि मैंने अपनी बेटी को बहुत कम दिया है क्या नहीं देते बेटी को सब कुछ भी देतो फिर भी संदोसे नहीं होता बेटी की दुखते बिदाईी ने हर्दे यहां देखा रूपा और जिसने बेटी को विदा किया है विदाईी का दुख वही समझ सकता है और जिसने बेटी को विदा नहीं किया बेटी के दर्द को बेटी के दुख को कभी समझ नहीं तकता पिदाई को जान नहीं करता जिसने की तेटी पिदा नहीं वो दुखे पिदा का क्या जाने जिसने कन्या चाही ही नहीं वो कन्या का तो खी पिदा जाने संसार के लोग बेटों की चाहना रखते हैं कभी बेटी की चाहना नहीं रखते हैं संसार के लोग यहीं चाहते हैं कि मुझे बेटा प्राप्त हो जाएं नेकिन नहीं बेटा क्यों प्राप्त हो जाएं बेटे की चाहना क्यों रखते हैं इसलिए रखते हैं कि बेटा होगा तो धन कमा करके देगा बेटा होगा तो कुल का रोशन होगा बेटा होगा तो कुल का चिराग होगा लेकिन मेरे प्यारे वित्रोग आप लोग इशार करें आप बेटी वाले है क्या ये बेटिया इन देटों से कम है चाहे कि छेत्र में ले ले ये बेटिया चाहे सिछा कि छेत्र में ले ले इन बेटों से बेटियां ही आगे आती है हर छेतर में मैं ये नहीं कहता हूँ आप बेटे की चाह न रखें बेटे की चाह रखें क्योंकि बिना बेटा के कोई भी मानो कभी भी गति प्राप्त नहीं कर सकता पुत्र बिना नर गति नहीं पावे बिना पुत्र के कोई भी मानो नर्गत प्राप्त नहीं कर सकता है इसलिए अगर वेटे की चाहना आप रखते हैं तो वेटियों का भी सम्मान होना चाहिए वेटियों पर कोई चुल्म नहीं होना चाहिए वेटियों पर कोई अत्याचार नहीं होना चाहिए लेकिन बेटियों का कोई सम्मान नहीं है बेटियों की कोई चाह नहीं है क्यों नहीं है जब की ओश की बूत की तरह होती है बेटियां माता की प्यारी पिता की दुलारी होती है बेटियां माता पिता के दर्द में हमदर्द होती है बेटियां बेटा रोशन करता है एक कुल को तो ये दो दो कुलों की लाज होती है बेटा एक ही कुल तारता है लेकिन ये बेटिया दो दो कुल तारते हैं दो कुल कैसे बेटी का बेटा पहले नाना के हाँ सरात करता है नाना के हाँ पंड़रान करता है फिर अपने अहां सरात करता है पिंड़दान करता है फिर गया जी जाता है वहां पर नाना के अहां का सरात करता है पिंड़दान करता है फिर अपने अहां का सरात करता है पिंड़दान करता है तो बेटी का बेटा 27 पुर्खों को उतारता है और अपना बेटा सिर्फ तीन कि ङार थेन तो पीटिया सब्ट डाइश shaking और 259 को तारता है अपना बेटा तेन फूर्गों को तारता है यूर्ग डिक्र बेटा दो तार्टा है तो आप बताये थी श्क्ताइब भाल अतुसीन हुई की बेता लेकिन फिर भी संसार में इन बेटियों का कोई बाहत नहीं है जो नहीं है बेटियों का महत होना चाहिए बेटियों को संभान मिलना चाहिए, इन बेटियों पर बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा अत्याचार हो रहा है, कोई गरीब पिता, जब अपनी बेटी का विवाह करने जाते हैं, तो धन के लॉलची लोग, धन के लोभी लोग, धन की मांग करते हैं, और ये गरीब को कश्चित करते हैं उन वेटियों को सताते हैं उन वेटियों को मारते हैं कैसे बता रहा हूं सुने धन्या भाव में यही बेटिया जब तुस्ते घरों में जाती है तो रोज ये मारी जाती है और रोज चलाए इनका अधिकार आप आप लोगों के उपर सौप रहा हूं इन बेटियों पर कोई अत्याचार न होने पावें इन बेटियों को समान मिलें इन बेटियों को समाज में वो समान मिलें जो आप लोग बेटों को देते हैं बेटा और बेटों में कोई अंतर नहीं है समान है बड़ा बड़ा बेटे का क्यों मान है जग में इन बेटियों कोई मान नहीं उझे बताओ बड़ा वालों ये बेटी क्या संतान बेटा तो पसदा नहीं कमाए ये बेटी प्रिस्टे कमाती है बेटी के तो किस ग्रमे रहती मापाप का साथ निभाती इस घर में बेटी ही नहीं इस घर में बेटी ही नहीं उस घर का कोई बान नहीं उथे बताओ दुनिया वालो ये बेटी क्या संतान बेटी बेटा चाहे घर छोड़ने जाए ये बेटी साथे न छोड़ेगी ये आप हैं बैदही सराल जी मिसरा आपकी ओर से एक सुएक पत्तमुद्राएं हमारे कुर्शेणा प्रखाम जी है जनक जी के चन्डों में और एक सुएक पत्तमुद्राएं ब्यास्पीट में समर्पित हैं बहुत धनवात पढ़ने जी को बहुत धनों और आप हैं मनिया प्रसाद जी प्रजापती जनक जी के सुन्दर करण कंदन पर प्रभावत हुए हैं आपके और से क्यावन पत्मद्राएं जनक जी के चल्ण में सब्रपित हैं कोट साथा दुगात पद्धवत्धन वाई बेटा चाहे घर छोड़ेगी पर ये बेटी साथे न छोड़ेगी बापुण का घर ना छोड़े हर घर से ना ना जोड़ेगी एक औसर ऐसा आता है ये पिता ये मता आस लगाए रहते हैं कि मेरी वेकी कपड़ी हो वो आउसर का वावे जो मुझे करने को मिले कन्यादान कन्यादान का आउसर एक बार ही प्राक्त होता है बार बार नहीं मिलता है मिल जाते इस बिश्व में करम अवधरमे हजार लेकिन कन्यादान का उसर एक बार ही मिलता है तो कन्यादान से बढ़ कर दू जा दुनिया में कोई दान नहीं उखे बनाओ तुनिया वालों ये बेटी क्या संतान नहीं पेटी क्या संतान नहीं ये आप हैं रमेश्यादोची प्रभाविज जिनक जी के सुंदर करन किन्दन पर आपके और से एक से पंद्ध मद्रा जनक जी के आपके और से इतनक जी की चल्डों में समर्पत हैं और धनवात कोट साथ हुआ थे पेटा क्या ने कर लाया है यह पेटी क्या नहीं हाई है मेले प्यारी मित्रों संशार में पिता को अदित चाहने वाला अगर कोई है तो बेटी अगर पिता कहीं ते परिश्युन करके ठक कर के आया है और उसे ब्यास लगी है द्वार पे आकर के आवाज लगाता है है कोई मुझे जल पिलाने वाला तो सबसे पहले बेटी ही जल लेकर आती है और प्याद जाती है मिल जाते बेटा भाई जगते सबसारते के लेकर नेकर पेटी पिता पे करती साची थी पिता के प्रीथ करने वाली अगर कोई है तो ये बेटी है बेटी किसी के यहां अगर बेटी का जन्म होता है आप लोग विशार करना किसी के यहां अगर बेटी का जन्म होता है तो अगल बगल के लोग कहते हैं क्या कहते हैं लक्षमी आई है लक्षमी अगर किसी के यहां बेटी के जन्म होता है तो बताईए कोई अगल बगल का लोग कहता है कि नारायराए इसलिए बेटिया लक्ष्मी का रूप है लक्ष्मी का रूप है इन वेटियों को सम्मान मिलना चाहिए या धिकार मिलना चाहिए बेटा क्या लेकर आया है बेटी क्या मिलना आई है बिन बेटी के सूनी सूनी हर भाई की गलाई है वर्स में एक अउसर आता है परवाता है और रक्षा बंदन का ये बेटिया वुस्त बर्व का इतिजाल करती है और ये बेटिया तोस्ती है कि वो पर्व कब आवे अपनी ब्हाई की कलाई में राकिवाता है और जिन भाईयों के बहना नहीं है वो भाई सोचते हैं कि आज अगर मेरे बहर होती जो मेरी कलाई वे रक्षा सूथ बानती राखी बानती तो रक्षा पंधन भाई दूज का तुमको क्या पहचाज नहीं कुझे पताओ दुनिया वालों ये पेटी क्या संताव पेटिया और बेटा में कोई अंतर नहीं है ये बेटी भी पिता के यस को पिता के सब्मान को बढ़ाने वाली होती ही ये बेटिया ऐसी होती है ये बेटिया बेटा है अगर आख बेटा है अगर आख तो पलक है बेटिया बेटा है अगर हीडा तो मूती है बेटिया किसी भी मामने में बेतिया कम नहीं हर छेतर में बेतिया है दुनिया का दर्द दुनिया का दर्द सीने में दफन करके मुष्करा देती है ये बेटिया ही हैं ये बेटिया ही हैं जो ससुराल के लिए माई का ठुकरा देती ऐसे होती है बेटिया इसने ये बेटा बेटिया एक बराबर बड़ा नकोई छोटा है फर्ट जो समझे इने तो जोबे वो नियत का भोता है ऐसी नियत वालों का तुम करना कधी समान नहीं कुछे बता ओ दुनिया वालों ये बेटिया संता नहीं एक बार मैं नगरब्रम्ण कर रहा था एक बेटी की बिदाई हो रही थी एक बेटी अपनी माते लिपड़ करके रो रही थी कह रही थी माँ मेरी एक प्राथना है मेरी प्राथना को शिकार कर ले माने कहा बेटी तुम्हारी कौन की प्राथना है बेटी ने कहा बार जब तक आपके आप हैं स्रीमान राम के सोरफपाल जी आपके और से जनक जी के चरणों में एक सुएक पत्तमद्रा स्वर्पित हैं कोट-कोट सा धनवाद है धनवाद है ये बेटी अपने पाते निपढ़कर के लो रही थी कह रही थी माता जी जब तक मैं आपके पात रही आप की मेरे वड़ी सेवा की अपने पूडे पिता की बहुत सेवा की लेकिन मैं अपने घर जा रही हुए मेरे बूरे पिता को कोई कष्ट नहोने पावे मेरे बूरे पिता को कोई तक्लीब नहोने पावे बस मैं यही प्रासना कर रहा हूँ क्योंकि बेटिया धान की बेल की तरह होती है बेटी होती है धान बेल जो कहीं उगाई जाती है कुछी समय के बात वहीं फिर कहीं लगाई जा रही बेकी का जंब कहीं और होता है लेकिन जीवन आपन कहीं और होता है यह बेकी का जीवन बेटिया पराधीन है जब तक माता पुता के साथ रही तब माता पुता के पराधीन रही लेकिन जब उसका दुदा हो गया पत के घर गई तो पत के पराधीन है इसलिए आज निधला में दोली सजी की सजी रह गई आज मेरी बेटी कोहारी रह गई यहाँ पर कोई मुझे उपाय पताने वाला नहीं है यहाँ पर बड़े-बड़े ज्ञानी पंडित बेखते हुए है याग कबल के देशे पंडित सतानंद जैसे मनीशी गारगी जैसी महिला लेकिन कोई मुझे पताने वाला तमझाने वाला नहीं है आज मितला में टोली सजी रहे गई आज मितला में टोली सजी रहे गई आज क्वारी आज क्वारी जनके की लली रहे गई मेरे जीवन की सुंदर बिमल बाती का प्रण के हाथों भूई नस्त ये पाती का फूल बनने फूल बनने नपाई कली रहे गई आज क्वारी जनके की लली रहे गई मेरी रानी सुने ना मेरी रानी सुने ना नेपाई निया मेरी रानी सुने ना को जम्मालूम होगा कि मेरी बेटी का विवाव नहीं हो सका मेरी बेटी के मांगने सिंदोर भरने वाला कोई पीर नहीं चलबा मेरी बेटी के हाँ पिले नहीं हो सके अपरे प्राडों का परिख्यां कर देगी इस चलब का धन वईभोल संपत सब बेखार हो गए मेरी रानी सुने ना ने पालन किया हाई रोती मेरी मेतिनी रहे गई आज बारी जनकी की लदी रहे गई ये सब सोच रहे होगे कि जनक पर तिक्या भंग करेंगे नहीं धनुस जब दूट सकेगा तो सीता को कौारी रखेंगे अगर मैं चानता धरा वीरों से खाली है तो करता प्रन ही एता बिना वी दीपक दिवाली है तजहु आश निजनिच गिर्ह जाहू लिखान विदी वैदेह विवाहू सुकर्चाई जोपन परिहरऊ तो कुमरी कुमारी रहू का करऊ धनस भंग नहीं हो सका सभाक रादो भंग भिगर गई मिठलेश की रंग अमनिका रंग रंग अमनिका रंग रंग अमनिका रंग सीता से पर समाव आप हैं संजय सुकला जी सोभन सरकार आप की वोसे जिनक जी के चड़ों में एक से एक पत्रमद्राएं ब्यास पीट पर समर्पित हैं बहुत धन्वाद है धन्वाद जना के बच्चानि सुन सब नरिलारी देखी जानी की भै दुखारी मागे लखल कुटिल भै भॉँ है रद पट फरकत नयन दिसव है अही न सकत रग बीर डर लगे बचल जनुपाल नाई राम पद कमल सिरू बोले गिरा प्रमा मैं धिली प्रतियोगता पर भाग लेने वाले प्रतियोग्यों सुना अप लोगों ने अस्टांग योगी के बचनों को मैं तो सुनाया करता था मिथला में ग्यान की चर्चा हुआ करती है अब चन को माख़े भटपानी वीर वहीन मही मजानी महत्मा जनक राजा जनक समाज में नहीं गोश्रा कर रहे हैं वीर वहीन मैं जिसे लोग वीर भौक्या वह सुन्धरा के नाम जानते हैं जिसे लोग रत्लगर भाव सुन्धरा के नाम जानते हैं महत्मा जनक राजा जनक समाज में नहीं घोश्रा करें वीर भी इन में सुन्दर सदन से मैं यहां तक आया था देखा तायोक और विचार चंद्रोदय विचार सागर अप्रोक्षान भूद तत्वोध आत्वोध प्रम्भसूद अठातों प्रमजी क्यासा मितला के अचारपन नितिहा के छात्रों के लगवा रहे थे मैंने किले लिया था मितला ज्यान की नगरी है वेदान की पाट साला है और अध्यात को और जुकाव है राजा जनक का जीवन जल्मे जल्च की भागती है जैसे कमलक का पत्ता जल्मे रहकर लिपाए मान नहीं होता उसमें लिप्त नहीं होता मैंने सोचा था महत्मा जनक का जीवन उसी भागती में है पत्पर जैसे लेकिन यहाँ निपने भी लोग जनक अकुलाने बोले बचन रोस जलुसाने भाईया आज योगेस के वक्त पिनी हमारे मन मुकुर के टुगड़े कर डाई है महत्मा जनक के दौरा राजा जनक के दौरा मेरा व्यत्यक तक पान की आगया होता मैं सुन लेता सेन कर लेता लेकिन यहाँ राजा जनक के दौरा पुरिवीर्जाद को पंध किया गया, पुरी छत्री समाज को पंध किया गया। सुनें समाज मेवाई जो मिलाल बैट रही है पुसतर抬थ हो हम छत्री मर सकते हैं लेकिन अपने छत्रीद को मरता हुआ नहीं सब्सक्राइब प्राइब त sfd, मिचले से योगे इस धनुस Πड़ में ऐसे भी कुच नहें एसे यह ताइसे भी कुच जरे हैं मिर्खेन नाएं नहें जिनके आमपरखे से मनना हैं जिनके जिनके उपर उठकर जानके हिंगिर है और जिन्द भी जिनके गर्जन से रहता अस्ठिर है जिनके लाथ दूद्द के लेकिन कार्ट पड़िपीखी है छोटे हैं लेकिन बड़ों बड़ों ने में कि उनकी और नीहारो उनकी और निहारो जिनका आनन अंगारा पाचो वह देश्ट से जोति धूतारा उठो जिराम अग्रज जनक की सुनकर कातरवाणी रखों सी वीरों के मन का मना नहीं पानी मिल जाए संकेत तुम्हारा जने क्या से क्या कर दूँ हर जोला को राथ मना कर अंगर बनू मैं कहेगा चान मौई वीर नहीं उसी के देश में बच बन जाओंगा पद कर धरती माई भूर भारी तच्छप अई को लोको मिटाओंगा रहेगा ना राजा कहेगा कायर कौन मौई वन्स के लिधाओंगा जने सायों खोई क कर दूफ करों भिलों की शोई तोरों छत्रक दन्डेटलवाथ जोन कर पृपस्पत कर दोंभाथ कर दोंभाथ कर दोंभाथ कर दोंभाथ लखान सकोप बचल दे बूले डगमगान महीं दिगल डोले सकली लोग सब भूप तिरोने सीय ही हरतों जनक सकुचाने सय नहीं रघुपती लखन निबारे प्रेमु समेत निकट मैं ठारे आज तुम अत्तधी क्रोधी तो हो रहे हो लेकिन यह समय क्रोध करने का नहीं है क्योंकि महाराज जनक हमारे पिताजी के समान है विचार करो जो व्यक भी पिताजी के समान होता है क्या उसका अपमान किया जाता है नहीं लक्षमन अरे बड़ों के द्वारा किया हुआ अपमान तो हम छोटों के लिए सम्मान के बराबर होता है और तुम उसे अपमान समझ करके क्लोधित कर रहे हूँ नहीं लक्षमन यदि मैं तुम्हारी बातों पर ध्यान देते हुए महाराज जनक से कुछ कहता हूँ तो इनके प्रन्युक्त में बच्रागात होगी और यदि मैं तुमसे कुछ कहता हूँ तो तुम्हारी बीरता पर बच्रागात होगी इसलिए समझाया उसी को चाता है जो अपना हो और अपने से छोटा हो तुम अपने भी हो और हमसे छोटे भी हो आज पुद के कारण तुम्हारा संपूर शरील लाल हो चुका है प्रतहे काल जब आकास में सुर्योदे होता है तो आकास में लालिमा छा जाती है और यह लालिमा इस बात का प्रतीक है कि मानो अब शूर्य वंस का सूर्य उद्य होने वाला है इसलिए लक्षमन तुम अपने कोद को सांत करो और सांत हो जाओ सांत हो जाओ सांत हो जाओ भैया तजो प्रोधि को सांत हो जाओ भैया तजो प्रोधि को किस समय क्रोध में बोलना ही नहीं सांत हो जाओ भैया इस समय क्रोध में बोलना ही नहीं तजो प्रोधि को किस समय क्रोध में बोलना ही नहीं सेन को जाने कर सैन करना नहीं संद रहे न चरादो लेना ही नहीं सेन को जाने कर सेन कर ना नहीं संद रहे ना जरा दो ले नाई नहीं गुरू जन पितार तुले बिखने से हैं सामने पिन में मुपे को जना ही नहीं सांद हो जाव भईया तदो पोधिको तिसाएं पोध में को जना ही नहीं और लक्षमन तुम मुझे आदेश मांग रहेगे कि भईया हमें आदेश देदों और मैं इस धनुष को तोड़ दूगा अरे मैं तुमें कैसे आदेश देदूं क्योंकि हम और तुम तो एक आज्या के बंधन में बंधे हुए हैं हमें जब आदेश प्राप्त हो जाएगा तो हम स्वयं तोड़ देगें कर जोडाली प्रतिक्या दनुष कोड़े दूं विदिका कोई विव्या देदूं कर जोडाली प्रतिक्या दनुष कोड़े दूं विदिका कोई निया मटूं किता ही नई देखे आजया सकल में प्रिजंगा दनुष किया सकल बेपज़ देखे सत्कप प्रतिक्या सबका चाहत बंदूός कोड़े दनुष कोड़े दनुष कोड़ाली दनुष कोड़े दनुष doe दनुषnaj महाराज जनक रो करके अपने व्यथा को बता रहे हैं लेकिन विचार करो मा सुनेना मा सुनेना पर क्या भीत नहीं होगी मा सुनेना सुनेना टीसी देवचन विधलावाजी सभी दुखारी लगन मा सुनेना सुनेना इसी के बचन विधलावाजी सभी दुखारी लगन ना रहे की खुवारी उवर जाने की जानी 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 की है दिलाई लगन सांत हो जावशा है राजो खुद न यहां ना रहे की खुदं दुखारी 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 लगन विश्वामित्र समय जुभ जाऊंगी आति सनेह बोले प्रियबानी लागी मैंने जाना कि ये समय बहुत सुभ है मैं कई योजन तक देख रहा हूं लाल कि ये राव भगा चला जा रहा है अब ये वापस नहीं आएगा कई योजन तक निकल गया है मैथली अदिवेशन में देश देशांतर कि नरपाल आए और स्रीहत हो करके चले गए रावन भी आया एक समय और स्रीहत हो करके जब वापस गया तो जाकर के उसने आपात काल की घोशना कर दी राव और केत जो उसके बंदी ग्रे में बंद थे राव को निकाला गया और उसको जुम्मेदारी दी गई कि तुम धनुत के मत्य भाग में जाकर के बैट जाओ तभी तो मैंने सुब समय जाना जब रादा जनक ने ये कह दिया कि तजा हूँ आज निजनी जिगर जाओ मैं धली अधिवेशन समात्य की घोशना कर दी तभी तो राव प्रसन हुआ और ये भागा चला जा रहा है इसलिए लाल उठो है राम रगुननन ये सभी की आस तुम पर है जनक की कर्म निष्ठा का बंधा बिस्रास तुम पर है ये कपाली के कठिन जन को तुमें ही जा चढ़ाना है लाल करो कुछ कष्ट अब इतना कि बजे मिधिला में सहना ही लाल ये बेदी का पर रच्थे अजगों को चाहता हूँ कि तुम दो खंडों में भी वाजित कर दो मेरी और मेरे साथ साथ हमारे समुचे साथ या जार्वी शिवरंद की सुख काम नहीं तुम्हारे साथ है जाओ जाओ तुम्हारा मार्ग मंगल में हो मंगल में हो मंगल में हो लखन लख्यों रघुबंस मनी ताक्यों हर को दंड पुल की कात बोले बचन चरन चापि ब्रम्हन तिस कुंजरव कमठ अहिकोला धरहु धरन धरी धीर नडोला क्यों राम चाहीं संकर धन तोरा इसलिए हो उस्तक सुनी आई श्मोरा साथान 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 स्री राम जी के दारा धनुष तोटने जा रहा है स्री गुर्दे भगवान का आदेश मिल चुका है आप सब लोग साथान हो जाएं फूल समाज में वित्रित कर दिये जाएं सभी लोग पुष्प ले ले और जिस समय तैच्छन राम मद्ध धन तोरा ऐसा उचारित हो तो आप लोग भगवान पर फूलों की वर्षा करें जेजेकार करें एवं तालियों से स्वागत करें देखी विपुल विकल बैदे ही देखी विपुल विकल बैदे ही लच्छिमन रामा भजो सिया हो निमस बिहात कलप समते ही लच्छिमन रामा भजो लच्छिमन रामा भजो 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 सिया हो मुए करें का सुधा तड़ागा लच्छिमन रामा भजो मुए करें का सुधा तड़ागा लच्छिमन रामा भजो सिया हो का बरिखा रमहा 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 कापर खा सब क्रसी सुखाने समय चुके पुनी कापचिताने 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 नच्मल राम मां भजो भजो सिया हो अस जी जानी जान की देखी लच्मन राम मां भजो भजो सिया हो सिया हो प्रभो पुल के लखी प्रीत भिसे की लच्मन राम मां भजो भजो सिया हो सिया हो कुरही प्रणा कुरही प्रणाम मन ही मन की राम नच्मन राम मां भजो भजो सिया हो सिया हो अंदिलांगाव मुठाई दन लीना तम देव दामीन चिमी चन लया हो कोनी घनो रब मन धल सन पाया हो एत चावत खेंचत कारे रोह उनला कादे की सब ठाड़ नच्छन राम पस्त दन तोरा हले भुवन दुन भोल कटोरा भरि भुवन भोल कटोर रब रबिबाज तजबान गुचले चिकलही दिक जिक डोल मही यही बोल पूर्म कलीमल तुर असूर मुलकन कान दीने सकल भिगल भिगा रही वोतन खंडो राम तुलसी जेती बचन पोचार है संगल चाप जहाज सागर रगुमर पाहु बल है पूरत संगल समाज चलाज पत मही मौँ पस्त प्रभु दोचाप घंड मही डारे देकी लोग सब भे सुखारे शतानंद तबयायस तीनह सीता गमन राम पहिकीना जली सिया प्यारी जनक तुलारी चली सुक मारी ले जैमान चली सिया प्यारी ले जैमान चली सिया प्यारी ले जैमान चली सिया प्यारी जनक तुलारी चली सुकुमारी ले जैमान जाय समीप राम छब देखी रही जनु अर चित्र अब रेखी चत्र सक्की लखी कहां पुझाई पहिरा महुं जैमाल सुभाई जुक जाय जुके माला डलाली जियेगा बरना बैठे के बैठे रहे जुके माला डलाली जियेगा बड़ी है जनक की लख जद्रे में पहिरा माला यिरेगा ले उठाई प्रेमे विवस पहिराए न जाई सो हो दजन जुगर चल जसना सती सबीत देत जैमाला गावाई चब आव लोक सहेले सी जैमाल लाव और मेली रगबर पुर जैमाल देकी देवा पर सही सुमन सकुचे सकले भवाल आरति करत जनक करजोने बड़े भाग आये प्रभो मौन श्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे जे राम आरति करत जे राम स्री राम जे राम जे राम करही आरती की पुर्णरनारि देहनिछावर वित्थ विषारी करए आर्ती पुर्णरणारि देहनिछावर वित्थ विषारी कभी लोग आ जाएं ऐा निचहावरी करने की देह Naar आईए आप सभी लोग आँए भगवान स्री राम जी और माता जानकी जी की मंगल आर्थी करें अपना जीवन कृतार्थ करें और भगवान की मंगल आर्थी करें समित का सहयोग भी करें और सक्खियों को व्यास पीट को निवशावरी भी प्रदान करें और आईए भाई सभी लोग सीटा राम जी की पावन आर्थी में समलित हो और अभी तक हम सभी लोग मर्यादा पुर्शोत्तम भगवान श्री राम जी की जय बोलते रहे किन तुम्हां जानकी मां के साथ पाणी कहर संस्कार हो गया है तो अब सभी लोग एक बार जयकारा लग प्रथम में महाराज जनक जी के द्वरा आर्थी की गई और उसके बाद मिठला के जितने पुर्ण नारी थे उन्होंने मा जानकी मायों प्रव्शियामगी की पावन आर्थी की तो भाई ये मंगल बेला है और प्राता कालिन का समय है तो हमारी सभी माताएं भैने बाई बं जो भी आपर इस पावन समय का लाब ले रहे हैं आवें और आर्थी में भाई समलित हों बड़ा ही पावन समय है और सुनें सक्षियों के दारा सुन्दर मंगल गई थी हालो हालो अर जिली मिली सीता रोका आगाने होगा इने मुझी मुबरस्ता सावने होगा हालो मिली मिली सीता रोका आगाने होगा इने मुझी मुबरस्ता आगाने होगा मुझी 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 मुझ जाली में एक चोटा का धुर्वा नाएंगे जाली में एक चोटा का धुर्वा नाएंगे और भाई आदर्स राम लेला कमेटी के जितने भी यहाँ पर पदाधिकारी और सदस्याव बस्ती थे उनका विशेश यह उनसे अन्रोद है कि भाई इस अंति मार्ती में सीता राम जी की इस पावन आर्ती में जरूर भाई आप लोग सभी लोग आवें भाई जितने भी बिल्लाधारी आप रुपस्तित हैं सभी से अंडोद है कि भाई यह अंतिम आर्ती है और यह एक बर्स बात यह आयोजन फिर आप लोगों के समझ होगा तो आप लोग आवें और आर्ती में भाई जरूर समलित हो कर दो आप लोगोहा तो आप लोगो ... कर दो आप लोगो ... कर दो दो प्रहा वारान ज दो रहार लोगा कर दो दो दोगी कर दो दो भीक सबी लोग बैठ जाएए ये थोड़ा फूल साफ कर देजिए कुर्सियां अटा देजिए फूल अटा देजिए और कुर्सियां अटा देजिए सब लोग बैठ जाएए भगवान स्री परशुराम जी का आगमन होने जा रहा है अच्छा अच्छा उसके पूर्वेक न्रत्र नाचेही गामई विबुद्बधुटी बार बार कुश्मानजली छोटी देखे चुकी धनुश तूट गया है और जैमाल भी पड़ चुकी है इसलिए खुसी का उसर है तो न्रत्र देखें सुंदर पर इसके पूर्वे ये पुस्प हटा दें झाल जाँ है टुस्प है कि अनुश मेंगे पोड़ भी अनुशण को पूर्वेक रहए ये मुद्बध। झाल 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 कोला हल सुनी सीय सकानी सकी लवाय गई जहरानी राम सुभाय चले गुर पाही सीय सने वर्नत मन माही आ तेही अवसर सुनी सुथान भंगा आयो प्रगित्मुल आ कमल पतंगा आयो प्रगित्मुल आ कमल पतंगा झाल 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 लड़त मला, मिन्हबत जाना अल्यान, सलाक्या, सच्छुरु नदील कमीते, तश्मय श्री गुरहे, नमः बंदे देवुम् हापतिम् गुरु गुरुम् जबंदे, बंदे जगत कारणं। बंदे, बंदे, बंदे बंदे, बंदे भुतां गळघर अरं, बंदे पसुनाम बत्र, बंदे शूरस हांग, बंदे नईनं, बंदे मुकंद अप्रियं, बन्दे भग्त जनात्रयंच वर्दम। अन्ने शिवंध शंकरं। शंकेंद्वाधमतीव फुल्गरतनु सारदूर चरमां वर्ण। कालव व्याल, कालव व्याल, करालभू कणधरं। जंगातां कप्रिक्नम् तासीतां। कालिकल्व सौग समनं। कल्याण। कल्पाद्रुमं नुमित्यं। जरजाद्वतिमकुन निद्हुत। कंदर्पाहं। शंकरं अंबे, अंभिके, अंबालिके। नमान यदिकस्यनाहात तत्वकाहा। सुभर्द्रिकांकां तीलभाशनी। ये हम जरके। तूंग अस्रंग परा। ये हम जरके। तूंग अस्रंग परा। ये पहली होई हिम दालाये। आसना सीन पजमासन्ले। यहां भिकरी मौँ भटक सिला। ये पिंगलवर्ण जटामूशे आच्छा दिता। आओ जहां सुरंग परी दाला। पाल बीच पर जमक रहा हो। लगता हो मना हर प्यारा ये पुम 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 करते पुमकार रही हो। ये जला सरमों की माला। ये जला आच्छा मंगसी शमक दमगले। भूकल के हला हलवाला ये दज्जन। ये दज्जन करने हो उत्रसूला। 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 यल्ली बाईते प्यारे करते हूं पांग। पारवती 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 पति वो सच्छे धरंग। यह दया मत्य आजाओं। ब्रंतो हो रहां है फ्रीम सनमार्ग सम्द कलाब। हे भक्तों के भुरेर साल हो कालों के भी महा काल गलमुनमाल विकराल वे अल। फुम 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 पारवत परेश जयी महा सक्साली महेश जयी महा सक्साली महेश यह बेजो बियरो व्याब भूतों को रलसर्णी समर्स फूतों को भेजो घड़मगॉ भेजो गणागे शाई जी महांस्प पिसाली महेशा जी महांस्प पिसाली महेशा तरु प्य शओर चाहिए शर्वत कुझा की शिया शंमों कंगारे गरते हैं बिवधाउं के भाद़ गरते हैं इनमें भर्दों इनमें भर्दों वानीरी शेस यह महान सक्साली महेश यह यह नहां सक्रसाली महेश ये कितना प्रामन समय था ये प्राता कालिका सीतल समीर अपनी लिल्टताउं का लिए उनकरता हुआ बाहरा था एक करकुन में बैठ करके खनकन कोकला कोमल कुस्म कुरगाने के लिए प्रभाती जा रही थी यामनी भी उसा को पना राज्य दे करके बनी क कि अंतिकार में चायावे तक परने किये जा रही थी कि समादव सेशनारेश की कि कि किसी गोर घंगोर शब्द ने मुझे ब्रम्हानंद से विश्रत कर दिया काउन गोर को धोर योकिन हो शब्द प्रकास जय जय उपाकाल कोई भेग वाकास भेग वाकास एंगा वाकास एम अच्यक्त प्रेंब्य ठोने मुझे तक हो एक फथी नहीं सब्तें मश्रत आंफ्यों कि मिशंग कोकूर लुए यह वह लुए दू आयगे चिश्न नियु मटे कंट का इससाब्राइश कि जक्त प्रकास प्रातैर भाण वाजिवन हमारा ये यहां नय नहीं कि तमिछाः या फिशिकी चितका याक्षी चितका यादिं चितका क्या यह अच्छानक तब कईशा एक कर अधकी भन केशी वह शास्थ वांपर चाहिए आक तीर में यह अश्चान्त केशी वह शुकूमल पादब पल्लाओं अमनी स्वाब हमी करतमा का पर द्याकर के पीतमा के उद्धार करें मुखमें तनक अबल कवलिक की हुश्चता पत्ध्रम क्यों आज मेरी आश्रम का दर्स परवर्तिता क्यों निकाही पुड़ रहा भूली नाथ कहां चलीगी वह शाम्तम्रत्पन यह जो मेरे आश्रम में श्रेव मितमान नहां करती थी भूली नाथ ये कहां चली कहां चली कहां चली ये परवतों निशान को तू कहां चली कहां चली क्यों गन की गोद में तराहने लगी धता सोगई कफल पेत क्यों और ही अभी शठा स्वपन का सतित्रकाओन लूटतर चला गया क्यों बहार त्रांत के लिये रही छत पता ये ग्यान मेन ध्यान है ये ग्यान मेन ध्यान है ज्यान मेन ध्यान है ज्यान अदिशस्तिका ज्यान अदिशस्तिका बदल गया बिधान है फूल बल नहीं थिदी ये फूल बल नहीं थिदी आज है कोई कली ये परवत्म पिसान का तूं कहां चली कहां चली क्या मजूर मुझ्धनत। प्यान नहीं रिखाएगा क्या धन मर कमल के पास अब लमुल्ब नचयगा वो कौन दकता क्या प्रभात रात को भेली सुना येगा हरेक रंग मैंचे का हरेक रंग मैंचे का सरुपो हो रनस्थली ये पर्वतों किशान को तू कहां चली कहां चली आज भगवान भात पर के भोड़े रास्ता को रास्ता जा रहे हैं शिन्दुक ख़बरा रहा कच्छब ख़बरा रहा खेश रांदी वेवी दुआ अबने साथ लोगों के रियाच अरे आज अरे आज भगवान के सूंती आरा जाना कर रहा है पेरा चलो पर भर ये चलो पर भर ये चलो पर भर ये चलो पर भर ये सिन्दुखों से होते कोई ये कैसा ध्माराओं ऑनिध्य ब्रह्म्भ्तभाद भाक्ति खार्टी कमकर रही थी पार बार यंगारी वरस रहे कैशे इलग्णों का दल मदवाला है धरकु तॉन देला लाऊन आकाउन भूएं से काला है किसके यलकामे लग्यात और निनिध्यक्तित परमान जले मानों के रख्याद पड़ू पड़ू जलते हैं चल नहीं हमाने के गंगा की लिए हिम तोड़ू पड़ू तेद बित्व दिलाया जाता है तुम मर बड़ने के यह अरमान जगाओ तुम कोई जिहाद पदलना है कि अधियरे कल्ब श्वाश्य को व्याद हुआ यह तत्त्तनी बें अंबर में कानन के जीव जंद रहे फैला पंभाद कले पर चौँगों छोड़ू यह सुन चड़नीरों से थार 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 बित्व के महानत लोड़ किया ख़ूल था शेंडू इन बूलों में धुर्से सुन का गरंगन में योलका पाथ हुआ बार बार मानो चपाना आज खन खन हुए भरके खन खन हुए भरके यह आज कौन दूर से यह आज कौन दूर से कर रहा है जोर से प्रांत की पुकार ले अब पुखार थान ले छोड़ दे समादी सान वित्व के विनाख में ये वायू सूप से क्यों धरा चला रही व्यूम में बिञास के प्रशार की तका रही ब्रग समूह भाग कर सिंद्ध की दहाल कर और काप काप या रहे और द्वार जा रहे छोड़ के निमा तहाय जिल्ड़ी की आस में बामदेव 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 जप रहा हुश्वास में आज में प्रित्मुगा भ्यास के बारा देखना चाहिए इतना हतात का कारण क्या है शिवारात याद हो गया मित्ला पुरवेजगव का खनन तूट गया सिर्पा पिणाओं मैया का उडी भैया करें पिपलव हो गया जागो महेश जागो महेश पिए रखूंग कि अडंबन नल में घंगोर्व काता खूट गया बन में मखसंग दहार उठें इस शमनी कलका सब लूड गया कभी ध्यम चलो बहुरंदन का तब ध्यान समाद सो तूट गया तब जाल नहीं मिध्या पुरवे एक गुर्षाप तड़ात तूट गया ये जह ये खनब्रात की श्के दोरा है कि नंकाथ मत्रांवनों के देरें दबराँ साच फने बराद हुआ है तो यह हैर थाए तेरी वी सुपशन को रहे आज अज अज वरे सतात्यावाउवा जूए वह हैं तो लम है फो फोन कि अधिया वहांगा मार दानू पीछ डानू पड़क के मरो दानू वाक वद हम तोर बेको मजा मैंच भाउगा पार के विलाए देऊ यंपर बढ़ाए देऊ उनमें ध्यापर जाए इस सिपले में चाउगा देख विला काम कर गित खाय देऊ तो जीते दी धरणी पर रिणू प्राम न कहूंगा कि प्रवल प्याज बेग मार प्राइब हो अंबर पाउट हो फूंट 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 लादर्सों पिके दबाए करा साई राष्टिल रहों लेके गठोट डंड चंगले के हाथ बाना संबूब पाताल ताल भन्हों गहन गराज को दराज कर अंबर चैन्स करी हो चैन्स करी हो चैन्स करी हो आसम के देवी देव बताओं आसम की रच्छा करना रेम काकमार प्रफाम काम द्लागी पांड भूंको प्रस्थान यहां जड़क्त दियावा हूँआ रख के भूबारी चलाओंआ हराण पंबिस्त जैये मुर्ष जै उ के लोगोगरा, खगो कर दो में किसाल के लूख भगार मुझाई तंढ रिखाई गार भगगार, जुख अभण त customs कई, खगाईegen मुझाईन झाउ, फगायो कि आ के लाउडudsे, देखते ब्रगुपती वेश कराला उठे सकलब है विकलब हुवाला पित्व समेत कही कही निजनामा लगे करन सबतंड प्रनामा आ जनक के बहुरी आई सिरनामा प्रता हिस्मानी महर्श स्री परश्राम की प्रगति पराक्रम परुष के प्रचंड रोग मुर्तिमान ग्यान शील न्याय शील मर्म शील संसकर्थ के संसकर्थ के हर सुदीर्द जनकर्थ के दीप्तिमान देउता जिसके इस मर्ण मात्र से विपन्न मानों को मिलती है महान शक्ति ग्यान भक्ति जग विरक्ति काल को निकलने का सत्र भी हो तलने का अप्रमें साहस्या उत्साह ओज धीरता ऐसे ओजश्वी तेजश्वी तप्रश्वी के संबंधनी चर्णों में शीरद्धुच्का पढाम स्वीकारों ऐसी सुभपावने बेलां परे श्रीप्रभु के दर्चने पाया है मस्तक पर मेरे सदा रहें इन्हें करें कमलों की चाया है मैं अपनी भाकिर प्रबलता को कुछ आजे नहीं कह पाता हूं थे तया था महें त्यागे मोर्ति चर्णों में शीर से जुकाता है आपके से चर्णों में शीर अधुच का प्रणा सुखा रहा है व्यास्पीट से एक सब्द आया जनक बहोरी आई सर्रामा यह जनक सब्द आया कहां से वैसे तो लोगों ने कहा जनक सपिता जनक नाम पिता का पर यह जनक सब्द की निस्पति आपके बंग शते हैं और यह प्रारम कहां से जब हमारे पूर्बज निमी महराज का शरीर का मंथन किया गया तो निमी के मिथ मिथ के जनक वहीं से यह जनक के उपाधी जितने भी राजा हुए जनक नाम से ही यह उपाधी निमी मंथन क्यों हुआ मंथन क्यों हुआ महराज सिवस्टी जी ने स्राब दिया था क्यों दिया यह भी जानना चाहते ये भी मैं बता रहा हूँ आपको एक बार हमारे पूरबज निमी वहराज ने एक सहस्तर वर्स यग्य करने का अनुस्थान थाना उन्होंने होता के रूप में स्री वसिष्टी जी का वर्ण किया लेकिन वसिष्टी जी ने पांसो वर्स के यग्य का अनुस्थान करने के लिए श्री इंद्र जी इंद्र के अहां का वर्ण कर लिया था तो उन्होंने कहा कि मैंने इंद्र के अहां का पांसो वर्स यग्य करने का मैंने वर्ण कर लिया है मैंने कह दिया है तो उन्होंने सोचा हमारे पूरबज ने सोचा कि हमारी बात को वसिष्ट जी ने स्विकार ली है लेकिन वसिष्ट जी ने भी यही सोचा कि हमारी बात को राजा ने स्विकार ली है लेकिन दोनों लोग असमंज़त में पड़े रहे वसिष्ट जी इंद्र काहिए के करवाने चले गए के करवाना प्रार्म कर दिया जब वहाँ एक समाप को हो गया और वहाँ से जब स्रीबसिस्टी जी आए और उन्हों ने देखा कि होता के रूप में गोतमरिशी तो हमारे पूरबज निम महराज सैन नित्रा में थे सोते समय ही उन्हों ने स्राब दे दिया कि हमारे साथ कितना बड़ा उन्हों ने चल किया कि हमारी जगे में गोतमरिशी को होता के रूप में रख लिया और जब निम महराज ने ये देखा कि मेरे दौरा कोई कल्ती नहीं हुई है इन्हों ने हमें अंजान में शराब दे दिया है तुसरी बश्किस्षी जी को हमारे निमी महराजी ने भी शराब दे दिया कि तुम भी बिना सरीर के हो जाओ तुम भी बिना सरीर के हो जाओ तुम निमी के सरीर के किस भाग का मन्थन हुआ भाग का नहीं पूरे सरीर का अभूति देहोश्म पितेज मैदेहा मंधना मिठ्र की हर्दियस्तों का अभी भंद्य ने हर्दे का मंधन प्रिया गया और एक बालक का जनम हुआ जिसका नाम पड़ा मिठ्र बसिष्ट जी का जब सरीर बात हो गया तो बसिष्ट का पुणा जनम कहां से हुआ तो उत्तर मिना बसिष्ट पुणा अरंधति के गर्व से बालक भंड हुए कहीं कहीं अन्यान कदहे मिलती है कि वह अफसरां के गर्व से जनम हुआ वैसे जनक नाम पृदा का आपने कहा शीरत भज तो जिसके भजपे शीर का चिन हो उसका नाम शीरत भज देह रहते हुए वी जीसे देह का भान ना हो उसका नाम विदे मैं धिल प्रांगण के raja होने का गव्रू जी शे प्राप्त हो उसका नाम मिध्रेश नाम क्या है अब नाम क्या है सास्त्रों ने नाम खोजा जनिदेव हां मगर जब मैंने इसको भी देखा इसको भी देखा तो जन्माने लोग तुम आगे अब दिरागे अब यह आगे भईया अब पूटे रहे हो ना इस सवगराम महाएं चाहिता हूँ योग के अश्टांग अंगों पर बिले प्राप्त करने वारी शीरत भज अश्टा वक्त जैसे ग्ंणी के दोरा वल्ली को प्राजित कराने वाले सीरत भाज़् सुग्द्यों जैसे ग्ञानी को जैने वाले शीरत भाज़् भूपत नाम को सार्थक करने मैंने चत्रियों को असिरबाद ना दिने का संकल पले रखा है कानल जानते हैं कि जिस समय मैंने ये संकल पलिया उस समय एर चत्रियों ने पिन मर्यादा का परिप्ला करें परको स्थाप्त करिया जहां पर अधर्म किस्था स्थाप्ट कर הצ हाथ्या है वहां जनकोस निजकोस दोनों कि पर आश्रवांद कि या है कि भरत मस्तक पर ये तेन देखाऊं का करनी जमाले है आपसे हैं नेश्टिक सेव हैं धर्बाव रम्मी हैं चाहता हूँ तुम्हे नो निर्माण तुम्हे हो कि मेरे नो निर्माण तुम्हे हो और इसम्थला के भगवान तुम्हे हो और इन नीरा बाला के पलवान तुम्हे हो और शनकरी के सम्मान तुम्हे हो अरे मेरे नो निर्माण तुम्हे हो चाहता हूँ तुम्हे हो नपति महान तुम्हे लिए यही बरदान तुम्हारा कर्मन योजित बंदर्शा हो तुम्हारा राष्ट प्रफिलिक नंदर्शा हो शिंधासन उचाईशे निस्की नाप कभी मत करना नाता धर्ती यहूर धर्म से रखना जैसे रखता जहला ये पांस तुम्हे ये पांस तुम्हे लिए यही बरदान तुम्हारा सवर प्रकासित यंचन्सा हो तुम्हारा राष्ट प्रफिलिक नंदर्शा हो नियाए धर्म का आलम मन ले जननायक का कर्म निभाओ राजभोग के साथ साथ ही ब्रह्मा ज्यान आदर्स बनाओ हो ग्रिहस्त पर करो शाधना तुम्हें नहीं बेवधान मिलेंगे है आसीष है आसीष है आसीष है आसीष हमारा तुमको घर बैठे भगवान मिलेंगे तुम उद भडबे द्वान तुम्हारे लिकी यही परदान तुम्हारा ग्यान सुआशिक चन्न नशाह हो तुम्हारा राष्त प्रफल्द नन नशाह हो आई सुमानम हो दीर गहाय भवो शस्पीभव शरन्गी सिय बलाए प्रणाम करावाई आओ वेकी यह भार्गों सिर्फ प्रश्राम की हैं प्रणाम करूँ जनक शुता ये कहूं अरुन्धतीर तारा देहसी समसंभैसी जाओं और उमारमासी जेडमिल जहां की जलकाती ये कहूं जनक सुताई ये कहूं बालिका के मुक्मनल क्यों दिस्थपात करता हूं मां सैया की याद आ जाती है बरवश जिब्लाई ये कहने क्लिया को रुख जाती है कि लाली पर कंचन खरकाती है ओ परदकर पसार की ओ निहार की क्रपा की कोर ओ रुख जिद मिधावरी को तीर की चली आती है आती है आती है आती है समस्त स्रंकार को तजाये ये हुए आती है आती है आती है समस्त ये आनुपमों तरकाती है आती है आता है ओ परिचे, ओ परिचे बतावा बेग, ओ पालिकाप दोग पुधे कि बारबार, कि बारबार माता जरजा की आद आती है, क्यों ये भूपत तुमरे भवन भगी रथ गंग, आसी लहराती इक चली आ रही तों भालका से नुर, एसे नुर, एसे नुर मगछे रखा की ये दूब गये, दूब गये, दूब गये ना बखे सबतारे, ओ लोक च्छे पचली तुन्हां की, चली धापने आंचल से मुकसंध आशी शरमाई एछी नचाई, एछी नचान एछी नचान एछी नचान। चुन चांद ये थी चांद उसा की लाली केवे अंग लगाती चली आ रही कौन भाल का शे नुर ये शे नुर ये शे नुर मगछर का आओ ये मधूर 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 ये पदूर मधूर मधूर आल मनू ये दादिम भटो सदाना पापर नासा चोच चलावे मनो इर मस्ताना ये द्यस्य अलव कि देख देख ये द्यस्य अलव कि देख मन मेरा अगणा ये प्रकत खड़ी या सुपट खड़ी या खड़ी यहां जग माता तर्देव सक्यूं की शक्य तनवे सुधानां कर गुष्ट दल्ड़ी नहीं दुआती बनक वालिका चन्न जोस्तनां की ब्रहन कोद मुखानन कानती महानों की नहीं देव दानों सक्य सालिका क्यूं को पर भादे रिकादे कमने में अनुवालीका 12 आई जनक वालीका विश्ट में समस्ट का सार शर्बत सुलिये शीकर ही पताओ जनक आती कौन वालिका किस भालिकाइगे क्या परच्यहें आपके शूंदर मखार बिंद जोबरा कौक्ट कोकिल मईबानी के द्वारा सुमध हुर्षप्तों के द्वारा स्रम ना करना चाहता हूं स्रम ना कराएंगे अब मेरी बेटी का परचेश प्रकार है सुने प्रोग्राम एक समय बिधी चासे मम राचे अकाले पड़यो अतिभारी तब प्रम्ह समाजे एकत्रे की हो कर जोतिस ज्याने ये पैने हुजाएं कंचन का हलरानी सहीते तुम जोत हूँ भूमी मिटे तुक भारी सोई उपाएं कियो मुनीना तुम तब प्राप्त भई कन्यास तुम नाम जान की परा में फुनीता नारत आई कहों पुनी सीता अब यह आप द्वरा वक्त पा रहा है कि हमारे यहां आकाल पड़ा है क्या सच्पुच आकाल पड़ा है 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 हुँ मैंने तु जाना है जिसके किस्त हों आकाल उसके हां किससे पड़ गया आकाल कहा गया कि हरी चाल भावी द्वर्वान प्रबल दुलसी जैसी भगी तक प्यता तैसे मिली सहाई आप ने आवे आप पहिताई तहां नहीं मगर एक बड़ आप द्वर्वान पा गया है इप्भावी में तक शकैन पुरावी को नहां को मेंते वाने रहवान शंकर तो यह भावी मिच्चित्यों नहीं कभी कभी ऐसा होता है किसी के द्वारा कोई कार किया जाता है और उसका भलू उसको नहीं दूसरे को भोगना परता है कभी कभी श्राप भी परदान वन जाते हैं कभी कभी अपकार भी उपकार में परलित हो जाते हैं तो कहीं किसी के द्वारा किया गया अपकार आपके लिए यहां बना उपकार आपने अर्जित की सक्ति आप भनवे सक्तिवान अकाल स्वाब्त सुठाल प्रारम आपने अकेले अहल खर्षण किया नहीं पुरानी से सुनैना को खर्षण बनाया सुनैना को भी खर्षण बना दिए अम्म नहीं सुठाल में लाकर के कहूँआ कि तुमने अपनी पुर्षण बनाया उसका कारण यह है कि प्रया लोग भालिका को ऐयोनिया ऐयोनिया कहते हैं क्या यह ऐयोनिया है उत्तर बिलता है कि यह ऐयोनिया नहीं अवनिया है और जिसने इसका लालन पालन किया है वो आयो नहीं जाए एक बार मैया पारबती ने भोली नाग का संगार किया सारी सर्पों को भुलवाया एक सर्प नहीं आया जिसका नाम का सेज बुला करके बंधन बनवाया और जो मुठे का जोर लगाया तो आँख से दो आशु गिरे एक से सुनाई ना की उत्पत्ति और एक से स्ट्रोट चुनाचे तो अवनीजा आयो नीजा और आप दी तो आईवनीज मन सके हैं तो समीकरन बना आयो नीजा तब आवनीजा आपने वाराइस बालिका का नाम करो मेरे द्वारा बहुत सारे नाम हैं मैथली मैदेही जानकी जो एक प्रिवाला हो बताओ जानकी कही के नाम अनेक अडूपा भूंशे उपन होने के कान भूंजा बिदेह की पुत्री होने के कान बैदेही मैधिल प्रांगण के अंतरकत रहने के कान मैधली जनकी पुत्री होने के कान जानकी हल प्यत्र भाग कि शीज से उपन्न होने के कान सीता स्रबत सीता शीलत सीता शीता माने रेखा कर्षिक के दिश्ठाती देभी का नाम सीता अस्तावक्री के द्वारा पुनिता और वैश्रों के द्वानों के द्वारा इस बारिका का नाम कर्ण किया गया कि शोरी यही नाम जब अग्होर पंध में पुछा मात दु लूंग मात दूंग माने जाते हैं मात मुंग में फ्रवेश कर जाने के कारण बालिका का नाम कम हो गया मात दूंगा मेरे पास तो ने अरे भही जिसने जीवन महरं विर्षी खाई दो उससे पुछो कि मिध्याई का स्वाज कैसा है तो उसको मालूब ही नहीं तो बताएगा कहा है आशिरवाद कभी दिया नहीं आशिरवाद देने का सुभाव रहा नहीं और अनिवारता है कि आशिरवाद देना है देखो भाई ये धराश्यूत पन नहीं शायता हूँ ये आत्मा हो ओमा धराश्यूत ये परमातमा तेरा पती हो तेरी दो आये सदर में मुक्त ही अन्दिम गती हो ये प्रेम पत का यू मिले अज्यू मिले संकर सती को सुकुद्व यंद्वे भॉब ये इवे पर्गे में सुर्भत सती को ये सूल भीवन भूल तेरी ये गूद में एंपीर थी ते जर्म खत में ये परहो ओम दुखवादा तेरी पी पत पता दोनों गुलों की ये लाद कौन दाध रखना है प्राद रखना ये प्राद रखना ये प्राद रखना बशीशी दे इस धरा में तुम सदा पूदित रहो की पत पुद्न युद्न सवभाग में तुम सदा पूदित रहो ये आत्मा हो क्योंकि ये कर रही है नमन फोगेगे मल मगल तो है आसित मेरा की रादी बड़ो राज रादी बड़ो महारादी बड़ो हे जनक बालिका हे जनक बालिका तुम हो जग पालिका जनक बनका दुष्ण दानो हो रादे रादी बड़ो महारादी बड़ो शीते शीते हो ते रादल फुभाग सिर पर सेन उरते खालाल बन्न से सुना सुमित भाल पुत्री शीते हो ते रादल फुभाग अखने सवभाग रक्तिक हो ये बालिका ये सीता की सथी एक बात पेटे दिहान लखना ये आपके इश्ट है और जब इनके साथ लोग बस्तित हो तो ये आफगानिस्तान के परधान न पहिए इससे ये लगेगा कि नहीं आप मिधला की नहीं किसी दूसरे देश से आयात की तो इसलिए है इस पर दिहान ये आप पीश्ट है जाओ शुबाद की आज़े आशिस दीन सखी हरिचानी निज समाज ले गई सयानी विश्वा मित्र मिले पुनिया ही विश्वा मित्र मिले पुनिया दूरी अप्रसुत्वा भहरी एक इर्टिं करणाउं चत्रप्तव नचाच छुशी में तयोर इबादम परिहल कामाहां शमागतोहं का बदर सुना ओमात्मना शंत्र दवश्वा से पांच हजार वर्ष पहले हमारा उरात का मिले रेवा नदी कितित पर पुनिया तत्पश्चाथ हम उरात गंदमादन पुर्पर मिले उसके पहले कहां मिले हैं ये इसमर्ण में न बेटा मुझे याद आया हमारा तुम्हारा मिलन आज से अठारह हजार वर्ष पोर रेवा नदी के तड़ पर हुआ था उसमें आप बाल्या वस्था में थे अब मैं युवा वस्था में आपको देख रहा हूं हर्दै गदगद हो गया है रेवा माने ही तो नर्वदा होता है अब वह पाकिस्तान के भूभाग में चली गई यह रेवा नदी यह पाकिस्तान है क्या यह पाकिस्तान है अरे पहले तो यह भारत में ही था जब उसके भाग अलग किया गया नई हम कहां है अभी तो हमारे पास में है भारत में है तो भी पाकिस्तान कहां चली गई हूं जब आभी हम अधी अधी घाल अजनाब वर्ष में तो अभी कहां चली जाए गी बटवारे में चली गई अरे बटवारा कहा हुगा है रेकरी ऐसका पाकिस्तान निकाला गया कि अरे तर्फ हमारे नाती हैं अधनितों क्भाइखक्राइब स्वीख्डी। करने मापकर नातिरेहें हम आपके नातिरेह। में आप में बाबा मंगर यह बताओ गो पाकिस्तां कहां से आने है। के भी बताईब्स नहीं लाइसा में आरे उट्यानी खावाहार हैं वो युक्या थे नेुदी कि पहले हमारा अपना मिलन रेबा ने देखे तक पर फिर हम और आप बंदमादन पर उसके पहले हम और आप नरबदा के उद्गम छेत्र अमर कंटक में हमारा आपका मिलन रेज़ा वहां हमने और आपने मिलकर के कुछ किया देखे देखे ओंर एक करें देखे बा नैद्धा देखे में Good with अधान करें करते हैं यह फिर एक नहें हमारे मिलड़ाब के त्वारा होगा हो और आज उस यग्य में आचार और ब्रह्मा को थी अरे होगे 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 और बहुत दिन बाद दर्शन प्रात पुपा है लोग ए ब्याशी सरकरा निमिचित तरल पडार में तरंग पाने वाला च्छेना घाती रहें आज रिस्गुला घाली हो मिला है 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 कुछ अमंगल सभी प्रिकार की कुछलता है बेगा इन बालकों को मैं आपके पास लाया हूं देखो यह हमारे बहुत ही निकत्तम संभांदी सरदे परस्राम जी हैं चाहता हूं तुम दोनों भईय इनको प्रणाम करो बेटा पद सरोज मेले दू भाई पद सरोज मेले दू भाई महादमन इन बालकों नमन किया मेरी जिप्याई ये कहने के लिए आपकर हो जाती है कि कान भाग साली के भावन भाग चगो आज काके भावना की गीत गीत मुदकाई है काके भावना की गीत मुदकाई है कौन अबला कौन अबला आज सबला भई जुनके मुखों से मया कही जाती है बाबा कौर रावुरे कौन बाबा कौर सांबरे कौन इनकी कमल बतांखें इनकी सुन्दाकार भजाएं मेरी वाणी होती भावन बाबा कौर रावुरे कौन बाबा कौर सांबरे कौन इनकी क्या प्रश्य है बेटा चंचल चखन्या को लखन इति नामता को प्रेम रूप धामया को राम रूप नाम है ताल का संगारी इनि सुभाव भून ज्यारा इनि वाहिरि पूदलन को प्रधान इनकाम है त्रेमी दूबईया मद मदन मिटईया दसरत के छैन को अवद फुर धाम है बड़े का नाम राम है छोटे का नाम है छमन है यह राजा दसरत के बेटे हैं दसरत के बेटे हैं महत्मन ये दो ही और है क्यों ये दो ही और है और है दो आपके पास है और दो वहां है इनका नाम है राम इनका नाम है लगान नाम महत्मन राजा दसरत के तो कोई शंक्तान नहीं थी फिर देका प्रादृ भाव कोईस्व पूत्रेष्ट यर्ग्य की दौरा पूत्रेष्ट यर्ग्य किसी ने कराया तो तो ये फिर मुन कुलके भी है रग कुलके ही नहीं ये मुन कुलके तब तो ये अपने हैं है ना चाहता हूँ चाहता हूँ स्वष्थि स्वष्थि सारत पड़ती हो गणपति गामें मंगल गान चिरंगी वही जोडिंगे अनुपम गवर की सोर महान कि कमला कंचन धार सजाकर ये कमला अनुपम गवर कंचन धार सजाकर आरत करने को आवें अस्वरक के नर्व गंधर्व आदी सोच सुमन मार्ग में बिधराओं ये दियर तुम्हारे सन्रत चक हो सदा सेत्ता यी भगवान दसों तिसाएं यस गाती हो कभी न हो उनका अवसान कभी न चिंता की द्वाला में जले देह इन बालों की अभिलासा अमरेश लही न तछबदे पूदन लालों की सरवाबाद हापि नर्मक्तो धनधान तुतान बिताद मनुस्सों मत्पसादेना भर्षक ना संसयाह अश्वान हो नी हल पोशिस के हो सुनी महतमन ये चोर है चित चोर हो हैं हमारी बाप चोर की है चाहिए चित चोर हो जाए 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 जोड़े इनों ने आपका कुछ चुराया कि नहीं चुराया है क्यों चुराया नहीं है आपका इनों ने ध्यान करें तो चोरी हुआ अब आभी यहां के राजा का भी चोरी हुआ सहिज बिलागरूप मनमूरा और यहां रामई किते रहे ठक लोच ए ओ गाज जलन रुक जाओ हमारे तेहे यह सामरों सलोनों भरी नेत देखे लेंगो उमुणों है अगाज प्रेव मेरे पनमात में आज यह सुधा का प्यूश बिन्दू आज चक कर पी लेने दो राम रम जाओ राम देता है देने खाओर या तो परस घर को ही आज रम लेने लो क्यों कि कि मल तु भेदे कर राम यूँ कह रहा कि जीत मारते तुम्हारे निकत ही रहू हर घड़ी उठ रही है खुशी की नहर कि प्राण में देर से अधी कुछ थार कि रूब अपना स्वय क्या तुम्ही ने घरा ब्रम्ह के देख से स्वरण से भी धरा आज मिन्दा नगर का मनुजबोन है क्या यही सोच था राम तु कौन है कि मुझबाली उई परे से का करूँ कि मल तुम्हें देखकर राम यूँ कह रहा कि जीत मरते तुम्हारे निकत ही रहू दो नइन मेरे दो नइन तेरे दो दो निल करिये चार हुए ये अपनी अपनी किसमत है दो जीत गए दो हार गए कुम्हारे राम मनों खेने कुम्हारे राम मनों खेने बड़े बड़े हैं काले काले इनने कितने ही घर घाले इनने कितने ही घर घाले ये पुतने हैं ये कोच बड़े जो में नए कुम्हारे राम मनों खेने मानों का एक प्रबल कबर्त ग्रग के यदिक बान कहेंगे प्यासे अधर से सकते अंतश राम उन्हें भगवान कहेंगे देख रहा हूँ जीव धरापर कितनी तुमसे आश लगाए पलक पावले बिछा रहे हैं निज नएनों में सुप्र सजाए पाकर हुए नएन सार्थक ये मेरे परबान कहेंगे प्यासे अधर से सकते अंतश राम तुम्हें भगवान कहेंगे राम तुम्हें भगवान कहेंगे एक बार पचाता हैं हे राम तुम्हारे जीवन का सारा इतिहास अलग होगा तेरा तुम्हारे जीवन का सारा इतिहास अलग होगा यग में होंगे आधास पहुत तेरा आधास अलग होगा तेरा तुम्हारा चरित दुनिया में ये द्रामा नण बन कर जूनेगा उसकी रठना करने वाला तुल सीधास अलग होगा तेरा तुम्हारे जीवन का सारा इतिहास अलग होगा जाओ ले जाएं बहुरी बिलो की भी देह सन कहाओ काथ भी पूछत जाल या जाल जिम जाप हो ओ पूसरे कि ये किस कारण गुम से रभाई यह यह तरक भणक कर शीवने हैं नगर नया पहले जैसा काया ही इसकी पलट गई है इंग पुरी लज्जत होती है सब्वासी विस्त दिखाते हैं समय अदम को साभरा मिठला के कणकण में विजे हैं है ओज निया है ओज घरा क्यों गुम्र अचानक यहां पड़ी हो सुभाधा और सम्मद विजे एक तरक भग कैसी विदे शीक्राउगत करा समाचारे कही जनक सुनाए जही कारण महीफ सब आए इसलिए का कारण सोई पुरारी कोदंड कठोरा राज समाच आजे यही तोरा फिर कैसी करण सुलत बचली फिल्यलत लिहारे देखे चापो खंड महीडा दे यह क्या प्रवाड अलाशियत भज मुझे इसका कस्टने के जगो दोग फंडों में क्यों परभरती थे कस्टिश्बात का है यह अजगों को प्रवा करके प्रत्वी फिल्वा दिया जहां के प्रतेक पर क्याता जाता है उसके पैरों की धूली सजगों पर पड़ती है वीरागणों के करों में सुसोबित होने वाले प्यारी अस्त्रों वीरता के परिश्चत मां गवरा के प्यारे पिनाग मया तुम्हारा नित्र पूजिन याकिती थी खालानन तुम्हें खेलोना बनाया करता था नंदी तुम्हें सरंगों में धारन करके खेला करता था आज आप मोन क्यों हो बोलो बोलो प्यारी भीया जम्हें तुम्हें मिलने के लिए कहलास पर जाता था तो तुम कुलकित हो जाते थे आज मोन क्यों हो अरे बंदर बना पुलंदर बैठा इंदर भी बंदरों की बहां तक्टकी लगा करके देखा करता था कि कब पठखले और कब अजगब के दरसल प्राप्ट कहा था मल्यार सैल जात हाए अजगब को एक शन्याराबत हो देदो अजगो तून तूता ये अंबर क्यों न भूता है अरे तू नहीं तूता तूता जगब का पहारा है किसल नहीं ने या है अईताकार और भारत के भंस्चतों लंके कित बिचारा है क्या मुझपर निश्वास नहीं था हर्या सुतो शके ठैदय दुलारे पारवती के प्राण पियारे ये दुरगत ओप ये तुमारी और तुमने मुझे पुकारा क्या मुझपर बिश्वास नहीं था क्या मुझपर बिश्वास नहीं था तुमसे भी पहले जलता जीवन था धरती थी अंबर नललता पर हुआ नहीं ये त्रपुर दहन था आस मेरी भी दे लत्तु मेरी नगते ये दादमता का तमचाया था तुमसे भी पहले पत जड़ता हस्ता हुआ या मदमाश नहीं था क्या मुझपर बिश्वास नहीं था हर भी तुम्हारे ना रहने शे ये बीर तुम्हारे ना रहने शेमी आखों में इनके सा करके क्या हम केवला कहने कोई ही थे सेवक पूज हित ऐसी घर के अर नेने को बदला बेरी आख ये सक्तिन कोई रोक सकेगी पर मेरे अलकस धल में ये जाला जीवन भर रह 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 कदके जी पैरी ये पैरी तोड़ गया तल तेरा ये पैरी ये पैरी थोड़ गया तल तेरा और बन मेरे पास नहीं था क्या मुझे पर बिस्वास नहीं था अजगो ये क्याक में हो गया कुम से भी पहले चलता दीवन था ये अजगो ये क्याक में हो गया हर माना मैंने जित भूमन लल पर हर यादे वाला जाता है पर ये भी ततहे किस्यम का हर प्राणी से कछुनाता है पर कौन समय के पूर में अजगो ये क्याक तुम्हें हो गया मुझे बताओ प्राण प्यारी ये हाल किस्री किया तुम्ते सुर्दली भी निर्वह था राच्छचकण भी ये गरते थे दो गंडों का भाजी तो मां कहुदा का प्राण प्यारा मुझे बताओ आती रीसी बोले बचली का धोरा कहुद जड़ जनक धनस के तोरा प्राण प्राण कर दो प्राण करें जिसने किसके दो खंड करूंगा ने असके सो खंड अकेला हो को जंड विदारूं उसके भुष्टन प्राण प्राण का भिमाओ भेग दिखाओ बेग दिखाओ मूरी लत याजू ओल्त हूं मैं ही जहाल यह तब राजू भेग दिखाओ शीरत बाट भेग दिखाओ कहां शुपाब एठाए है साथ जाथ कार करवादो यह तेरे रात की समथ भूं को रयाद याद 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 आती डर उतर देत नपना ही उट लभू पोहरे से मन माई शबहे बिलो के लोग सब जाली जाली की भीरू रद नहरत बिसाद कछू बोले सीर गुबी क्यों ब्याद शीप अगर शीप को माल कोस में पड़ दिया जाए तो सब आप लोग के लोग सब जाले जाले के भीरू वजे नहरत बिसाद कछू बोले सीर गुबीरी ए भगवन संकर जी का धनुष तोड़ने वाला ए दिनानात आपका दासी होगा जिसने अपरात किया है संकर जी के धनुष को दो खन्नों में बिवाजित कर दिया है वाहे दिनानात आपका दास होगा सिव होगा प्रभु जीव धनुष तोड़ने बाला भी ही कोई सिवु प्यारा होगा ओ जिसने ऐसा अपरात किया वाहदा से आपका ही होगा जो क्रीपा पात्री है गुरुब वह कब किसे दर्शकीता है जिसे पर है क्रपा प्रामणों की यहकार वही कर्शकीता है नाति सम्भु धनु फंजी निहारा होई कोई एक दाहा से तुम्हारा आयस काहा कही यकिन मोही बार बार बिर्वों मैं सोही राम कौशिया जंदर्राम तस्त तजिर भी हारी राम मेरी वाता यहां करिश्टाता राजा चनक से हो रही थी मैंने उससे पुछा कि अज़कों का खन्दन किस्री किया उससे बताओ यह दिखाओ बताया जाता है नाम, दिखाया जाता है रूप और इन डोनों कारों में से वो कोई कार संपाजीत नहीं कर पाया मौन हो गया, सारी सभाम मौन हो गई आपके द्वारा बक्तब बारा है नात शम्भूने पृषभी शम्भाने कलियान करने वाला जो पृषभी का समसम कलियान करने वाला है क्या उसके द्वारा अचिकोITA Ministra हुआ है तो उत्तर मिलने आने नहीं एक ये तो मैं भी जामकाउगी धंकोलने वाला एक है क्मारी सीता का विवाह दो से नहीं चार से नहीं दस से नहीं एक इसे होगा और दास ये परपाटी हमारे यहां लागों नहीं दी क्या करें जिस पर है करपा किसकी जोर से बोलो ब्राम्रों की अच्छा जिसके उपर ब्राम्रों की करपा हो जाए वो किशी के घर में आगा लगा जिसके सांतित वैठो दुबारा अगर अगर बोले वहीं आकर कि मारूं भक्त तो बड़ा पिछित रहा ब्राम्रों की करपा हुई जाए किसी के घर में आग लगा देखे ब्राम्रों की करपा हुई जाए किसी के हाथ पहर तूर जाए और जब कोई पुछे क्यों यह मूर्ति कैसे घंडित हुई तो क्या उत्तर देऊ हैं क्या कहो हुए ब्राम्रों की किरपा है करो तुम भागें ब्राम्रों है क्या कही रहते आयसका कही किन मोहीं अगर हम जो आदेश देंगे उसका पालन करेंगे कुछ तो बोलो पालन करोगी कि नहीं करोगी न यह मतसोत लेना कि हम तुम्हें कबट्टी खेलने का आदेश परदार कर जाएं आदेश हमारा यही है कि धनुक तोलने वाले को हम भी धूने तुम भी धूने और जम मिल जाए तो उससे तुम भी मारों हम भी मारों पहले मारों तुम ऑब अदर मारों हम उपूछो क्यों अपूछो तो क्यों क्योंकि अक्रे अक्रे ब्राम्रहां और नदी नाले भर्जिता जहां मरों का पहले मरों तुम इसलिए हमारे यहां दास नहीं हमारे यहां कुछा और शेवक्सों सेवक्सों जो करेंजियों काई आरी करनी पर कर्य लडाई आरी करनी पर सुनो राम्रह वो सेवक्साज जो कार करेंजिया जैसा संट राम्रह वो सेवक्सों का Κार होता है यहां सीवक्सों कार नहीं दिया गया है रागहों यहां अरी का कार दिया गया है उसके तो लड़ाई करने हुई उसके लिए संग्या है सुना हु राम यही सिवे धन दूरा साहस बाहु सम सोरिप मोरा अरे चैनों को खोल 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 सुल्डे नर केहरी जैसने चोगा खानने नुपिया उमेरा साधान कोड़ का बैरी जैए हुमेरा सास्त्राबाव हर दून की बहार पैर दिये हुद्दे लिए संग्या है सो सो बिलगाव भिहाई समाजा नग मारे जई है सब राजा को मिलगा को मिलगा को मिलगा जैए शिव धन्तोरा जिसने भगमान उषिन करके आए उसका परित्याद करके यहां से चला जाए अत्रा समाज उसका परित्याद करते अन्ता सारे राजा मारे रहेंगे मैं एक ने को राजा को मारूंगा और कुछ हूंगा आजकों को अखाना किष्णिया सुनी मुनी बचन लकानी मुष्टानी बोले परतू धरही अपमानी सुना आप लोगों ने धनुस्न तोड़ने वाले की विरोध में महत्मा परस्राम जी की एक घोस्रा हो गई जही शिवधन तोराम सहसबाहूं समसो रिप्मू मोरा सो बिलगाओं विहाए समाजा और न तुम्हारे जहिए सब राजा जिश्वक्ति ने धनुस्का खंडन किया है वहाँ धनुस्त तोड़ने वाला सो बिलगाओं विहाए समाजा धनुस्त तोड़ने वाला समाज को छोड़ करके अलग हो जाए और अगर रैसा न किया गया तो महत्मा जी के द्वरा विवार क्या किया जाएगा कह रहे हैं सब राजा मारे जाएंगे एक तो राजाओं की संख्या कम है क्योंकि जब से परसुराम जी आए है तो बाज जपट जनु लवा लुकाने ये सब छुपे बैचे हुए है तो देख महीब सकल सकुचाने और बाज जपट जनु लवा लुकाने जैसे बाज पक्षी को देख तरके बटेर चिप जाता है उसी तरह से सब्राजा चीप गए अब जो थोड़ी बहुत बचे है वो भी मारे जाएंगे तुझे भी प्लाइन कर जाएंगे तो परसुराम के लिए रही जाएंगे न तुम्हारे जंगें सब्राजा मारे जाएंगे कब धर्श तोडने माला अलग नहीं हुआ तब बहुत सुन्दत जिस समय ये कहते हैं कि न तुम्हारे गेंगें सब राजा तो मेरा ध्यान इन सब राजाओं की और चेड़ा गया यहां राजाओं की दो कोटिया हैं दो तरे के राजा हैं एक राजा हैं तब शिय देख भूप अभिला से कुरूर कपूत मूड मनमाखे उठी उठी पहर सनाए अभागे और जहता गाल बजावन लागें दुष्ठ प्रवर्ट्टि के राजा कुरूर कपूत मूड भागहीन गाल बजाने वाले दुष्ठ राजा हाँ पड़ा राज से के और दूसरे राजा हैं साधू भूप बोले सुरिबानी की राज समाज ही लाज लजाने तो एक राजा है दुष्ठ राजा और एक राजा है साधू राजा और महत्मा जी की घोसड़ा है कि न तुम्हारे जिएंगे सब राजा सब राजा मारे जाएंगे तो मैं सोचने लगा कि जब सब राजा इनके द्वारा मारे जाएंगे तो सब राजा और तुम्हां राजाओं के साथ साथ साधू राजा भी आगए तो क्या इनके द्वारा साथ सद्ध प्रबत्य चिके लोग भी मारे जाएंगे आप और साध्ध प्रबत्य के लोग इनके द्वारा मारे जाएंगे तो इनकी अवतार पूती है मीन कमच सूकर नरहरी बावन परशुराम भफधरी जब जब नात सुरंद दुखपायो तो नाना तन धर तुमनी अवतार पूती है और अवतार होता काहे के लिए है परित्राण आये साधू नाम और विनास आये चाहे दुश्कृताम अवतार होता है साधू की रख्षा के लिए आउतार होता है दुष्टों के बिनास के लिए तो भई साधू रक्षा के लिए आप आए हैं तो साधू की रक्षा करो दुष्टों का बिनास करने के लिए आप आए हैं तो दुष्टों का बिनास करो चलो साधू रक्षा के लिए आप आए हैं करना तो साधू की रक्षा चाहिए, साधू की रक्षा न करो, लेकर अगर इनकी रक्षा न करो, तो कम से कम इतनी करपा तो करो कि ने मारो तो ने, और साधू अगर इनके द्वारा मारे जाएंगे, तो यह न्याय होगा की न्याय होगा, यह पुन्य होगा की पाप होगा, यह धर्म होगा की अधर्म होगा, और सबसे बड़ी बात तो यह है कि बेवार इनके द्वारा किया जाएगा तो क्या यह अपने चरित्र के साथ नियाए कर पामेंगे यह बाद समझ में नहीं जाए जिस हेथ साथुसंतों की रच्छा के लिए अउतार हुआ है और इहीं कि द्वार साथुसंतों मारे जाएं पृष्ण खड़ा हुआ है मेरे ध्यान चला गया है अउतार सब्द पर एक काल खंड में एक अउतार अपने सहयोगी के साथ ध्रमण कर रहा था ऐसा ही प्रातहकाल का समय था सरोबर का किनारा था तो वह महापुरुष्ण अपने सहयोगी के साथ सरोबर के निकट पहुँचा अपना धनुस उतारा नीचे रखा तरकस उतारा नीचे रखा तरकस से एक बाण मिखाला और वह बाण भूमी तल पर गार दिया निद्द नईमिद्दिक कारियों से वह निबर्त हुआ निबर्त धोने के बाद उस महापुरुष्ण ने अपना धनुस उठाया तरकस उठाया और जो बाण भूम पर गारा था उस बाण को उखाड़ा और जैसे बाण को उखाड़ा तो ध्यान बाण की नोग पर शला गया तो देखा क्या की बाण की नोग में रक्त लगा हुआ है खुण लगा हुआ है तो समाबुष्ण ने अपने सहयोगी से कहा है की नोग में बाण के खुण लगा इसका मतलब है किस भूम इतल पर कोई जी हुए मेरे बांट से आहत हो गया देखो ज़र तो सिस्थान की मिट्टी हटाई गई और जैसे मिट्टी हटाई गई तु देखा कि वहाँ एक दादूर में था दादूर मेढग और वो मेढग बांट से आहत हो गया तो उस महापुरुस्त ने मेढग से कहा दादू से कहा तुम मेरे बाज से आहत हो गए रक लनीत для हमसे और हरद नहीं और वार देनी चाहिए तो तुम्हारी उपस्तिती का भांग दोसे हो जाता लेकिन तुम मेरे बार से आहत हो गए है लेकिन एक बार भी तुम्हारे मुंसे आवाद नहीं निकली तो उस दादर ने बड़ा समीची नुक्तर दिया उसने कहा कि प्रभू संसारी लोग जब जीव को कष्ट देते हैं तो वो आपकी पुकार करते हैं लेकिन जब आप ही जीव को कष्ट देऊगे तो भला वो किसकी पुकार करेंगे किसको आवाज देंगे कष्ट तो आप से मिल रहा है तो किसकी पुकार करेंगे संसार से जब सादूसंत तरशित होते हैं तो उनकी रक्षा के लिए इनका उतार होता है यह फरसा चलता है और जब इनका ही फरसा सादूसंतों पर चलेगा तो यह सादूसंत कहां जाएंगे न तुम्हारे जाएंगे तो यह सादूसंत जब इनकी के द्वारा मारे जाएंगे तो एक कहां जाएंगे किसकी पुकार करेंगे समझ में नहीं आ रहा है भाईया से कह रहे थे कि धनुस तोड़ने वाला मिल जाएंगे तो पहले मारो तुम बाद में मारें हम अकर यह पूंछो पूंछो का है तो बोले जहां मरो वहां मरो पहले तुम अग्रे अग्रे ठीक कहा है आपने देखिए इस सरपर कोई वार करता है कोई प्रहार करता है ब्रहान मुख है चत्री भुजाएं है इए खितर रहे कि जहां मरो वहां मरो पहले तुम द्यान कीजिएगा सिर पर अगर कोई वार करता है प्रहार करता है तो प्रहार को सहने के लिए सिर आगे नहीं आता है कोई सिर पर अगर प्रहार करेगा तो सबसे पहले हाथ आगी आएगा और हाथ है छत्री रक्षा कभारिं के उपर है कोई इन पर प्रहार करें तो हांथे उठेंगे और यह हांथ असनिहूं के घाए असनि तलवार का घाओ भी सहन अगर करता है तो हां तो रक्षा का भार मात्मा जी प्रनाम प्रणाम की प्रिश्टभूंग और सब ठीक है कुसल मंगल है कुसल नहीं मंगल है मंगल है ना कुसल है और मंगल है अगर कुसल होगी तो मंगल होगा और मंगल होगा तो कुसल भी दोनों एक साथ होगे नहीं तो दोनों नहीं होगे कुसल तब लग कुसल नजीव कहूं सपने हुंबन बिस्राम और जब लग भजत नराम कहूं सोक धाम तजिकाम जब तक जीव के जीवन में प्रमात्मा का भजन नहीं है तब तक उसके जीवन में कोई कुसलता नहीं नहीं मंगल भी वहीं से मंगल भवन अमंगल हाज एक बात समझ में नहीं आ रही हिमारा बड़ा क्रोध है लेकिन क्रोध के मूल में क्या है क्रोध का कारण क्या है किस कारण क्रोध है अकारण नहीं सकारण कोई कारण क्या कारण धनुष तूड़या है। इस तुम्तिने पर रहे हैं एक बात मैं आपको बता दूँड़ Вам अगर किरोध का लिप रहे हैं तो बहु दなるほど करें तो बहु धन भी तोरी अद का बहु धन्मी तोरी लिकाई highly कब होना असरिस कब होना कीन ऐसा कोद कभी नहीं किया इस से बात धुनीत हो रही है कि क्रोद किया पर ऐसा करोद नहीं किया कब होना असरिस्की नगो साँ ऐसा क्रोध कभी नहीं किया जब बहुत क्रोध नहीं थी तो बहुत नहीं था अधिये कुरोध बहुतए तो क्या यही धन पर मता इस धनasto कि अब और अगर ममता है अगर ममत तो है तो कही है तू इसका है तू इसका कारण क्या है उजपाद प्रहता हिश्वरडी महामना हम जानना चाहते कि यही धन उपर ममता कही है तू क्या है तू शुमित्रान अंदनलेच्छमा मेरी बार्वा यहां के दिश्टाता राजा जलिक से हो रही कि मैंने उससे पूछा कि अजगव का खर्मन किष्णे किया उसे पताओ या दिखाओ वो मौन हो गया तेरा भईया बोल उठा उसके द्वरा निश्यवाची शर्वरां का प्रयोग श्रीमांत्रियाए मैंने सोचा कोई उत्तर मिलेगा उत्तर को दूर इतने आरोग लच्छमन की पहली बार का आई कि प्रस्वरां जी ने कहा इन्ने तमारे यह तब राजा यहां सारे राजा मारे जाएंगे और आप अवतार कोट में हैं और अवतार कश्डिय होता है तो अवतार होता है धर्म की इस ठापना के लिए कि जब जब हो यह धर्म के हानी जब जब धर्म की हानी होती है असूर बढ़ते हैं अभिमानी बढ़ते हैं कि तब तब प्रबुदा जाए दिवे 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 दिवा लिए तब प्रमात्मा शरीर धारन करता अने प्रिकार चौबीश शरीर धारन करता लिए और दिव मानी में भी आपने कहा परित्रा आए जाधूनां भिनाता ये जदुत्मे कां धर्म संतापना भाये शंभवान यूगे यूगे मुले धर्म के लिए अवतार हुता है धर्म की स्थापना के लिए अवतार हुता है और हम धर्म की ही स्थापना कर रहे हैं कि लोगों ने सांत के मात ध्धृब धर्म की स्थख़पना की है और मैंने क्रांत के मात कि संसार में जब जब कोई यशी बात आई ये पर फ्राम के दोरा क्रांत के दोरा उसका स्माधान किया दिया है रहां ने तो प्रकार की राजा साधुरा जाए एक वुष्ट राजा और अगर आप कुमारेंगे तो आप इस चरिट्र के साथ में कहां तक नियाई कर पामेंगे ये या ध्रम होगा न्याय होगा अन्याय होगा तो राद कुमार लख्ष मनद यह मेरी दिष्कें न्याय हैं जोगि न्यायात अपने पन को भी दंद देना है न्याय के लिए अपने पेटे को भी डंड देना ने आये है जिस्तेदारों को भी डंड देना ने आये है न्याय पीट पेपाइट करके कोई जिस्तेदारी नहीं चलती और सादू सादू अगर अन्याय का साथ दे तो क्या वो डंड के पात्र नहीं होते क्या नियाए पालिकां यह करके छोड़ेगी कि नहीं जाओ आप साधू हो चाहे जो कुछ करो जागा हैसा तो नहीं दो साधू भी छे अन्याई का सथ देते हैं तो डन्न के पात्र हुथ दन्न के पात्र हुए प्रमान मैं दे रहे हैं कि एक प्रमाण मैं पने घस्टे दे रहा हूं एक प्रमाण मैं आपके घस्टे दे रहा हूं हमारे बाबा फ्रगु शाद उथे कि शाद उथे और श्यू विरोध में यग हुआ उस यग्य में पहुंचे अन्याय का साथ दिया है शाद उथे दन्न नमिलता पर डाड़ी के उन्हों उच्छी पूसा के दांक्यों तोड़ दिये गए भगे के नेत्र क्यों भोड़ दिये गए दच्ट का सर क्यों करता गया तो यह भाट किदद करके एक पिस साद ऊग्याय का साथ देते हैं तो डंडी के पात्त लोवते हैं रूत्र प्रमार्ट कुम्हां यहां से तुम्हारे आएक राजा हुआ है नभख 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 के अमबरीश और अमबरीश के हाँ दुरवासा परहरे दुर्वात्वा को भोजने का निमंतन दिया गया राजा एकादशी पर तरहता था एकादशी उद्यापन करने करिए पारण करने करिए दुर्वात्शी के कुछ पर सेश्टे त्रेउदशी लगने वाली थी और राजा एहां दुर्वात्वासा नहीं पदा हरे भिलम्ब हो गया राजा ने केवल जलसे आच्वन किया और पार्म कर लिया तत्षण ही दुरवासा पढ़ार गया कहने लगे तुमने ब्रामनों को भुजन कराई भिणा भुजन कर लिया है राजा ने कहां भुजन नहीं किया केवल जलसे आच्वन किया है दुरवासा ने करत नहीं मिल पाया तो यह बात शुक्त करती है कि शाद भी अगर अंज्याई का साथ देते हैं तो डंड के बाट रहुते हैं उन्हें डंड दिया जाता है कि राजकुमार लच्छमन के दवारा एक ब्रण्दु आउर आया है कि राजकुमार कई रहे हैं एक अउतार कोट के विशे में चर्चा की गई बिलुकुल वही इस्ति यहां है अरे भाई ये अजकुम दिया गया धार रच्छन के लिए देवरात को अब उसके उपर रच्छा का भार है और वो अपनी मनमानी करदाली है उतने अपने मन से संकल्प ले करके अजगों को तुड़वाया उतने तो रच्छा करने वाला स्वैब तुड़वा रहा है यहां पर तो गल्ती किस की है उस गल्ती को ही कुछ सुदार ने के लिए आया एक बात आई मंगल कुसल मंगल कुसल तो नहीं मंगल है लच्छमन इद्वारा कहा गया मंगल भवन आम मंगल हारी किन्टु मंगल का देने वाला कहा है मंगल को बांटने वाला कहा है वो हमारे घर में बैठा है कि मोदा कप्रिये मोदा मंगल दाता हो बीद्याबादि धोगल भूग धीश्प्रदाता मंगल का देने वाला कऊ हमारे गुर्प पुत्र हैं गणेशी मंगल को देने वाली मोदा क्प्री मुदा मंगल दाता विद्याबादि धुद्य प्रदाता अब लक्षमन ने कहां बहुत धनुही तोरी जर काई कमहुना से दिस्कीन वो साई कह रहे हैं मालिया वस्ता में हमने आं से बहुत भूद्य जहां तोड़ी तोड़े होगी जहां तोड़े होगी उंतसे मेरा कोई प्रयोचन निए वहां गय के तोड़े और यहां गया हैं तोड़ा और आज अंदूहो बूद racism किके की मन का मंед प्रकार की तोड़ने वाला एक तोड़ने वाला एक तोड़्वाने वाला एक तोफिर पूछने वाला भी हो एक हवाज यह कह रहेगा चाहिए तोड़ने वाला रहे या पूछने वाला इसलिए एक बाद बतादू अर्रे नुप बालक का लबाश वोलत कुईद सभाओं धनुही शब्द पुरार धनु विदित सकर्शिक्षा चलिए महराज बड़ी सुष्टशैली में आपका अपना चिंथन आया अब आपने पने कथोप कथन को जहां से समाप्त किया है समापन किया है वहीं से हम पुना प्रारंब करेंगें और समापन आपने कहां से किया है रे निरिप बालक काल बस बोलत तोहीना समारी रे राजा के लड़के तू समाल करके नहीं बोल पा रहा है समाल करके नहीं बोलता है देखो माराज एक बात आपको बता दे लड़के अगर समाल करके नहीं भी बोल पाते हैं कोई बहुत बड़ा प्राद नहीं कर देते कोई बहुत बड़ी चूक नहीं कर देते कोई बहुत बड़ी भूल नहीं कर देते लोग बक्ष में भी जब कोई ऐसी बात आ करके खड़ी हो जाती है तो लोग ये कह करके छोड़ देते कि छोड़ो लड़के मैं इतनी छूट है छोड़ो लड़के तो लड़के सभाल करके न बोल पामें तब तो ठी कम से कम ये पुर्खे तो सभाल करके बोलना सी अब तक समय से चलता है आप ठी है लड़के सभाल के न बोले तो पुर्खे तो कम से कम अब पुर्खों से लड़के सीखेंगे अच्छा कि बोलत तो ही न समाल के नहीं बोलता है मैं क्या समाल करके नहीं बोलता हूँ मेरी बात भी लोगों तक है और आपकी बात भी लोगों तक है दोनों की बाते लोगों ने सुनी है तो आप एके तू समाल करके नहीं बोलता अब आप तो सभाल के बोली ने हो लड़के ने क्या कहा था कि बवधनवी तोरी लड़काई और कब हुना असरिस कीन गोसाई गोसाई गो नाम इंद्री का साई नाम स्वामी का इंद्री इंद्रियों का साई स्वामी अर्थात मन जिसने इंद्रियों पर विजय प्राप्ट क लिया है इंद्री जित हो गया है अर्थाथ जितेंद्री हो गया ऐसे सम्मानित सब्द का प्रियोग मैंने आपके लिये किया था क्या का था गोसाई और हुई पूजपात प्राताइस शुर्णी यह भासा ठी यह हमारे हम आदरनी कहें तो आप कही रहे हैं कि सम्हाल के नहीं बोलता हम प्राता इस्मरणी कही रहे हैं आप कहते हैं सम्हाल के नहीं बोलता हम गोसाई दी कही रहे हैं आप को सम्हाले के बोरी रहे हैं विल्कुल वे दवाक के निकल रहे हैं इस समय आपके में से क्या सम्हाल के बोल रहे हैं हुरे क्या घजब का सब्द और अच्छा है यह भासा इनकी है तो यह ठील अवादरनी प्राता इस्मरणी गोश्राइं यह खरार धन अगर किसी पाड़ साला क्या ध्यापक बना दिये जाओ आप हैं असोग दुवेजी जी लखनलाल जी की चड़ों में क्यावन पत्र मुद्राइं और ब्यास पीट पर इक्यावन पत्र मुद्राइं शवर्पित हैं कोट-कोट साथनवाद बहुत साथ हुआ कि तो अगर किसी पाड़ साला कद्ध्यापद बना दिये जाओ प्लफ है वज्य अग्याम के आचार जी अप्धू सत्रक्र संभाख इसके होगी हगुख्य इसराइब ऑर पद्ध्यार्थियों को जीवन्तॉपण कर दा था था वह ऍटुर्त पग नहीं मिला है अरे मेरी भासा क्या है आप चलिए कुछ बाते हैं आपकी बहुत अच्छी आई हैं उन पर थोड़ा हम सुख्षुचिंतन करेंगे मैंने कहा था कि दो तरे के राजा है साथ राजा दुष्ट राजा आप पहते मारे जाएंगे हैं सब राजा सब राजा मारे जाएंगे तो मैंने कहा कि जब सम मारे जाएंगे तो साधू मारे जाएंगे ये न्याय होगा कि अन्याय है तो आपने कहा कि अन्याय का साथ अगर साधू देते हैं तो उनको भी दंड मिलना चाहिए क्या अन्याई पाली का ये कह करके छोड़ देती कि ये साधू है पहली बात तो ये दो सब्तों का मेल नहीं है अन्याई का साथ साधू देते है अन्याई और साधू इन दोनों सब्तों का मेल नहीं है अगर अन्याई है तो साधू नहीं अगर साधू है तो अन्याए नहीं नहीं ये दोनों सब्स आप ने का मैं उदाहरण दे रहा है एक अपने घर से एक तुम्हारे घर से उदाहरण क्या दिया बोले हमारे बाबा भ्रीगू साधू थे अन्याय किया था दन बिला था नहीं परगुजी साधू नहीं है साधू किसी जादीर्ण का नाम नहीं है साधु किसी प्रवेश का नाम नहीं है साधु बहुत उचे कुल्म में पैदा हो आवश्यक नहीं है साधु इक ब्रत्ती का नाम है साधु इक सुभाव का नाम है साधु इक आचरन का नाम है संत साध सुभाव का गराया साधु चरित और नहींगे प्रपूंजीस हो सकते हैं। भ्रजी जो गोल्ट।शाचार हो सकते हैं। भ्रगुजी महर्शी हो सकते हैं ब्रमबाणी में भी जिसमें भ्रगुजी की चर्चा की तो प्रमात्माने भ्रूत योग में कहा तो भ्रगुजी ही। एक शादू भी थे आप दूसरा उदारण तया का कि दुर्भाशा सादू सभिए अब दूभाशा बिसी अफेन दूरवा सादू भचे हैं अन्हें प्रतार मैं इसमी फिर लेकर व कि शाद है कि यह कि धूरबाशा भ्रहवान हैं तक बस्वब हैं लेकिर वो साथ नहीं नहीं साध्मों के चरित्र को मैंने पढ़ा साध्मीमा वली को मैंने पढ़ा तो मैंने उसमें पढ़ा कि जो साध्म होते हैं वो कैसे होते हैं तो का सम दम नियम नीत नहीं डोले और परुष बचन कब हूं नहीं बोले परुष नहीं कठोर कठोर बचन साधू कभी बोलते ही नहीं और जिन दुर्वासा को आप साधू बता रहे हैं दुर्वासा का चर्ट किसी सिभा है जिसको देखोजी घुसराब दिये पड़े तो यह साधू बर्ति तबस्री हैं वो ब्रामौन हैं यह सब सुईकार हैं लेकिन साधू हैं यह सटीय थे आच्वन करा लिकारश दुर्वासा अप्रशन हो गए हम्रीश सें म्रिश्ष को छक्ष्ट दे दिया जानके हिए भगवान से सहनं नहीं हुआ तो भगवासा के पीसर से चक्र छोड़ा था कि वहां भगवान ने इससलिए सहं नहीं किया था कि दूर्वासा थिया धिसलिए चक्र फोड़िया था इनहीं दुर्वासा निस एक बार सुन भगवान को कष्चथ दिया था यूज ने तल्भवांके भक सेख को कष्च टो दुर्वासा ने भगवान सेन नहीं किया टिका iPhones भगवान के हाँ दुर्बासा पधारे हैं है भगवाने बड़ा स्वाहभत्न कया एंशकर के दुरौशा के सांवने खरेऊं और का की महराज हमारे घरको चलो है कि थो दुर्बाख्वासा ने का कि मैं ऐसे नहीं चलूंगा तो भगवान ने पुछा महराज कैसे चलोगे तो दुर्वासा ने कहा कि पहले रत में बैल की तरह जुता हो फिर लई चलो मर्यादा के रक्षत परमात्मा ने वैसा ही किया रत में बैल की तरह जुत गए दुर्वासा ने मारे कोडों के भगवान की खाल उतार दी, वारे साथू, मारे कोणों के भगवान की खाल उतार दी, घर लए गए, अर्चन, बंदन, इस्तबन, पूजन करने के बाद, दुरवासा के सामने परमात्मा फिर खड़े हुए हाथ जोड़ करके, और कहा कि माराज, भोजन परसाथ तयार है, ग्र परसार तयार होगे, भोजन के लिए, भोजन का, पहिला ग्रास जैसे दृवासा ने मुख में घाना, तो एक दासी वहीं खड़ी थी, तो उस ने दृवासा से पूत दिया कि महराज, भोजन कईसा बना है, कुरोध के हवतार दृवासा ने मुखता ग्रास बाहर कर दिया, ह आत्में जल्लिया अपका कि महराद स्राप दई राहा है वारे साथ है का इस स्राप दई राहा हूं क्यों भोजन के बीच में टूंका गया इस सादू की लक्षान है अरे घर में अगर कोई यति भोजन कर रहा हो तो घर का व्यक्ति सदस्वाभावित पूछ देता है कि भोजन अच्छा बनाएगी तो क्या उस पूंचने वाले बैक्ति ने इतना बड़ा पराद कर दिया कि भोजन करने वाला व्यक्ति के दे कि अम स् भगवान ने दुर्बासा के चरण पकड़ लिए और कहा कि महराद आप उस्राप ने दो आप जो कहोगे सुम्हें करूंगे तो दुर्बासा ने कहा कि मैं जो कहूंगा सु करोगे भगवान ने कहा हाँ तो दुर्बासा ने कहा कि जो मुकका ग्रास जूँठन मैंने बाहर करदिया है पहले इसको उठाओ परशादमान करके चखाओ अंग्लपरतंगों में मलो परमात्मा ने उस जूँठन को परशादमान करके चखा सारे सरीर में मला दुरवासा प्रुसन्द हो गए उन्हें का कि महराज आपben एक परियादा की रक्षक है आपने इस जूथन को पुरूसाद मान करके चिकाँ है और पूरे श्रीर में मला है तो जाओ आजसे मैं तुम्हें बरदान देता हूं कि जहां जहां इस जूथन का भाग आपके सरीर में लग गया है वहां वहां का भाग आपका बज्जर का है हां सरद्धा के कारण आपने इसको सारे सरीर में तो लगाया है लेकिन पैर के तर्वे पर नहीं लगाया है भगवान ने उस प्रसाद को सारे सरीर में मला था लेकिन स्रद्धा के कारण पैर के तल्वे पर नहीं लगाया था दुर्वासा ने कहा कि सारे शरीर में आपने मला है लेकिन स्रद्धा के कारण आप इसको पैर के तल्वे पर नहीं लगाया है तो आगे आने वाले अवतार में आगे आने वाले किषी युग में जब कोई सक्त्रू तलवे तल पर बाण का प्रहार करेगा तब तुहारे सरी से प्राल निकलेगे वहां दुरुबासा ने भगवान को कष्ट दिया भगवान ने सहन कर दिया अम्मरीज के हां दुर्वासा ने भगवान को नहीं भगवान के भग्वान के भग्वान को कष्ट दिया तो प्रमात्मा ने सहन कोई भगवान को कष्ट दे तो भगवान एक बार सहन कर सकते हैं लेकिन कोई भगवान के भग्व को कष्ट दे तो ये प्रमात्मा इस Inde नहीं करते हैं है विश्कार के दिगा इसका प्रमान्द में दे रहा है कि दे प्रमार दे रहा है, कैसा है, कहा सुने, कहा सुने सुरे से, सुने सुरे से, रगुना थे स्वभाव, कैसा स्वभाव है, निचे अपना थे, रिसाहिना का, उनका कोई अपराद कर दे, तो रिसाहिना का, उक्रोद नहीं करते हैं, पर जो अपराद है, भगते करे कराई, कोई उनके भगतका पराद कर दे, तो रामरो से, पाब कैसो जरै, मैं नहीं कह रहा, लोक पक्ष और बेद पक्ष दोनों प्रमान, लोक बेद विदित इतिहासा, यहां महीवा जाने दुरुवासा, यहां महीवा जाने दुरुवासा,進 दुरुवासा, कि बात आप कर रहे हैं आप अपने सा ज्ञान में लाइए बढ़ यहाँ इसलिए शर्मा जी की द्वारा यह उसकाद दिया गया है और यह तो राम भीला नुरागी है राम भक्त हैं और राम जी करता हैं और जो कुछ भी दिखाई दे रहा है और यह पुराने साथी है उसी का प्रस्वर इनको साध्वा लच्छमण की द्वारा फिर दिया जा रहा है कि लड़के अगर समहाल करके न बोले तो कोई बात नहीं पर यह पुरके तो समहाल करके बोले अभी तक यह नहीं जान पाए हो कि पुरका किसे कहते हैं पुरका कहते कि पहले जानाओ पुरका कहते कि पहले शन्याओ जो यह नस्वर सरीर छोड़ करके कर्रमा आज पित्रगणों के साथ में निमाद करता है उसका नाम है पुर्खा है हैं हो हम तुम है कामने साड़े ठीन हाथ के जिन्दा दो लिए रहें मरें भैट गाई पर रहे हैं कई रहें लड़के अगर समाल करके बोले तो न समाल करके बोले तो कोई बात नहीं पर पुर कि अगर समाल करके न बू ने तो कोई बात नहीं, माल, कोई पैक अच्छे वस्त्र पहिन करके, किसी के हाँ जा रहा है, वो मार्ग में छोटे छोटे अबोद बस्ता के वाला कामानी नहीं, बोद माने ग्यान इनके बात में ग्यान नहीं है, वो बालक मार्ग में धूल में खेल नहीं हैं और उसके वस्थों पे धूल डाल दें वो देखेगा कि अबोध है घड़ी आएगा चला जाएगा परिमानदारी से बताना जबी स्वारा स्वारा पर इसके लिए दिखा अगर वाक्यों पर धूदा उलीची है तो ख़ड़े कहेगा नहीं मारेगा खीच कहेगा नब्बें तक कुणड़ बन जाए अरे भाई कई नहीं किसी पार्षाला के सिच्छक बना दिये जाओ तो पूरी पार्षाला का पार्षाला सत्यानाज उन्हें पिद्द्यार्थियों का जीवन नस्ट यह ऐसा सिच्छक मिना है हमें सब्सक्राइब पार्षाला से पिल्कुल एक पीछे से निकल या लिए अगर लक्षमन ने लख से दांद कांगी पढ़ी होती है ब्रहज अनुमाद चंद्रका पढ़ी होती है तो साइद यह एद कहता कि रे अनुशित है क्योंकि रे हे भो यह सम्दोधनातम कप्प्प्प भो अपने के बड़े के लिए प्रयोग किया जाता है है अपने बराबर वाले के लिए प्रयोग किया जाता है और अपने छोटे से छोटे के लिए प्रयोग किया जाता है और तुम हमाएं पिता जी ठोड़ी है भगवान संकर तक को प्रयोग किया गया हिंदी संसित सब्सक अब लगष्चमन कई नहें दुरवासा साधू है नहीं साधू की साधू कैटने किसे हैं लाल कपड़े का नाम साधू थोड़िये पीले कपड़े का नाम साधू थोड़िये चन्दन लगाने का नाम साधू ठोड़ी है शाधू एक प्रक्टी है यच्छमने ने कहा साधू चरीत सुब चर्च कपासू साधू का जो चर्च होता है कपास के समानू होता है मगर मैं ने एक परिभाता पड़ी कि परका रेत साधेत साधू её जो दूसरे के कार को साधूय दूसरे के कार को पूला करे तो उसका नामा रभू ऑदोरवासर के महार्त भ्रकुरे संसार के कार को पादा जिस सदें संसार में मंत्रा हुई कि इत्राइं लोग में सबसे स्रेश्ट कवन है सबसे सहन सील कवन है तो कोई आगे नहीं आया बाबा भर्व आगे आए कहा कि ये निद्ध खोज करके मैं दूंगा भले मैं अपयस का पात्र बन जाओं भगवान रम्मा के बात में गए पुरोद आगे भगवान शंकर के पात में गए भोले नाथ तो क्रोद आ गया और जब भगवान नारायन के पात में पहुचे तो च्छापिक पे जाके लातमारी भगवान ने चन पकड़ लिये कहा महराज कहीं छोड़तों नहीं आई वोले बस हमें निद्धी लगी है आपने बड़ा सहिंसील कोई नहीं दुरवासा को दुरवाता जैसे संत अ Penthouse कि जब कोईकार करते हैं तो वह कि रहाद बन जाता है अहम भगता प्राधीनों हां सुतं क्रीव दिच्यों यह परिभाता प्रयक्षित नहीं कुलू दुरवासा अच्छा भगवान के ह मामदारी सी पताना की दुरवाथमा को लाया क्या गया था है दुरवाथमा को खेर खिलाई घिए घिनепाई एक और दुरवाथमा अपने हाथ सेखारणे लेगे श्टेसेख्ट रखेए बहन ऐसे लिए हुए और हमारे पाफ भूले नहीं नहीं आतर हैं अब जो भोजन हमें और आपनों संतार को मिलता है वे तीन लिग्वे देखा जाता है हाँ रेखते हैं ठन्दाएं की घरम खाने लाइक है की नज्यनी नाच का शूंब कि ये दुरगे न तो रही वह जिब्या सूंब देखती है तो दुरवासाने का ठीक है आप कहते हैं तो अब हम इसी से खाएंगे चानी वाले पात पर से वह होता नहीं जिससे खाया जाता है हम रिश्वों के पास तो रहता नहीं तो उन्हों का कि याओ हम आते हैं अब पात तो बताएगा नहीं ये जरम आएंकि ठन नहीं और खीर पिलकुन जलती हो थी और दुरवासाने चैसे हैं चम्मच को नहीं दारा तो हां चम्मच पात्र वहीं उसको सब लोग समझने हैं से हमने कह दिया चम्मच नहीं नहीं बहुत से लोग इसे हैं यह पात्र कहीवे तो कहो कहीदें यह पात्र माने को कितने पात्र आएंगे हाँ कहो पात्र कहीदें तो कहा हुआ नंबरदार समझ जाये महाँ बात तो जैसे ही घीर खाई जिब्याप में रखी जीवे फूक गए जैसे तैसे गले में पहुशी गर फूक गा मूले चम्मट फूका मूले जाए भाड़े में सब बता अच्छा एक बात बताओ किशी प्यक्ति को गरम गरम घीर खबा दे हूँ उखेर गर फूक जाए तो वह तुम्हें सोहाजी दी वो तुम्हें प्रसंद होगा उन्होंने कहां मैं स्राप देता हूँ तो परमात्माने वहाँ इसा नहीं तो कहाई शरीर में लगाओ मगर जुर्वासाजे से संतन होते तो क्या परमात्मा का स्वीर बजिर का होपा था है अब कई रहे हैं है इजो इजो अपराध भरत भगत का करई और रामा नोसर पावक सो जराई ही हम रामे को नहीं जामते हैं हम रामे को नहीं जामते हैं ये राम काओं एक राम दसरत कर देता ओ एक राम घट घट में लेता एक राम सब जगत पसारा ओ एक राम है है दल्मारा तो किस राम की बात कर लेते हैं बेटे जब तक मैं जानूँगा नहीं जब तक मैं मानूँगा नहीं क्योंकि सुत्र है कि जाने बिलों ना हो ये परवीती और बिना अरमीत हो ये नहीं प्रीजती और प्रीजत बिना नहीं भगाती द्राई तो जब तक मैं जानूँगा नहीं तब तक मैं मानूँगा चेलिए पर यहां सुनाते हो कथा एक से जोड़ते हो कह रहते लक्षमण अगर पाट साला गया होता तो यह न कहता कि रे बहुत खराब क्या है रे हे भो क्या है यह संबोधन सूचक अब्ड़ बोले अपने से बराबर बारे के लिए यह अपने से बड़े के लिए यह और रे बोले अपने से छोटों के लिए रे संबोधन सूचक अब्ड़ आप ने पढ़ा है यह यह गरंत सब पढ़े जो आपने पता है हां मैं लगता कि दर्शन तक नहीं किये हो हट कहीं से सुन लिया जहां यह लिखा है इसमें रे संबोधन सूचक अब्ड़ अपने लिखा होगा संबोधन सूचक अबैद अब फिल लिखा होगा क्या लिखा होगा आगे लिखाऊगा त्रिस्कार भाव सूचक अब्वै क्या लिखाऊगा त्रिस्कार भाव सूचक अब समझे जो कि पाट साला के पीछे से निकल गया है तब इतनी पढ़ाई तुम्हें परिजान किये कि पिर्शकार भाव सूचक अब गया खराब थोड़ा है बढ़िया है ठीक है विगण अच्छे लख्षमन बढ़ियां बोला है जाओ आए बढ़ियां सुनता थे लुग आओ आपने का कि लक्षमन की दृष्ट मेरे खराब है हमारी दृष्ट में ब्याकरन की दृष्टी से और ब्याकरणा ओड़र रे खराब थोड़ा रे तो बहुत अच्छा है अब यहां लोग सुनेंगे बच्चे बी बड़ों से ही लोग सीखते हैं अब प्रस्राम जी बता रहे हैं कि रे बहुत अच्छा इस अब अब यह करना है इसऑ के लोग सुन रहे हो परहिंगे ताओ आतए तंवी वकोसह संब fly ऐंखर मcza रहे और यह करना है फिर स्वागत होगा तो परस्राम को भूढ़ेंगे तो बड़े यहां ब्याकरन पढ़ा गए का है संत्यानास कि यह रहे बहुत अच्छा है इसी तो सिच्छे हैं इनके पास यह पढ़ाई लिखाई है वो ब्याकरन ब्याकरन के सूत्र देखते हैं आज यह आप हैं श्रीप् कि महामंत्री है संचालक बीये हैं वो भार्गोंजी के चलों मेर्ट किस्पत्त मत्राय और से लखन लाल जी चलों में सवर्पित हैं स्वक्तित हैं कोड़कोड सधनवाद है पर दोत्साध हैं तो यह संभूधन सूचे अब्याब्याल जगत में कब कहाक प्रियोग करना है यह आपने फिर से जो है वो सादू को लेकर सादू देखिए ब्रगो Grade ने परिक्षा ली तो कोई परिक्षा लेता है तो क्या उसको शादू कहते हैं वो सब दूसरा हो जाए हमारी लडाई साथ अगर किसी ने परिक्षा ली तो परिक्षा लेने वाले को क्या कहते हैं वो परिवासा हुआ लगेगी वो समक्त दूसरा प्री होगी है यह थोड़ा की परिक्षा लेक्षा किसी ने परिक्षा लेक्षा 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 लेक्ष जो इतलो यहां आई हलो पचास पुस्मुद्राएं बगवान लेश्वान के चरणों में सम्रबित हमारे इंदल यादो जी जो हमारे फिजिक्स के टीचर हैं और सो रुपए आरके आदो जी पचास पचास पुस्मुद्राएं समरबित परश्वराम और लच्मण जी किसमें पपू भदवरिया जी पचास पचास पुस्मुद्राएं भगवान लच्मण और परश्वराम के चलों में समरबित और बलराम यादो जी पचास-पचास पस्वुद्राएं लच्मान और परश्वराम जी की चरणों में समर्फित किये आरके यादो जी मैध के टीचर है कोचिंग संचालक है घाटम प्रो में बहुत अच्छा है इनका उन्होंने भगवान लच्मान और परश्वराम जी की चरणों में पचास-पचास पस्वुद्राएं समर्फित किये मैं आदर्स राम लीला कमेटिक तरफ से बहुत-बहुत भार्दी आपका बदाई और प्रधान जी बैदेई सर्मिस्रा जी पचास-पचास पस्वुद्राएं और अनिल यादो जी पचास रुपे लश्मन जी की चरणों में पचास रुपे परश्वराम जी की चरणों में समर्फित पचास-पचास रुपे हमारे मोनु सहिनी जी मोनु जी पचास-पचास मुद्धनाय चरणों में सब्रपित की है कोट-कोट सादवाद चलिए भरत तो सादु सत्परियात्रा की थी फिर मैं कह रहा हूं कि सादु ब्रत्ती सादु सभाव सादु आचरन सादु चरित निरस विशद गुणमेफल जासु जो सही दुख परचित धुरावा जो दुख सहन करते हैं किसी को दुख नहीं देते हैं कि हैं कि और लिए भुर्दो टरूर सम शंते क्रपाला क्या करती है यह परहित्द निद्श हामिप利 भीपत्व हुए कि सेंद करते हैं यह साद्रु संतों के ला बॉसा घर्रमाश्या की परिभासा दी है वहां अंच्रियों और लिंप्र परिभासा तो परिभासा थो ह期 आप उदाहरण दे रहे हों सब ठीक है लेकिन उपरिभासा दूसरी दिशा की और जा रही है दूसरे दर्शन दे रही है अब आपने दुर्वासा की कथा पूरिया और जोड़ करके बता दी है क्या बता रहे थे तो दुर्वासा को खीर का पसंद है खीर खीर खा रहे थे और का एसे खा रहे थे एक नया पात आपने बताया है ओ चलिए अब खीर गरम थी अब यह भोजन अगर सामने रखा हो तो गरम है कि ठंडा है इस दिन्मेदारी घरवारे की है कि तुम्हारी किसकी है अब जब इतने बहुत नहीं है कि खीर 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 जानते हो कहां से बना है कि खीर शीर शब्द से खीर बना है चीर और देखिए चीर उससे बन गई खीर तो अब आपको तो वहीं वहीं से दिखाई देता है है न देखो कि गरम है कि ठंडा है कि खाने योग भेकी नहीं है कितनी जल्दी जो है वहीं तो कहा था कि इसके लिए सब आप लोग आगे रहते हो चलिए खैर यह तो आस्परियास आपने जिस धर्दी से ही आपने का मैं रामे कुने जानता हूं कौंड राम कैसा राम तो उ कि इस तरह से आपने अलग अलग करके दर्शन दिए एक यह है कि कौंड राम हम जानते हैं नहीं अच्या एक राम दसरत कर बेटा एक राम घट घट और जो घट घट में ब्रम्हाइब्याप्त है वो कैसा है तो कहा बिन पग चले सुने बिन काना कर बिन करम करे भिधी तन बिन परसन यन बिन देखा गहाई घ्राड बिन भास इसे खाग है असभातिय लोकिक करनी महिमा जास जाय नहीं बरनी फिर कहा जिमें बगा मही बेद बुधर जिसका गान बेद करते हैं बुद्ध करते हैं जाही धरे जिसका ध्यान मुनी लोग करते हैं तो बेद जिसका गान करते हैं और अलग आपके अमसाद है मुनी जिसका ध्यान करते हैं का वह अलग ना मुनि जिसका ध्यान करते हैं रवन्तियों योगियों के हर्दे में जो रमन करता है बेद जिसका गान करते हैं बुल जिसका गान करते हैं मुनियों के हर्दे में जो रमता है वो भिन भिन नहीं अलग अलग नहीं है जिम इमगा वही देद बुधव जाही धरे मुनिध्यान स्वई दसरत सुत भंगन नहीं तकोशल पती भगवाद अलग नहीं है वह वही आपने का कि वह अलग वह अलग वह अलग वह अलग इसा भिन भिन चलो कि अपने का कि जब तक हम जाने गे नहीं तब तक हम माने गे नहीं जब तक हम जाने गे नहीं तब तक हम माने गे नहीं एक बात आपने और थोड़ी जोड़ी की बोले मंगल हमारे हां है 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 मोदक पुरी है मुद्ध मंगल यह कौना है गनेश हैं अच्छा है और हमने कहा था कि कुसर और मंगल यहीं से हैं तो यह हैं मुद्ध मंगल दाता मंगल के देने वारी पर इनको प्राप्त कहां से होता है जे जे जो सिद्धीन को मिली है यह प्राप्त है ग्रेशी को उसके मूल में कौन है तो मंगल देखिए बाल कांड में जहां पहला सोर उठा निखा गया ब्याज बंदना करते हैं आप मंगल तो पहला सोर उठा कौन पढ़ते हैं आप पहला सोर उठा जब सुरू करते हो बंद यही जे सुमरत सिध होई गननायक करीबर बदन तो यह क्या गनेशी की बंदना है और थोड़ी ध्यान देव तो देखो नया पाउ निकल करके आएगा जे सुमरत सिध होई गननायक करीबर बदन गननायक करीबर बदन सिध हो जाते हैं किसम का इसमर्ण करने से जे सुमिरत सिद्ध हो अर्थाद राम जी का इसमर्ण करने से सिद्ध हो जाते हैं गण नायक करीबर बदन जो गणों के नायक है करीबर बदन है अर्थाद गनेश जी भी जिनका एके नाम का इसमर्ण करने से सिद्धी को प्राफ्थ हो जाते हैं वो राम नाम है और कोई दूसरा नाम नहीं है, मूल यहीं से हैं, आप याक्त्रा जाहें इतनी करिया हूँ, पर जो मूल है, बुझे हैं, चलो, आपने का जब तक हम जानेगे नहीं, तब तक हम मानेगे, अरधाली आपने क्या पढ़ी थी, हम भूल गए, कहा है, कहा बढ़ा हो यहें, परतीती, अपने परतीते, हो यहें नहीं, प्रीती, प्रीते बिना नहीं भगती, दढ़ाई, ओ जिम खगे से जलके, जिकनादी आपने का पहले जानना, जाने बिन नब, होई, परतीती, परतीती मन विश्वास, बिना जानकारी की विश्वास, नहीं होता है, और बिन परतीत होई नहीं, प्रीती, बिना विश्वास के प्रीती, नहीं होता है, तो आपके अंसार, पहले क्या है, जानना, ना, पहले जान झा जानना नहीं है इसके पहले ऑउर कुछ ना जानना बाद में उसके पहले और किसी की ऊपर करद दहुरें नहीं पढ़ाओ रिके मूल को छोड़ दें तो मूल को छोड़ों के फसाव नहीं हो जाएगा जास्त्र की चर्षा हो रही है तो सास्त्र में जहां से विशे का उद्गम हो रहा है उसको छोड़ देंगे इसे की उपर धाली लिखी हुई है आपके जहां की पड़ी है जाने बिन जानना बाद में है उसके पहले है क्या है बोले रामे क्रिपा बिन सुने खागे राहाई ओ जानी न जाये रामे प्रभू अब है वो तुम्हारी वाली चोपाई पहले राम की कर्पा फिर जानना फिर विस्वास फिर प्रीत फिर भक्ति सुदर तो राम कर्पा को किनारे धरे हो जानकारी यात्रा च्रांग लगा है बिना राम की कर्पा के जानकारी संभव नहीं हो सकती है इसलिए पहले उस मुल्क को लेकर करके यात्रा करिए तो सारी के संभव हो सकते हम नहीं राम की तरपा हो या उताए नहीं है और देखो हम जानेंगे हमारे पास साधान है ब्याश कई से बढ़ गाँ धान से अब दूसरा कोई होए तो चैच चेगे रहे तो ब्राम्नों के उपर बड़ा आच्छेप वोले आप लोग इसमें तो मागे रहे लाला इदेखो इसमें ही आगे नहीं नहीं यह पता रहे हैं बाएं हाथ से दाएं हाथ पर सुनिये आपके जबरान का जी ना बेटे जन्म से लेकर प्लग गया तक लगते गंगा घाट तक कहीं पर वहीं पर हो गया कहां हो हमाई बीना कोई काम होने वाला है जाहिए जाहिए लच्छमन ने जो मूल पुरसंग है कि मैंने जानकाई यह पिज़ा रख्थी तो लच्छमन ने कहा आई से थोड़ी जान पाऊँगे जब तक उसकी करपा नहीं होगी तब तक जाने नहीं पाऊँगे हों कहीं जहरान की करपा हो है और चाहिए नहों हो है हम जाने कैसे हमारे पास साधान है क्या साधान है यह बताओ इसो जान जाब सत्संग प्रभावू और लोग नौबेग ना आन उपावू को जाना डा सकता है एक साधान सत्संग इसके रावा कोई दूश्रा उपाई नहीं है बेग बेद केसे हैं इसके रावा कोई दूश्रा उपाई प्रिक्र्मा laying on जिंन में गुंके आना होई पड़ेगा कि क्यों बढ़ करता जानकारी कि बिना राम की करपा के जानकारी नहीं हो सकती है उसके लिए मैंने परमाणपरस्तुत किया तो आपने जिस सैखी में प्रारम किया था कि राम की करपा हो और ये अच्छा लगा आपकी शैलिग है ऑओ तो खो Кजा है किया son बड़ा दर लगता है आपसे राम की कर्पा हो जाए नहीं हम उसको वोले मेरे पास साधन है ना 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 दुनिया के साधन से काम बनने बादा नहीं है यहाँ गुन साधन ते नहीं हो जी फिर बने तुम्हेरी कर्पा दिना राम के कर्पा के कुछ होने बना जा जाए साधन दिनिया के संसाधन में लगे रवे साधन से नहीं मिले यहाँ गुन साधन ते नहीं हो जी पूछा गया फिर बोले तुम्हेरी कर्पा पावे कोई कोजी है हलो इसी बीच हमारे कि पचास उर्पे सीवकरन सचान जी कि दोनों लोगों को फुस्मत्राइब भेट किये और सिरी कांक तिवारी जी हमारे मौशा साव जी उन्होंने पचास पचास समुत्राइब सप्रेम भेट की है अब मैंने कहा था बिना राम की कर्पा के जानकारी संबों नहीं हो सकती है तो आप लगा कि नई राम की कर्पा की जरूरते नहीं है मतलर राम किर्भा इसली पर एक्छा है आपके , पे अज़ार ख़छा है ? मतलर राम किर्भा की ज़्रूरत हैaría ? हम उसको जान लेंगे , कैसे जान लेंगे तब्यास दिसी ? कैसेजन ने काथ जान लेंगे , हमार साधन say . क्या जानौ ? कैसे जानौ ? सत्संग सोचानव सत्संग प्रफावू अलोक अभुवेद नंगे राम की करपा की जरूत नहीं है हम माने लेते कि आप सत्संग से जान लेंगे पर ये सत्संग मिलता कैसे आई से मिल जाता है का आप सत्संग से जानेगी हमें सुईकार है पर सत्संग मिलेगा कैसे तो कहां बिनो सत्संग बिबेके न हो जी लेकिन आगे यात्रा कर याओ लेकिन मूल में वही रहे हम मानने रहती कि सत्संग से जानों पर मिलेगा सत्संग कैसे बिनो सत्संग बिबेके न हो जी पर राम किर्पा बिन सुलबहुना तो जानकारी के लिए राम किर्पा की आव सकता है तो जो सत्संग करने के लिए चले हो सत्संग के लिए और भी राम कुरपा की आया वसक्ता है बिना राम की कुरपा की संसार का कोई खेल बनने वाला जबर्दस्त्ति नई बनने वाला आनम के बस श्टि कंल क्रपा कहीं नहीं कि मिलेगा तो वैसे मैं मिलेगा कैंज जब तक निकीर पार यह होगी वेकर दहली पढều इपनों सब्संगर बीवेद नहों जी और आपापनों सुला मैंने सोई मैं के रहाओं राम कुछरपा होए और चाहना होए की मिलेगा कैसी पुल्या फूल्या मिलाई नसला हो सबसंगत्den सश्थनि देंगे मुल्या विपनपनों के बिना संत नहीं मिलते हो जब तक शंत कहा लुद्दी आ गए कि बुले जब तक संत नहीं मिलेंगी तब तक सत्संग कैसे होगा जब तक संत नहीं मिलेंगे तब तक सत्संग कैसे मिलेंगा अच्छा ये संतों मिलेंगे ऐसे मिल जाएंगे का इस संत मिल जाएं तो समझे लो कि होई गई किरपा होगा बिना राम की किरपा की संत नहीं मिलते हैं प्रमाण में आपको दूँ संते पिसुथे संते पिसुथे मिले परते ही के ही बुले राम कृपा कर चितवाई और जिस पर राम की कर्पा की दर्श्टी हो जाती है उसको संत मिल जाते हैं तो अब अब जब तक संत नहीं मिलेंगे तो संतों मिलेंगे तो को बिना याँकी किर्पा के मिल जाएंगे क्या अब आपने का कि पुन्ये में देऊं न जाएंगे क्या यह कि यह अपने सब जोड़ा पन्न पुझ अपन अपने मैं पुन्स पर आपको बताई दे रहा हूं अपन्न पुझ इ यह एक बहुंव बैठे थे तो एक दर्शन आया क्या का कहा इनसा में पुन्ये जग थोरे यह हम समों पुन्ये जग थोरे आपका संद है न पुन्य जग थो यह पुन्य पुन्य बाले संसार में थोरे बहुत कम लोग हैं और यह कौन है पुन्य पुन्य जग थोरे अब थोरे लोग कौन है बुले जिनाही रामु जाना जाना है करीमों जिन्हें राम जी समझें कि मेरे उनसे पुन्य पुझवारा कम बढ़ा हो सकता है और देखें बहुत सुधी लोग बैठे हैं देवता है उपर से कही रहे थे एक को राम चर्ण धोने का सवभाग प्राप्त हो गया तो देवता उपर से कही रहे थे कि यही सम्मुन् इसके समान पुन्पुन्ज वाला कोई दुनिया में दूसरा वेक्ती नहीं है तो यह जानकारी रामकरपा सत्संग रामकरपा संत मिलना रामकरपा पुन्पुन्ज यह नहीं के कुछ बना ठून के चाहिए इतने साधन लाए पर वहोगा होगी से अच्छा चलो छोड़े इ यूगा करें ऊपर है अब तो इसने फांसने का पूरा पूरा प्रयास किया है कि अगर एक पुन्द की बात होती तो मैं करें ताओ चर्व में लो तो अगर के पुन्द मिल जाएगा कि पुन्द येक जगमों नहीं तूजा हो मना अक्रम बाचान भी प्रपद पूरुजा एक पुन्द की बात होती तो मैं करें दिताओ च्छाओं मैं लोता हुआ करके अब ये फुन्द का जुन कहा मिलेगा है मिले ले मिले ले एक इस्थानी नहां मिले गा मैं बता रहा हूँ कि चित्र कूात के पी हगमरगआरी बेल प्टफद लागदी फुन्न पुन्ज पुन्ज पुन्ध जब धन आता कहई देव दिन रात पुन्नों का मिलेगा तो उत्तर मिला चित्र कूट मिलेगा चलोला चित्र कूट की स्यारी करोर अब यह आपके अमने का आपके अमसार कुन पुन्जी कहा मिलेंगे तो बोले मिलेंगे वैसे किया कई बार लगती जब सोचता है तो जब चंतन होता है तो सोचनी के मुद्रम में अपने कुछ तो चंतन है नहीं है अगुद आई जुच इंतन आपके पास आया उसमें आपने का की करेंगे पुनपुन्जी का मिलेंगे तो अपना अपने था चित्रकूट के भिहाग इम्रिकी बेल पीत पत्रन जाए पुन्न पुन्य सबधन अस कहाए देव दिनों कहां मिलेंगे पुन्न पुन्न चित्रकूट मिलेंगे अच्छा इस दोहें पूं जड़ा आत्म साथ करो इस दोहें पर चित्रकूट के भीहग मरिग मैं बेल बीतप त्रन तिनका ऑडरी चित्रकूट के पक्षी मरगां दे बरक्ष को कह हैеру कं NOW's कहा है कही रहा है क्उने मूल में आपने देखा dat कि इन पर कर फ्रभा रगा हुआ इसलिए कि चित्र कूट के पक्षियों को म्र्गों को बृक्ष जों को तिन्कों को राम जी की निकट्टा प्राप्त होगा है इस लिव पुर्नपुन्जे वाड़े के हमारे बीमल सचान प्रदान जी गुपालपूर स्पचाट यह आप हैं श्रीमाल बीमल प्रदान जी आपकी और से क्यावन पत्र मुद्राएं भारगो जी की चण़ों में और क्यावन पत्र मुद्राएं लखनलाजी के चण़ों सुम्धृत है बहुत-बहुत साधिवाद, खोड़-खोड़ साधिनवाद, तो ये जो पुन्न पुन्ज है, वो महीं से है, उनका कि चित्रकूट के पक्षी मिर्गों को, राम जी की मिकट्टा, अच्छा चलो, आपके अन्सार चित्रकूट में मिलेंगे, अब माने लेव कोने पुन्ट न जा सकता हो, तो बोले मरीगा, अजब मरीगा, और लएके मरीगा बाले का चलो साथ है, तो काथ साथ हैंगा, भैया जो अन्मरीगा, तो मरने वाले बैक्ति कुछ बले करके चलते हैं, काथ भैशलत हो, राम नाम अब बताओ, यहूरा मेराम सत्तरकूट, बिनरा बना कुछ का, अगर मरोगा, अब देखो जरांशन, मरी गया, तो साथ हैंगा, अच्छ दूस लिए, मैं मिलेंगे, फवतिक शुरूप, एक होता है तात्तिक शुरूप, चित्रकूट का भवतिक शुरूप आपने बताया, और शोत्तिक शुरूप मैं बताय दे रहा हूँ तक तकोट अगर आप गए होंगे, तो वहां कोई शरिता बैएती है। ठीक, ठीक, मंंंंंदकनी, और तात्तिक स्रूपने मंंंंधंच क्या है। राम कथा, मंंंं, और नुम्यी रामदी की कथा ही तो मंदाकनी है बिना राम के परिक्रमा लगाया हो अगर कुछ बन जाये तो मैं बता नहीं राम कथा मंदाकनी और चित्र कूट चित्र कूट चित्र चारू निर्मल चित्र कूट है तो ग्रीयत है बिना बातर नार जाये बिना इन के कुछ हूं बनने वाला बनने वाला है जबरजस्ति नहीं बनने वाला है है जम बनां के मानें नहीं हो कहां तो लक्षमण के द्वारा एक बात पर गई इंबर गया तो क्या गया अच्छा है तभी बोला जाता है अचा चलो कोई मर गया तो उसको लेके जा रहे हो बोले रहे हो राम नाम सब्त है और माने लो किसी की बेटे की भावनें पढ़ रही है अवहां पहुंचाओ कहले लेको राम नाम सब्त है राम नाम सब्त है किसी के अगरे प्रवेत हुई रहा है अवहां पहुंचो बोले राम नाम सब्त है तो बिटिया वाले लड़का वाली और जित्ते बेवहारी सब एक तरत जुड़ जींगे किया बताना अल्लेक्षमल ने कहा इजाब का मलना कदी और चितन पूत चितन चारू रभवी ने हार चितन कूट की महिमे कोई आ जिसे है क्या चितन कूट की महिमे कोई अभीत इत आए चितन कूट की महिमानाद काल से और जिनका तुम धंदा लिये घंदा उच्छा रहे हमारा वो भी जब चित्रकूट में पहुंसता है तो उसको भी महिमा चित्रकूट की सुनाई जाची है कि चित्रकूट महिमा मिला कई महा बुली जाई वाए जया वाए बारव श्रीयक का हिद्द नोगाई तो महिमा किसको सुनाई गए उनको सुनाई गए जो चुट की महिमा आज से थोड़ी है ना बहुत पज़्डे से है चलो और तो छोड़ो बोले राम नाम बहुत बढ़िया है तो मैंले कोई मर गया तो राम नाम सत्थ है कहते चले मानले किसी का बिवाए हूई रहा हूँ नहीं कि रखका बालेबित ऑब दिवाहें दिखाई दे रहूगां और और इसकी हलावा कुछ ने भिकाई दे रहा है विवाए हुई रहा है तो वहां राम नीमम में लिया या सकता है वहां फिर्स Sum बाल看看 लिखा और उसमें दोहा कगौहार है कि शीतारा में भिवाहर जे सप्रेम का वही सुनहीं तो सिनक तिनका सदा उच्छा जब भिवाय इत्यादी होते हैं तो क्या राम नाम का गय नहीं होता क्या मागली गीत नहीं गय जाते हैं काई जानो का गॉ गहोना मंडप के नीचे तो समझोुगी और करको कि हमने वहीं मैंने का था कि राम नाम तो सासवत थो कोई यह बर दन से पर होता हुई है इसलिए का सिता राम विभा शब्द दूसरा है जे सप्रेम गावई और सुनहीं किनका सडा उच्छा है जितने मंगलिक कार होते हों में सब गाई जाए सुने जाते हैं अब आपने फिर एक बात रखी बोले वह चित्रकूट की महिमा को याज से थोड़ा ह जिनका की चर्चा हम कर रहे हैं बोले उनसे भी चित्रकूट की महिमा सुनाई गई थी और दोहा एक बढ़ा आपने क्या था जाए जित्रकूट महिमा या मित्व कही महामुनिकाए आयनहा ये नहाए कहां सरीत बर्म सिय सहित दोह है महिमा सुनाई गई चित्रकूट कि इन से बोले जिनकी तुम बात पर नहीं सुना रहे तो आपने फिरम ने का कि देखो मतलब बतलब का जहां इनकी महिमा है वो चांड दिया और जहां से वो महिमा है वो सुरू कर दिया काई कौन रामेड हमें मादू में जा जा जाओं वो महिमा सुना रही थे पहले क्या सुना रही थे गुले चके पेखने तुम देखन हारे विदी हरे संभुन चावन यहारे ते उन जाने मरम तुम्हारा और तुम ही को जान निहारा महिमा सुना रहा थे चलो इसको छोड़ो चित्रकूट महिमा अमित कहीं महा मुलगाए आए नहाए कहा नहाया सरीता मंदाकनी पंडी जैसे सरीता में नहाया अद्बुच चमतकार हो गया और जब रामदी नहाया अद्बुच खेल हो गया जैसे रामदी ने मंदाकनी में अवगाहन किया इसरान किया तो एक अर्भुद्च मतकार हो गया आए नहाए जैसे नहाए तो क्या हुआ सुरसारी सुरसारी माने गंगा सरसाई सरस्वती दिनकरकन्याम यमुना मेकलसुता नर्मदा हमने एक महत्मा से अभी पूंचा था जैसे आपने रेवा पूंचा था रेवा भी नर्मदा है और मेकलसुता यह भी नर्मदा है मेकल परवत की पुत्री होने के कारण नर्बदा का एक नम है मेकल सुता जैसे सूर की पुत्री होने के कारण जमनाची को सूरतनिया कहा जाता है सूरतनिया सूर की बेटी ऐसे मेकल सुता मेकल परवत की पुत्री नर्बदा अभी हमने एक मात्मा से पूंचा कि मेकल सुता मना बोले सरी हूँ हम को लाओ पई करमा करें तुछा मेकल सुता गुदावरी धन्या जैसे राम जी निस्तिनान किया मनदाकिन में तो घंगा यमना सरसुती नर्बदा गुदावरी सबसर सरमानि सरमानि तालाब सबसर सब सिंधु सागर नदी नद नाना यह सब कठ्था हुए गंगा जमना सरसुती गुदावरी हैं मेकल सुता साभ समद्र साभ कठ्था हुए और जैसे राम जी ने मनदाकिनी में सनानकिया तो मन्दा की नी कर प्रही बखाना मन्दा अहो भाग मन्दा की नी तेरा राम जी ने सनान करें तो सब धन निनाय आगे कुछ होने बाला है क्या चला विनाय बाला बिकुलो होएगा भाई लक्षमण ने बड़े अच्छे धंचे बात रखी लक्षमण की एक बात आई कि हमने अभी एक महातमा से पुछा कि मेकल सुदामाने क्या होता है तो वह कह राता सर्यू अभी तच्छन की बात है एक राक्यमार से मैंने पुछा कि धनुठ किस महीने में चूटा था तो भूह उसने का जूड में तो हमने का हिसमे कुछाए तो बोले हां लिखा है का छतलाब जून धन तोरे तो हम का जय हो जाए तो क्या हो क्या हो क्या हो कि यह कब तूटा था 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 कि कातिक पूर्लीमा ठीक दिवाह पंचमी मनाई जाती है इसलिए जब वो रुकी है बरात रुकी है माराच जी का अध्या के क्संत थे तो उनकी किठी तालिका थी नहें किस समय कांसा कार किया गया किस्षा किसी किष्व में यह वत्लः आगया है कि बारात धंते 104 के दिनाए था बसनत पंचमी के बादे बैस दिन तक रुखी थी नजाने किते दिन तक तहीं चुला खाया सब लोगों नहीं है लाटकुमार लच्छमन के दुबारा बड़े पढ़ यहां देंके भाई आनम्ला देखिये आनम्लान भुथ तब आती है जब सामने से कोई बात आती है जरूरी नहीं कि हमारी बात भीज है सोला बैठी जाये थीरे यह जुड़ती हुआ है साथ लच्छमन ने लच्छमन लें कहा था कि कोई मर जाता है तर्लोग ले जाते हैं अब कैसे राम नाम सुशत है ठीक है नहीं तो हम ने का हर जग्य। यह राम नाम सथ नहीं मूला जाए अब बिवाह में राम नाम और अगर किसी किम्मत तो हुजाए और हुं तुम्हारे रामा गामाई लागो तो अंतर नाम लिया जाएगा मगर अलग प्रकार मेरी बात लिया थी अब लक्षमण ने बड़े बड़ी हां नहीं ते कहा कि जैसे इसला निदिया तो नदियों ने जैजेकार कर दी अब मिनद्व दूणे दूणे करो बड़ी बड़ी चर्चा ने करो दूणे दूणे करी थाओर नहीं नहीं लां त्षा और उसी महत्मा से पूछ रहे हैं का पूछ जिसने महिमा सुनाई तो यह बताव मा रहा है तो आत्मा ने कहा कि यह बात मुनिवर भवल देखाए एक दात मुनिवर भवल देखाए फोले राम सपेम मन भाए तो फिर क्या कहा कि चित्र कूत दिरी अरे हां करा हुदि वासू ओ चहां कुहार सब भात शुपासू हो सैल स्वावल कानल जारू हो पहले के हरी अरूपियंग भी हारू है कह जो नदी कि जैजेकार अरे भाई नदी पहले से धंग है कि नदी पुनीत पुनीत माने पवित्रा पुरान बखादी पुरानों ने कहा गया कि अत्रप्रियाद रिजय तपवल आदी अगर वो आई यह है तो अन्सुजाची के द्वारा लाई यह है और पुनीत है पवित्र है पावन है धन है धन है बड़ी बड़ी बातें करीश है कई रहे थे कि जिनकी बात मुं कर रहे हो द्वोड़े द्वोड़े कांट नहीं मिल रहा तो वहीं इसे पूछ रहते क्ते जैसे आप पता रहे वह जिस समय उन्हों ने पुंछा कि महरा आप बताओ ये बड़पन दिया था म स्थामा को कहा रहे तो कहां रहे को स्थान बताओ अईसे सकार और कि के रहे है acceptable का रहें कि जिसमें पुछा कि कहा रहे तो जो महत्मा जी ने उत्तर दिया था तो बताओ कि क्या कहा था उन्हों ने तो महत्मा ने जो उत्तर दिया था वो बताओ जिससे में पूछा कहा रहे तो महत्मा ने उत्तर दिया मुही से कहाओं मुही से कहाओं कि रहाओं कहाओं आप हमसे पूछ रहे हो कहाँ रहे है अमें पूछत सब्चाओं हमें बताने में बड़ा संकोच हो रहा है कहा है आप कहा नहीं रहते हो तो बता दे कि वहां रहे हैं को रहा हूं का हुआ मैं छद सक उचाँ और जहाँ नहों ंथ मैं तुम हम विह दिखाव अब जहां नहों आप बता देओ वह रहां पुसम्जे के रहते हैं उन्हें कुछ स्थान बताए थे बंडी जी चैतन देखो दरह कुछ स्थान बताए थे कहां रहे हैं काम कोह बद्ध मान न मोहा लोभ न छोभ न राग न द्रोहा जिनके कपट धम्भ नहीं माया सब के प्रिय सब के हिंदकारी दुख सुक शरिस प्रसंचा गारी कहाई सत्य प्रिय बचन पिचारी जागत सोवत सरन तुम्हारी तुम्हीं छाण गती दूसर नाही तो राम बसा हुं तिनके मनु इस्थान बताये द्र नहीं धोड़ियंगं पताये वहां रहें अभां में कहा था कि आप उस इस्थान पर रहें वह ताया कि छित्रकूट केडर निवासूं जहां तुम्हारी सब भाव कीश्वाय का सब अन्यची कुछ ओर इस्धान तो इस आन्येव वहां रहे हैं और राम देवे गवरो घरी बरावू राम देवे गवरो घरी बरावू परवद को बढ़ाई देव तो इसका मत्तब है कि राम दी के तहुचने और रहने से उस परवद को बड़पन ब्राप्त होना थे ना के तुछ दुनिया में होने बाता है कि राज्मार लक्षमर मैं फिर कहीं राओं कि दूने दूने कहीं थाऊने मिला थे नदीवे शनान किय हुआ हुआ है जिनकी आप चप्चा कर रहे हो स्वेप कही रहा है इसको बार काई है लगन भले था तू अपकराओं के कौँ अब था रे था तू अब गातू है है लगन भल गातू और जिस तूमें राम दिन इसनान किया और गात देखा तो रगोबर कहो लखन भल गातू राम जी ने क्या का वल गातू जहां प्रान इसके पहले उस घाट का नाम तक नहीं का ये वच्त कोई नाम नहीं था को इनाम नहीं था जैसे राम जी ने सनान किया ऑ 99 अंसी दिंस निस गात कर नम सब्सक्राइग रां पून को जा तुमोड़ गाêuे नहीं तुम प्रोहास नहीं मिल रहा था ये घुआ नहीं मिल रहा तो कहा ट्रव करां चब्यूंत क्या सब्सक्राइब प्रयोग आचा है करो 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 तो लखन दीक पर उतर करारा अगर चितुकूत कभी गये हो तो चहुंदस फिरो धनुस जिम नारा धनुस की तरेक नारा नाला जानते उसको क्या कहते हैं आज वी आप जाते हैं तो जो लोग जानते हैं विशेश करके उसको धनुवा नाला कहते हैं क्या कहते हैं धनुवा नाला धनुस जिम नारा देखिए दर मंदाकिनी ऐसे बह रहे और सुनाने का सुनूप है ऐसा बंदा की निया तरफ दन्षा का रहा तो कभी नहीं एक चित्र खीचा और देखिए क्या प्रयोकिया है उन्हें का कि ये धन्ष जिमनारा धन्ष की तरह का नाला है तो इसमें बना क्या तो कहा नदी नदी परतिंचा प्रतिंचा नाला एसा है और नदी ऐसे है तो प्रतिंचा इसे तो तो इसे है तो देख लिए आप धनुसे लेकर जो दो से इसा होगा अब प्रतिंचा इसी होगी तो कभी ने चित्र खीचा कि नती पनचे यह जो नती है यह प्रतिंचा है सरसमें दमों ताना सरमरे बाण सम दम दान पाण है और सकले कल उसे कलिसा मुझे नादा समस्त्र कलियुग के पाप यह शिकार तो नाला हो गया धनुस नदी हो गई प्रतिंचा और सम दम दान यह हो गई बाण और समस्त्र कलियुग के पाप हो गई शिकार सिकारी को गई शिकारी तो कहां चित्रे कूटे गिरिया चाल अहेरी सिकारी और सिकारी जब धरुश पर प्रतिंचा पर बाण चड़ा करके सिकार करता है तो दुनिया के सिकारियों का निसाना चूट सकता है लेकिन ये सिकारी जब कल्युक के पापों को सिकार करता है तो चुकाईन घात मारे मुड़े भेरी तो सिकारी का निशाना कभी चुकता नहीं राज कुमार लश्चमन ने कहा कि तैसे ही सना नहीं किया तैसे उस घात का नाम पढ़ गया क्या मैंना करा नहीं नहीं देख मुझे घात नहीं दा नाम नहीं दा घात बनाने में दो बला माहिर है एक घात महाँ एक घात यहाँ भी बनाया कि गोर दोर भेगुना पर साथी ओ का थे तुदा ने राम बर का दी अधने यहाँ पर भी घात बनाया कि उसका नाम नहीं था राम का हाथ आगे बले चबुतरा दिखाई पड़ा कोई जमीन है मुले लिद्दे उठाकर द्वारा के राम आता है अधने चाहे जहां देखाई शित्रकूट में बीता बिलता भर की घह में कब्जा करें बैठी है काहूं ताला के भीतर भुसे बैठी है काहूं तंबू के भीतर भुसे बैठी है मगर ना अब नदी पनश यह चित्रा आपका मन भाया बहुत दिन बाद बहुत दिन बाद जिस पर पही है है मगर वो नदी है क्या आज से थोड़ी धन है अच्छा भाई जो पापों का नास कर दे पापों पापों को उपजरेन दे वह धन है कि नहीं जो सब पातक पोतक दांकनी सुरसरी धार नाम मलना कनी जो सब पातक पोतक दांकनी जो सबी पापों को उपजरेने वाले पापों को नश्ट कर देती है सुरसरी धार नाम मलना कनी यह क्यों ऐसा है क्योंकि सुरसरी धार से प्रारम बैना और यह सुरसरी के धार क्या है ब्याज जी इधर दे अकोमरी धार सुरसरी धार कहां से प्रारम बैना सुरसरी धार और यह सुरसर की धारा क्या है पंडी जी राम भकती जहां सुरे सरी धार राम की भकती ही तो सुरसरी की धार है इसलिए सुरसरी धार नाम मंदा की आपने काक्त को नदी आज से कोई पुरी थोड़ा है आज से धन थोड़ा है तो चीत कहां राम जी जहां से निकल जाए रास्ता से निकल जाए तो रास्ता का सव भाग दे जिस बन में पहुंच जाए वो बन का सव भाग दे जिस परवत में रह जाए वो परवत का सव भाग दे धन नदी बन पन्थे पहारा जहाँ जहाँ नाथ आपे पगण धारा जहाँ जहाँ नाथ आपे पगण जहाँ जाहाँ रामचरण पड़ जाए वो सब धन्द है लिए यह कहीं रहे थे बीता बीता भर की जगे मैं सब कब जा कि यह भईठो हाँ यह का अब की जगे में काउं तम्मू के भीतर पाला के भीतर है जित्रकूट कहे हो असी प्रस्त हमीं हम है नहीं नब पर मालों नब आउट पंचान भी पंचान भी मालें पांच में अध्य करता चोर इनका बंग करता है तो जोड़ा करेंगे खट खटा चोर आपके बंग सखाओ कि गलत तो रहेगा हम दस्जी कहा था और अपने सब्सक्राइब पंचान भी मालों पर में तो अगर गय को से देखो पहीं पहीं से चलो यह तक परिकर्क्रिंग करो है परिकमा की दर देखो थोड़ी दूसरे दूसरे मुखार बंशे दिखाई देगा आपको जान की कुंड का दिखाई दे जान की कुंड जान की कुंड आउ थोड़ी चलो भरत मिला लच्मन पहाड़िया सीता रसोई में आप लोग लगते हो पहुत कष्ट देसे लोग निज्याना बंद करते एक छण पता हो किज़र देखोई कोई कोई देखते के पास का सब दूबते लिए लिए हम तब बंदेग ने का हूं माने लिए माने लिए देखती के पास का रास्ती का बेट ने मेरे का सब जूरते लिए तो वहां से तुर्दिक अगर दिखाई देख आप रहा की कबजा कर लिए कबजे की जरूरते नहीं किशी साधु प्रति के व्टी से पूंछो कबजिया लिखा पड़ी की ज़रूरत नहीं है किसी अच्छे व्टी से भ्ले व्टी से साथ व्टी से पूंछो संपत्ति किसकी है हो तो रांजाइत मानष के आधार पर उत्तर में दे गाशा सब्ट शबर ए रगमपति के आहां ये सारी संपदा रग्भुपती के संपsmद ये सारी संपदा कोई ना करेकित पर उसराम को अंदों के आक मां64 पर दो संपदा सारी को आए कि आति या पुलवार महिम्स इग दूसरे की संपथ्ट नहीं इस अपने पाथ को संपथ्ट करूण पफ्टम टे संपह। अब ने का प्रत्री करें आप जाओ दर्सन करने तो देखो देने भर तो दर्सन होई ठीक है न अस्राम का सिच्चा बंद करके तारा अब उत्तारा अब उत्तारा है को उन्हों घंटा चुरा लए जाए अब अब अधाल ठोंक रहें अब को उन्हों कुट उठा ले जाए जाए जानु से नीचे करें खड़ें क्या बता है है मुले संपति सब लगुपत के आही ये तो संसार का नियम है कि जो जिसका इस्ट है वही उसका भिष्ट है और जब प्रक्रेंगे भगवान की या अलाधरा करता है तो जी समय अधी नहीं होता है आरार के यंगी मेवस्ता होती है तो आती ती अंतिम लाइन क्या कहते है लाइन लाइन पंच तो राजकुमार लक्षमन कहीं कि नहीं है वहाँ लगते हैं करते हो कि नहीं करते हो हमें लगता है कि क्या कहा जाता है कि तन बन धन सुख संपती सब कुछ है ते रहा हो तेरा तुझे को अरपन क्या लागे अब जै जिवा ओंकारा अब जै जै जग्दी सहरे हरा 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 महादिल अब अब तो वार्टीया पड़ी नहीं है तो देर वावर कुछ नपड़े लागे लागे लिए इसकी ने बड़ा देखिए कि होफी होगी है है अब हमने दो तीन साथ से बंद किया है लेकिन वाब की इच्छा की पूर्थी हम करेंगे चलिए आपने कहा कि वो क्यों कि अब सब जगे जगे कचलो ठीक है पर हाँ आपने कहा कि यो जिसका इस्त है वो भीष्ट है कि रहते कि वो ताला के भीतर बंद घर के अरे महराद चाहिए ताला के भीतर चाहिए ताला के भार वो ससीम नहीं है असीम है एक बार यही तो प्रस्ण भगवान संकर ने जो बताया था हमें लगता कि वो संकर बाला संदेशा अब तक नहीं आया है आया होता तो पूछ रहे थी कोई एक सीमा में एक इस्थान विसेस उसको बाना नहीं जा सकता परमात्मा को यही तो पूछा था उन्होंने क किसी ने कहा कि वो कहा मिलेंगे तो किसी ने कहा चीर सागर चलो किसी ने कहा कि वो वहां चलो अमुक जगे चलो तो भगवान संकर ने कहा कि तही समाज गिरजा में रहे हूं तो अवसर पाए बचन एक कहें हरी व्यापक सरवत्र समाना और प्रेम से प्रकट हूए मैं देश काल जिसी बिदिशहू माही और कहाउस कहां जहां प्रभु को ने साइस्थान है जहां परमात्वा नहीं है एक बार यहीं को बात हूँ एक विद्वान से पूछा गया कि जीवन में क्या पढ़ा तुम नहीं बहुत पढ़ा तुमार चिदानन्द कहात रखा पूछा कि क्या बोले बहुत कुछ पढ़ा, पढ़ करके क्या निकाला, बोले संसार के समग्दर गरंथ, दुनिया के सारे गरंथ पढ़ने के बाद के बल चार वाग के निकाले हैं, जीवन के सार चार वाग, कौन को पहला बाग था, आए मन, आए मन, ईश्वर के दिये हुए पर संतोस कर, और यदि संतोस नहीं है तो ऐसा स्वामी खोज जो उससे जादा रखता है कोई उससे जादा रखने बरे दूसरा बाग पता अए मन पाप करम मत कर यदि करता ही है तो उसका दिया हुआ अन जल धन वाई इत्यादी मत गरहन करता है तीसरा वाग पता अए मन पाप करम मत कर और यदि करता ही है तो वहां कर जहां वो न देखता हो है कोई जगे जहां वो न देखता हो चौथा वाग पता अए मन पाप करम मत कर और यदि करता ही है तो उसकी सीमा से बाहर निकल गए परमात्मा ससीम नहीं देश काल दिशी दिशव माही कहा उसो कहा जहां प्रभुनाही मैं आपकी प्रश्टभूम बनाए दे रहा हूं जाओ मंदिर में पूजा पाठ करो कथा वाच्की करो कहां सब लोहा लंगन लादे गूमी रहे हों नहीं जिस समय धनुस उठामेंगे अब बाण सढ़ामेंगे दिखाई नहीं बढ़ोगे हूं बाग जाओगे देख रहे हो अब रास्ता बंद हैं खुलवा देगे बाग जाओगे मुनी जब धनुस शमालेंगे पड़ोगे विर्थ चक्तर में धनुसरकर उठालेंगे एक ब पीर सिंग्रों को फर्षा दिखाते हों यह पेरे जबीशन पर्षा ने सोरित की नदी बाग यह बहुत बार इस आरप हूं में यह चात्रा नी राण बना दी है विख्यात साट्रा बाहू तके यह पोजन काठरी वाला है इस पर्षा को तु भी नहार यह रख्त बहानी वा काओ तो तुम्हें सर्यू में डुबाव में समझाओं छत्र मिजन का था राज किया उनके बदकरम की से की भुलाओं में एतीना कराओं तो सभा में पुकार कहाओं अस्तर सस्तर त्याग लखर लाला कहाओं यह आजबत की साम चुदारें नहीं देखने पावाएं यह आजबत की जगत्रात यह का लाट पन्यावएं की और भूजिता के यह लिखार में सारा जक्तो जावाएगा और सूरु देखे प्रथम लिखाना वह सूरु बंचन तो हो जावाएगा सब्सक्राइब को मुकाबला जब दसरत के लाट सी भाग जी हो सीदे महिंद्राचल सूरत न दिखाई हो फीर रगमंसी जब रनमा रनेकार से भर्षा कुछ पाए लिजे धनुसको दुराए लिजे ऐसा नहों धोका हो निखल लालते याते सम्झाओं बाबाबा हमसे न भी अब भीर रहे हो तो फिर युद्ध करो छत्री के लाल मेरे भरसा की चाल देट तुन ननुन सभी तिकाते हैं पुसकार उन्से प्रवत ही गया वह भूमनल तक धर लाते हैं तुझ बालक को ग्यान नहीं और तुझ क्या मुझको सम्याता तुझ तुझ ज़िए क्या गणना वह सुर्पत भी घबड़ा था पीलन के पाउं कहूं ठेना पीलकास पीलन के करे कहूं पर बतना ही देपक की जोतसों सूर्य ना मलीर होद मरगी और मरगे एक मिगनाज सो भिरे हैं विपरन के पुत्र ठारे ना धर्शबार प्रशबी आकास कहूं एक मातुले हैं भरसा दि च्छोना कहूं रनमा ही तेरी तीना जो दिलतारी दूहुल मिला दूँगा और सेखी का स्वात चखा दूँगा सेखी का बजा चखा दूँगा अरे पत्कते ठके खल ले तुने कुसंका खाता अब जानका रही प्रभाव मेरा यह उल्टी सीधी बात बताता हूं यह वह बात बता रहा हूं वह आपकी बात समद में नहीं आ रही है आवेज के रत पर चड़ है आवेज के रत पर चड़ है आवेज से तुम जा रहे हो और सार्व भौमिक सत्त को आईश्वर से जुटला रहे हूं धनुस खंडनहार पर पंडिगली धनुस खंडनहार पर ब्यर्थ सारा रोश है इस परस से बिखित हुआ चुए तुम तुम इस परस से बिखित हुआ क्यों भ्रात्री पर आक्रोश है मोहांद होकर आपने प्रभु पर लगाए दोस है अरे पूंचो किसी से तो सब पहें के राम इनिर दोश है के बात सीधी क्यों नहीं निच्पुद्धी पर बिखला रहे हो और सार्व भौमिक सत्त को आईश्वर से जुटला रहे हैं लच्छ मरमत आदे के बोलो सूर कुल कुली कीरत साकर बैन विश्की भूद घोलो पर उस धर को जानता जग बित्तों महिमां बादता है कर भी होगी से रखन ये बेट हद के उठानता है आज तक सहुमित्य जिसने ब्रामनों से की लड़ाई मिठ गया भाव पिपुलु से ने करारी बात खाई भूमिका मैं देवता हूँ दार्शनों की आग खोलो लच्छमना मात अधिक बोलो आपने का भूमिका देवता हूँ में ब्रामनों से जिसने की लड़ाई हम ब्रामनों से लड़ाई करने बाले ब्रामन बिरोधी आप अ धनुस्टुनता ये ब्रामन बिरोधी कारी लग रहा है आप कि अधिक जब तक किसी ब्रामन का लिप्रका आधेश नहीं हुआ है तक धनुस्का खंणन नहीं हुआ है और धनुस्टोड़ने वाले का समर्थन पूरे पूरी ब्रामन समाज कर रही है तो राजिली इतना क्या लोग बना आप रभेद धोने करही और बंदी विर्दावरी यूच्छ रहे लोगो परेसा मर्थन में वर है आप कई रहे थे कि मुदा लगते हैं हमारा जैब की पास नाम करन होगा ब्रामनों की करपाश इट ज्यो पर वीछ हुआ ब्रामनों की कर पासे अधिया किया ब्रामनों की करपासे यग रख्षा की ब्रामनों की करपासे धनुष चूटा मरोंगे तो नहीं किया जा रहा है चलिए आत्म श्राखा नहीं है आत्म पसंसा नहीं है एक यात्रा क्यूर में और आपको यह चलना हूं मैं एक परिभासा आपको प्री जीवन की दे राम तैसा है मेरा जीमंदर्शन मेरा चलना मैं मैं कठिन पंथ का पठिक लड़ा करतानित जंजा बातों से करतानित जंजा बातों से महराद यह प्राकर्तिक प्रकोपना दरा सके हमको अपनी आगहातों से हमको अपनी आगहातों से मैं चला जहां जब जिस पते परें मैं चला जहां जब जिस पते परें मराद नहीं देखा हमने आदियंत वर्षाव ग्रीश्वरी तु शरद शिशर वर्षाव ग्रीश्वरी तु शरद सिशर हे मन्त यह और बीता पसंद अपने लिए सुख से नराग और दुख से न द्वाईशे वो गया प्रथक जगनातों से वो गया प्रथक जगनातों से और मैं कठिन पंठ का पठिक लड़ा करता नित जंध्या बातों से यह परवाहनी अगडित बाधाएं अरे आती है तो वाने दो आती है तो वाने दो ओ महा काली की तिम रगताएं छाती है तो छाने दो इने इने चिंदा किस्की जो अपने पठ का मतवाला तूपान तूपान प्रले घन्याओं में जो कभी नहीं रुकने वाला मैं आसा मैं आसा मैं आसा वादी डालो हूँ हो सकता कभी निराश नहीं ओ जीवन भेरा दास है लेकिन मैं जीवन का दास नहीं उसी पंथे पर बढ़े चलो उसी पंथे पर बढ़े चलो किस पर जिस पर चलते जन साधार यहां तुर्गम पथे क्यों अपनाया इसका मत पूछो मुनिकारण क्यों मैं करता हूँ यह मेरा मैं और मेरा मैं करता हूँ यह मेरा है इसका करडा लो भिनास यह बरती है संसार में कवदा यही तो देख रहें मैं मेरा मैं यह जो बरती है मैं मेरे की इसका करडा लो भिनास तब पथिक अकेले पथ पर ही बढ़ने की करना प्रबल आस अज्यात पंथ अज्यात लक्षे तो मिलो पथिक अज्यातों से तो मिलो पथिक अज्यातों से मैं कठिन पंथ का पथिक लड़ा करता नित जंजा बातों से वी ये धूंधूंकर जलते अंगारों कर जलते अंगारों पर जिसने गेवल चलते जाना जिसने गेवल चलते जाना कैसे रोकूं उन चलों को जिनको लुकने का अभ्यास नहीं मैं सक्चे पतकार रही हूं खैसकता दिन को रात नहीं इबान इमान फेच दूंट कुलों में ये मुझको है शिवकार नहीं ये जो आप परिभासा आप अपने जीवन की दे रहे हैं एक परिभासा में और आपको अपने जीवन की दे रहा हूं आप ले का कि मेरा मुणा के वरमात्र काम है सच्चे पतकार आई हूं सत्थ मार्ग पर चलने वाना उन बड़ी पिपत्ति बड़ी आपत्ति चलने पर विपत्ति पिपत्ति बेउधान में वंनों तो आते हैं लेकिन आपदाओं का पहाड सामने ख़ड़ा options the back of the सुहूरद नहीं सुभचिन तक नहीं अबलंब नहीं सहारा नहीं नवका नहीं और कोई केने बाला लेकिन प्रमातमा की किरपा की किरण जीव की ऊपर पड़ रही हैं देखो कैसा कैसा चमतकार होता है जहां जम जातन घोर नदी बटव जहां जम जातना और जहां यम यातना इस जे ब्ला संकठ होगा कुछ जहां यम यातना जहां की आतना एप घोर नदी कि यात्रा से किन किन कठनाईयों से होकर कि जीव को गुजरना पड़ता है उसी का थोड़ा निरूपन आचार ने किया है कविता वली में जहां जम जाकना घोर नती बट देखो वहां कोटी जलक्चर दंत टेवईया धार भयंकर वार न पार न भोहित नावननीक खेवईया तुलशी जह मात पता न सखा नहीं है तुलशी जह मात पता न सखा नहीं को कहूं अब लंब दिवईया कोई सहारा देने बाना तक नहीं है ओ कहूं अब लंब दिवईया देखो जब कोई सहारा नहीं दसता ताहां बिन कारण राम करपाल बुशाल हो जा गए काढ़ी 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 काढ़ना निकालना काढ़ी लिवईया और हमारे आग्या है कि जम लोक से उसे उबारत हैं जो जल को आय चड़ावत हैं जम लोकते उते उबारत है ये जम लोकते उसे उबारत हैं, जो जल को आय चड़ावत हैं चक्रवर्थी उसे कर देवत हैं, जो चण्यन आय चड़ावत हैं ये चवदा लोग पक्षिदेग जो चावर आये चड़ावत हैं ऐसे कामारी ऐसे कामारी त्रोचन प्रभु तव भोला तव भोला नात कहावत हैं अचा उधर भोला नात इन सब नात हैं कभी भोला नात से कुछती के ओ भोले नात तुम सब के नात तुम्हरे को नात जिनके पग को पन ही न मिले जिनके पग को पन ही न मिले चाहले तो तेही को गजराज चड़ावत हैं खाने को जिने दाना न मिले तिने छपन भोग खाने को जिने दाना न मिले तिने छपन भोग लगावत हैं जिनको जग में पूजानत न तेही को त्रई लोग के जनावत हैं अ तुलसी लख दीन पहो तो दयाल सो दीना नाज कहावत हैं ये नटवर नागर रासरचावत भोरे नात का एक नाम है नटराज नद्यावसाने नटराज राजव ननाद ढका तो नटवर नागर रासरचावत तब धका नाद बजावत हैं ये मस्तक पर अरचंद पिराजित अगले सरपल पतावत हैं ये कवडी नहीं ठजाने में अकजन महल दबावत हैं ऐसे कामारी त्रलोछन प्रभ तव भोला तव भोला तव भोला जात कहावत हैं कई तूटी जानी नहुती रहने के लिए जिनके पास तूटी जोपड़ी नहीं थी कई तूटी जानी नहुती और रामजी की करपा हुई गई तो अब कंचन महल सुहावत हैं कई जुरतो कोदो नसबा भोजन की विवस्ता में कोदो सबा तक नहीं था अब करपा हुई गई अब दाख मखान न भावत है पनही बिन आतपशीत कटे पनही बिन आतपशीत कटे बिन पदत्रान के सारी रित्में कड़ जाती थी पैरों में पदत्रान नहीं होते थे होते कि अपने जी इतनी बिपनता थी बिपनता मान इतनी गरीबी थी जुरते नहीं थी पनहीं बिन आतपशीत कटे अब अब गजद्वारे पे लीने महावत है कितने लोग प्रतिक्षा में बैठे रहते हैं है तो खेल उसी परमात्मा का गजद्वारे पे लीने महावत है और तुले सीलक दीन पे होग दयाल सो दीनानात कहावत है ये जब जग में हला हल फैला तो ये दीनानात नावत है ये जब जग में हला हल फैला तो उसे भी प्रेम से पावत है ओ मान सहित प्यत पाये के देखो समु जग दीन कहावत है समु जग दीन कहावत है ओ आप बसे आप बसे बीराने में जग मों सुक सेज सुबावत है ऐसे का महारित लो चन प्रभु तवं भोला तवं भोला तो भोला जात कहावत है शरीय दीनानात कहावत है भोलानात कहावत है अब आप भोले की बात कर रहे हैं और हम इनकी बात कर रहे हैं ऐसा कि मताइक विचारों में भिन्यता हो जाए संदेशा धर्मबन किसे घलत सला जाए तो संकर राम में भेद नहीं है और जहां भेद तहां भेद नहीं है कोई भेद नहीं हो ली भी नहीं चाहिए नहीं संकर वाले कहेंगे कि शंकर वाल बड़े राम चोटे और राम बड़े संकर छोटे तो धर्मन से संदेशा गलत नहीं चला जाए इसलिए दूनों को एक ही दे रहे है भेद नहीं है संकरह संहतरह रामी सवर्ण। स्वामी सखा सिभिके हित निर्पदि सभ विभ रुदू सेवक भी हैं गुसद्वक है के स्वामी भी हैं गुसरे के सखाबी हैं पराग पराग परस्पर भेद नहीं हरी हर एक हैं दोनों हरी हर एक हैं दोनों रज्णी चान सोच रहा वनी बहुत दिन बाग हरी हर एक हैं दोनों न ये कम है न वो कम है अरी हर एक हैं दोनों न ये कम है न वो कम है पर शुखा कि क्या स्मानता है क्या स्मानता है दिल में ये कम है न वो कम है उत्तर मिला कि ये रहते चीर सागर में और वो रहते हैं हिमाले में ये रहते हैं चीर सागर में और वो रहते हैं एक सागर में रहते हैं और एक परवत में रहते हैं क्या बराबरी है यहां बराबरी नहीं है ये रहते हैं चीर सागर में तो सागर के पुत्री लक्षमी और वो रहते हैं हिमाले में तो सागर के पुत्री लक्षमी और हिमाले के पुत्री पारवती तो रहते छीर सागर में वो रहते हैं हिमाले में ससुर घर यहां बानता है ससुर घर दोनों रहते हैं ससुर घर दोनों रहते हैं न ये कम है न वो कम है हरी हरी हर एक हैं दोनों न ये कम है न ये कम है न चुन ने कहा ये वो रहते छीर सागर बे वो रहते हैं हिमाले और ससुर घर दोनों रहते हैं पर देखिए बग्या दे रहा है इनों ने इनों ने सिंधु को दाता इनों ने दच इनों ने सिंधु को डाता इनों ने दच्छ सर काता ससुर का ससुर का ससुर का मान हर ने में न ये कम हैं तों नों कम हैं हरी हर एक हैं दोनों न ये कम हैं न तों कम हैं हमारे तिवारी जी की ओर से लखन लाल जी के इस सुंदर जीत पर प्रसंद होकर के एक से पत्तमद्दास्री आपकी ओर से लखन लाल जी के चलू में समर्पित हैं न जानुद से आपने कहां इन्होंने सिंधु को डाटा उन्होंने तक्षि सिर्व ससुर का माने हरने में न ये कम है न एक बार यही प्रश्चुती चल रही थी तो एक ने कहा कि अगर समानता है बराबरी है तो संकर बाबा भांग पीते हैं तो हमने का चलो तुम्हारी अपनी विव्यक्ति है राम जी क्या पीते हैं प्रसंथा संकर बाबा भांग पीते हैं विजया दात्री राम जी क्या पीते हैं तो हमने रामय जी का इसमन लगिया तो ये पीवें प्रेम का प्याना और वो पीवें भंग का प्याना अधिया आप जाने किस नसे की बात करते हैं एक समाज जा रहा था यह वह बहा थोड़ा था थोड़ा था नसे एक समाज जा रहा था आयो जा गया और सब लोग चका चकरा है अधिया के सारे लोग आप सोच रहे होंगे अधिया के लोग पीते हैं क्या पीते हैं अरे नसासा वारी बात नहीं करो जो अरे तो वह बहुत नसासा की बात नहीं फिर का ओगे कि नहीं नसाएगी बात करते हैं पीते हैं अरे भाई हमें लेक्षमर से सर्चा करने हैं पीते हैं तो वो मदीरा पीते हैं लेकिन सामान मदीरा थोड़ा यह ठेके वाली जो संसारी थोड़ी थोड़ी है संसार के लोग जो पीते हैं और यह जो पीते हैं और यह जो पीते हैं और समानता है बाणी वेद सुत्र निकलते पाला तो पड़े है एक बार रोहारी में राद वर्सों ने नहीं दिये गए लेकिन इसमें भी समानता है प्रेम की मदिरा जो बेक्ती पीता है तो इसमें भी सरी सिफिल हो जाता है प्रेम की मदिरा में बेक्ती जब ढूबता है तो बाणी भी उसकी कैसे निकलती है प्रेम लपेटे चलते हैं तो उनको तो देखे होगा अपनी चलते हैं तो काओ धर है यहां दे रहे हुआ प्रेमी बेक्ती भी आई सब्सक्राइब करते हैं मनो रथे जसे जीए जाके और जाई सने हैं सुरा सब चाके सने हैं सुरा इसने हैं की सुरा प्रेम की मनीरा जाई सने हैं सुरा सब जाके क्या कर रहे थे विवहल बच्छन प्रेम बसे बोल लहीं ये दिल अंगे बगमगे डगम दो लहीं बाराज ये पी में प्रेम का प्याला उपी में भंग का प्याला नसे में दोनों रहते हैं न ये कम है न बगम कम है हरी हरा ये कहें दोनों न ये कम है न वो कम है और रबा की बात ये माने रबा की बात ये माने उमा की बात वो माने और रबा की बात ये माने उमा की बात वो माने प्रियाज संपान करते में न ये कम है न वो कम हरी हर एक हैं दो लो न ये कम है न बगम है है दोनों में अन्यों लियास्त्र प्रसंबंद है कोई भी एक प्रक्ष आत्मास्त्रत नहीं है एक दूसरे के पूरक है दो उरक है चलिए तो ये संदेशा है समाज के लिए भी है वह यहां से तुबाद्यों ठाप्यों सिव सुखधाम सीता सहित करपानित संभूई कीन प्रणाम और भगवान संकर करी प्रणाम रामहित पुरारी और हरस सुधा समगिना उचारी चलिए एक जीवन का सार जीवन की स अच्या दर्शन मैं प्रसुत करने जा रहा हूं आज की आप सकता जिस बात की है जीवन का जो परमलक्ष है जीवन का जो परम्थे है बड़े भाग मानुस्तन बाबा सुर्धुर्लब सद्गर्ण्थन बड़े भाग से मानोशरीर मिला है देवताओं को दुरलब है सद्ग है तो एक प्रस्तुकी में एक महां पुर्ष्की दे रहा हूं हूं गोलो कबासी है वो आप हो जाएंगे हम जब सुनाएंगे और सब के हर्दे कुछ होती थी उनकी बात अब नाक तरावत को कोई दिखाई नहीं देता है कोई कोई नहीं है अब लेकिन बिन अवसर जो अथ नहीं होगा वही है लेकिन उनके शब्द उनकी माली उनकी प्रस्ति उनका भाव उनका प्रकार आये दिरा मया झीवन का मिटी काली पीली हरे बनन मिट्टी काली पीली हरे बन आसमान का रंग नीला सूर सुनहरा चंद्रमा सीतल सब कुछ उसे की है नीला सूर सुनहरा चंद्रमा सीतल सब कुछ उसे की है नीला मिट्टी काली पीली हरे बन आसमान का रंग नीला सूर सुनहरा चंद्रमा सीतल सब कुछ उसे की है नीला सब के भीतर सयम छिप गया स्रजनहर स्रश्टी का है जिसको हम परमात्म कहते ये सब खेल उसी का है जिए चंभर को भी अलग नहीं है सदा हमारे साथ में हैं अलग है पर दे दे से तिस्थे ती अरदुन चंभर को भी अलग नहीं है सदा हमारे साथ में हैं काया की स्वासा दोरी का तार उसी के हाथ में हैं हसना रोना जीना मरना हसना रोना जीना मरना सब उसकी मर्जी का है और जिसको हम परमात्म कहते ये सब खेल उसी का है जिसको हम परमात्म कहते ये सब खेल उसी का है निर्धन धनी धनी हो निर्धन निर्धन को धनी धनी को निर्धन ग्यानी को मूर्ख मूर्ख को ग्यानी उसी का तो खेल है निर्धन धनी धनी हो निर्धन ग्यानी मूरे मूरक ग्यानी सब कुछ अदल बदल देने में कोई नहीं उसका सान समझदार भी समझ सकेगा समझदार भी समझ सकेगा ऐसा यद्भुद रीता है वो जिसको हम परमात्म कहते ये सब खेल उसी का है जिसको हम परमात्म कहते ये सब खेल उसी का है व्याजर राजेश्वर आनन्द राजेश्वर आनन्द अगर सुख चाहो तो मानो सिक्षा तज अभिमान मिला दो उसकी इच्छा में अपनी इच्छा यही भक्की का भाव है प्यारे अर सूत्र यही मुक्ती का है जिसको हम परमात्म कहते ये सब खेल उसी का है ये सब खेल उसी का है शंशार में जो जन्म है सो निस चैना से जो ला से तो तुना प्रकाश है जिसका जन्म है उसकी मृत्व सुनिश्चित है जिसकी मृत्व है उसका जन्म तिसका पाता रहा जो जीवन में अंद समय मृजहाँ अंद समय दुख पाना पड़ा है उखिलता रहा बाग में जो फूल अंद समय मृजहाँ ना पड़ा है पच्छिता नहीं जो जीवन में अंद समय पच्छिता आना पड़ा है ओ पिदि का है अकाट जियम यही कि जिसे आना पड़ा है उसे जाना पड़ा आपने अईसी याद दिलाई कि यह करते हैं तारण हो तो नहीं पहश्यत अब वोई वैसा नहीं होगा क्योंकि एक बार मैं सुन रहा था तो बोले परमात्मा ने जो ब्यवस्ता चपसे प्रारम में किये हैं वैसा ही चली आ रहे हैं वैसे ही पूरी ब्यवस्ता शरीर की चली आ रहे हैं कहीं कोई बदलाव ने लोगों ने कहाओ प्रम्भाणी ने दो बड़ा बड़ा कर दिया दोकान बेमतलम बेमतलम में बना दिये च्छेदे प्रयाप्त थे तो उनको मालूप था कि अवस्ता आएगी और उस चच्छुन्त की आवस्ता पड़ेगी तो उसको रखोगे कहां बनाए गई मेरे कारीगर ने कैसी सुन्दर बखरी यह सरीर बनाया बखरी माने होता है घर बखरी ऐसे बखरी ऐसी अजब बनी है इंट लगी ना लकडी है बखरी ऐसी अजब बनी है बनाए दे मेरे कारीगर ने कैसी सुन्दर बखरी बखरी ऐसे ढंगत बनी है ना चोडी ना तकरी पखरीय के ढंगत पनी है अलग प्रकार है यार ना चोडी ना सकरी बनाए तई प्रकारियर में कैसी सुन्वर बखरी अर चार कुछ पांच कुठरिया तस दरवाजे पांच कुठरिया तस दरवाजे तीन गुनन से चकरी ओ कात संको सुन्वर यसाधो छोड़ो माया मकरी बहुत दिना हो गए नाथ भोर कष्ट सहते सहते नाक में दम हो गई नाथ अब बार बार मरते मरते कितनी पाता हुई हमारी हमें जन्म धर्ते धर्ते और युग के युग ही पीद गए चौरासी लक्ष भरते हैं भरते मानों की देह मिली करी प्रभू ने दाया है और फिर भी पीछे पड़ी हुई है प्रबल तुम्हारी माया है इस माया के परचकर में उद्धी ग्यान भुणाया है पड़कु पंथ में रहे भटकते भूड़े मारग ना पाया है रामही सुबरिये गाई रामही संतत सुनिये राम लुग रामही आना जाना लगे रहता है पर सच्चाई तो यह कि छरित जे गाम है तो लूच के नाया हूँ क्यों छरित जे गाम है हरिपद पाऊ है तेन परहें हो उपाऊ आपके कर्चित और विक्त कि छर्शा सारा संसार करता है सारा संसार आपके वेवहार से परचित है कौन ऐसा है दुनिया में जो नहीं जाता है को नहीं जाने विदीत संसारा को नहीं माता पित ही उरिने भेनी के बुरूर ने रहा सोच पड़े जी के सोजनू हमरे ही मा थे अब आनी ब्योहरिया मोनी तुरत देव मैं ठयली खोली तुरत देव आचार संकर्दिगंबर आश्तो शोडर दानी करबागार करबा के भंडार खजाने मराद आप भूले बाबा को आभूत कर ले मैं तुरंत थैली खोलूगा अपना संसाव में रिण हैं ती देव रिणा गुर रिणा पित रिणा मां का रिणा अलक्सी नहीं होता प्रता के रिण में ही मां का रिण संहीं तो हो जाता है मैंने जो कृत किया है संतार में कोई नहीं कर सकता है पर फुराम पुद्वा क्या राकी मारी मात लोग सब साखी पर एक कार मैंने ऐसा किया है कि पुत्र अपनी माता की शेवा कर सकता है पुत्र अपनी मां को वस्त दे सकता है पुत्र अपनी मां को अच्छा भूदन करा सक अच्छी चिकसा दे सकता है पर अगर मां पाइधप को प्राप्त हो गई है तो उसे सदवा नहीं कर सकता और यह कार मैंने किया है जिस समय पिता का शिरोच्छेदन हुआ उस समय मैंने मर्संईमिनी विद्या के दवारा पिता जी को जीवन नान दिया और जो मेरी मैया पईधप को प्राप्त हो गई थी उन्हे मैंने सदवा पुना मेया का शिरुक छेडिन दिया मेया को जीवन दन лохलवाया मात प्रजान से औरेण पिता का सिरुक छेडन हुआ पिता को सब करशी मंदल में से सरीर बहेजा गुरुगा रम चेशें बेवहडिया नाम भगवान शंकर का भगवान शंकर को आ नहीं सकते है हम बेवहारी ये बस दिखावेंगे राम लीला समित के जो भी पदाधिकारी ज़न है अगर हमारी आबाद सुनने हैं तो यहां मंच पे आ जाए हाँ देखिए जो राम लीला समित के पदाधिकारी हैं वो सब लोग और और जो भी सम्रांद बेखती हैं यहां बैठे हैं वो लोग भी मंच पे पहुँच जाएं सब लोग अगर हमारी आबाद सुनने हैं तो यहां आ जाए खमेटी के सभी लोग मंच पे पहुँच जाएं और जो लोग सम्भाद भक्ती हैं आ जाएं दस-पांच लोग कम से कम आज-दस लोग तो पहुँच जाएं जाएं ए्जच जाएं जजसार बेड़ा है आईए दो आईए, जैरोग हो खाइँ, जैरोग आजाएं देखे, संसार में दो काज़ है एक राम काज काम काज़ परतेक परतक लेता है किसी के हैं मुनन है, किसी के हैं नप्रास्वन है किसी के हां भिबा है पर रामकाज कोई कोई कर पाता है और रामकाज में बाते ही नहीं लाते भी मिलती है जो लातों और बातों को सह करके रामकाज करता है उसके उपर पर्व की विशेस अनुकम्पा होती है उसका लाब परतच्छ में नहीं अब प्रतुच्छ में प्राप्तुपा है संसार में ये दो काज हैं ये शिकुणी है जो कभी घठने वाली ही नहीं है नवदा भक्ति में लीला भी एक भक्ति है लेलाद लीलाद और ये घातमपुर घातमपुर गोपाल नगर मार्ग पे असोग नगर दच्छनी और बड़े सुन्नर सुन्नर बेवारी लीला अर्शी कहरदाश उपस्तित है और जैसा मुझे ज्याद हुआ कि ये पर्थम वर्थ है यहां लीला का दुती वर्थ है तो हमारा आश्यरवाग यही है कि ये लीला पर्थम वर्थ अच्छे धंचे होती रहे हैं यहीं सुन्काम है कि जबलों प्रवाहिर हैं पागी यति इत भारत भूमिन दुपावल में ओ जबलों प्रवाहिर हैं तरंग दुपावल में कि जबलों प्रवाहिर हैं नित भारत भूमिन दुपावल में कि जबलों प्रवाहिर की इसनी बढ़ है कभो हूँ न रहे मल्यकी बढ़ में दुपावल प्रवाहिर हैं एक एक लोग आते जाएं भाहिया क्या नाम है अब भ्रगुनाथ यह देखाओ लखाण भ्रगुनाथ हमाई पाली के वहरी हैं रुको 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 रही हम देखे लेते हैं क्यों एक बात बताओ लक्षमण जब भूलता है तो इसकी इसकी थैली निकलती है और आप हमाई पीवहरी होतत है आप दो नहें हमारे हैं यहां झाहे है हमारे तो नहीं सैंत भ्रगॵारीों इसपी डाइसा के तो पियां आप राम कता के नुरागी राम दूजा के नुरागी बहुत बड़ यहां बेवहारी लीलारसिक घरदाद रच्छमन की रच्छमन जम मुख भोलता है तो इसके मुख से बिश्की थैली निकलती हो बेवहारी आप लोग बने हो तो थैली को फुद खुलेगी अब आप लोगों की तो बेवहार लिखा जाएगा है है कि नहीं तो अब देखना है कि तना पेवहार लिखाता है है कि नहीं बहुत बड़ यहां बेवहारी लीलारसिक घरदाश भगवान शंकर स्रेव आपकी रच्छा करें क्या नाम है आपका शिव बरन शिव करन बहुत बड़ यहां बेवहारी लीलारसिक घरदाश क्या नाम है आपका मनोज कुमार बहुत बड़ यहां बेवहारी बहुत सुंदर सुंदर बेवहारी क्या नाम है सरवेश, सचाथ बहुत बढ़ यहां पे उहारी क्या नाम है आपका प्रमोद यादव बहुत बढ़ यहां पे उहारी क्या नाम है आपका सुरेंद कुमार बहुत बढ़ यहां पे उहारी लीलारसिक हरदास क्या नाम है आपका राम किसोर बड़ी देर बाद आया नाम, क्या नाम है आपका, है, हाँ, रिंकु बाजबा ने खुला, आओ, तुम भी आओ, बिल्ले लगाए हो न, आओ, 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 अच्छा, ए जाने की बने रहा है, क्या नाम है, है, सोहिल यादव, बहुत बड़ी, हाँ, बड़ा प्रिस्तमी में वहारी, और बड़ा खुश, बड़ी प्रसंदता से आज़िया, में अपना ही उगजान दिया, बहुत बड़ी हमें वहारी, सबी लोग एक बार प्रेम से बनो, आज तोज दिगंबर की, बाद में भी, बाद में खीचना हूँ, आती भी नीत, म्रदुशी तल्मानी, बोले राम, जोर जुग पानी, हे दिनानात, हमारे भीया, लखण से, यदि जो भी अपराद हो गया हो, सोही भगवन, हमारे लक्ष्मन के अपरादों को आप नहीं छमा करेंगे, तो हे दिनानात, कौन छमा करेगा प्रव। सुना उनात, सुना उनात, तुम सहे, सुजाना, बालक पाचन करिये, नहीं काना, बालक बचर परिरी है, बालक एक, सुभाओ, इना ही ना शर्त, भी तू, हमारे भीया, लक्ष्मन ने, हे भगवन, आपका कोई काज नहीं विगारा है, आपका अपराधी है को, तेना ही, तिनना ही, कच्छु काजे बिगारा अपराधी, आपका अपराधी, मेरा भईया लक्ष्मन नहीं है, आपका अपराधी है कोण, आपका अपराधी मैं हूँ, आपराधी मुन ना थे तुम्हा आरा, आपराधी क्रैपा को बाधी परिंद गोशा आई, मुह पर कारिये, मुह पर कारिये, ता से कि ये ना आई, काही वह बेगी, ये ही भी थी, रिसी चाहाई, मुन ना या के सुए करिये, उपाई, मुन ना या के, कैह मुनी राम, जाई रिसी कैसे, आजहू अलुज तब, चितब अले से, राग हो, क्रोद का परिट्या कश्य कर दूँ, तेरा भया भी मेरी योब, तिरसी चितरंद दिश्टिपात कर रहा है, जराते गोपने भया क्योर यह के, एही के कल्दे, उठारू लदी ना, ताओ मैं का, कोफो कर की ना, राम, इसके खंचन मैंने कुधारा धाग कही किया, तुम भोना क्रोद करना पर तो हो जाएगा राग हो, ठाच जाओ, ठाच जाओ मेरे नेत्मों के संत मैं आज मैं, मैं आज मैं आज मैं आज मैं इसका खंचन करता है। नहीं हो ना, आज आप यह राम के साब ने, भाईया लच्छमन का पत करने के लिए कह रहे हैं। यह राम के सामने यह राम के सामने यह राज आज आप लक्छमन का पत करेंगे। तो यह राम अपने सामने भाईया लच्छमन का पत कैसे करें। एक बड़े भाईय के सामने यह राम का पत किया जाएं। तो ही दिनाना वा बड़ा भाईय अपने सामने लच्छमन का पत करें। भाईय लच्छमन का पत कैसे आप करें। जब मैं भगवन आवस से चला था तो हमारी भगवन लिखा था राम। जिस प्रकार भगवन लच्छमन को ले जा रहे हैं। उससी बात मुझे वाफस कर देना। यदि भगवन आजा हमारे दुलारे लखण का पत कर देनी। तो हमारी मैया पूछे के राम। वा दुलारा लखण का तो हे भगवन मैं अपनी मैया को क्या बात। जब मैं अवस से चला था तो हमारी मैया ने ये भगवन लखण का हाथ मेरे हाथों में सोपा था। और कहा था राम। जिस प्रकार से तुम्हें भईया लखण को सोप रहे हूँ। उसी भात मुझे वापस कर देना। आज आप हमारे लक्षबण का बद लगरें। एह दीना नाथ हमारे मैया के दोरा कहे हुए बचनों को आप किसी चलों में या राम बिने पुर्वक प्रिशित कर रहे हैं। क्या कहाँ कहाँ कि मैया राम या लगरें। मैया लगरें। मैया नी चलते समय का ही राम बचने मम सुन लेना। जिश भाती लखन को लिए जा। उश भाती मुझे लवटा देना। यदि आपि लखन को मारोगे। तो मम सीर कले लग जाये ना। ये मुझे से पीछे आया है। क्या जग से पहले जायेगा। मैं पर दिपीन ना तु कैसे है। सोकातुर्यवधी सिधा मुझूगा। यदि हमारी मैया पूछेगी कि राम वा दुलारा लखन कहा है। तो मैं अपनी मैया जी को किस प्रकार से बताऊंगा कि हमारा दुलारा लखन कहा है। मैया पूछेगी कि लाल कहा है। तो क्या कहके समझा मुगा। यदि आप पत करना ही चाहते हो तो ही दीनानात ये भगवन। हम दोनों भाई कल्बा यह डाले हुए राम और लक्षमर हम दोनों भाईयों का बद आप एक साथ कर दे। और हम दोनों भाईयों के बद करने के पश्चाथ अध्यात अर्थियों। हलो। इसी राम के सब्दों को भावत होकर सुनकर हमारे मन्नी इंदल ल्यादों जी फिजिस के टीचर हैं। को ने 25 25 पुस्पुद्राएं राम और लच्पन जी की चरणों में भेट की है। मैं उनके अच्छे उज्जल की इस्वर की कामना करता हूं। पचास उन पे हमारे सीकरन सचान जी भगवार राम के चरणों में सप्रेम भेट की मैस्वर से अच्छे उठल भुष्ट की कामना और इसी वीच चंद भुष्टन यादो जी उन्होंने सो रुपे समर्पित की भगवान के चरणों में और सो रुपे परस राम जी की चरणों में समर्पित राम बिलास यादो जी भगवान के चरणों में राम और लच्छमन के चरणों में सो सो रुपे सम्प्रेम भेट की है भगवान उनका शिरी गुरू जी हमारे नमत अंसुगला जी जी की तरफ से पचास-पचास उपस्मत्राइं गाम लच्छमन और परसुराम को सप्रेम भेट की है बहुत बहुत सद्वाद यदि आप बद करना ही चाहते हो तो हम दोनों भाईयों का बद एक्षात आप करें ही मगवान मारी तुम मारे दोनों अरी अर्थी सज्यमते पठा देला सर्यूं की थंडी लहरों में मुन अपने हाथ बहा देना और यह आप है स्री सुशील तिवारी जी सीतल पूर स्री राम जी के करणों पर प्रभावित हुए हैं तो स्री राम जी के चड़ों में और लखलाल जी के चड़ों में और क्रमशाः भार्गो जी के चड़ों में एक से पत्र मुद्राएं श्मरपित हैं बहुत-बहुत शाजिवार खोड़ सा धन्यवार यह दस्रत नंदर राम ने किसी भी प्रकार की कोई भिक्षा नहीं मांगी परंत वाज यह दस्रत नंदर राम आज आप से है भगवन भही अलच्छुम्ण प्राणों की भीख मागरा है भगवन करप यह आप हैं स्रीशिव कुमार दिवाकर आपके और से 101 पत्र मुद्राएं कमेटी के लिए सहयोग राशी प्रदान है और स्रीमती सशी सिंग इस्टाप नर्स आपकी ओर से 251 पत्र मुद्राएं कमेटी के लिए सहयोग प्रदान है और 1100 पत्र मुद्राएं राजे सियादों जी की ओर से कमेटी का सहयोग प्रदान है कमेटी को सहयोग करने वालों को बहुत बहुत धनवाद, बहुत बहुत शाथिवाद बदले में मेरा सी से काटे लो, पूरी करे लो मन की इचा, ये दि आपको इस पर भी विश्वास नहों, आपको इतने पर भी विश्वास नहों, इतने पर भी विश्वास नहों, तो ले आऊँ, अपना धनुशे बाढ़, और अपने ही हाथों से काटी कंट, गुरु चरिडो में अरिपित कर दूँ, मित्रों, इस दुनिया में सब कुछ मिल जाता है, यदि भाई चला गया तो, आई पुना वापस नहीं आता है, मिल जाते है जगत में, मिल जाते है जगत में, इस जमीत्र हाजार, पर मिलता है नहीं, यभाई पारंबार, जब में, अवश्य चला था, तो हमारी मैया ने, लक्षमन का हाथ, मेरी हाथों में सौपा था, और कहा था राम, जिस प्रकार से तुम्हें में भाईया लच्पण को सौप रही हो, उची भाद मुझे वापस कर देना, मैया, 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 मैया ने चलते समय, दिया लखने का हाथ, इसको मुन जी, मत मारिये, मुझे मार दिये हाथ, रागहो, ये क्या कर दिया, जो पासान हर्दे के भी द्रिवित नहीं हुआ, आज वो द्रिवित हो रहा है, राग हो जम्पेने पुने मया का शिरुट छेदन की आना तो मैरे नेत्रों से स्रिद भीद नहीं पें जैगे पर आज आप के वाक दूम्यांस के दोग Er interviewed हो मुझे तो लेक्षमल कि वही भीरहरा अच्छा लगता था जो मेरे पिछे धंग माल ने करके दोड़ा करता था अब नबर तो चाम घंग नहीं तरा बह जावेगी संसार में प्रेम की एवल कथा रह जावेगी ये क्या कहूं ऐसे कुछ तमझ आता नहीं मैं प्रेम के वो मिले छणों में मार्य दिधलाता नहीं आखा सके न चत्रम डल आखा तके न चत्रम डल आखा तके न चत्रम डल आज देखो रो रहे रो रहे हैं जो कि मंडल चंड मंडल रो रहे रो रहा है आज मगपती ये अतल भी रो रहा रो रही है आज प्थला ये जनक भी रो रहा रो रहे आज प्थला ये प्रक धर्वी रो रहा तके न चत्रम डल चंड मंडल रहा भाव की सरिका बहा कर ये भाव की सरिका बहा कर प्रेम तरणी धे रहे तेन आसमों के बीच में मेरी परिचा ले रहे ये तन्य अर्पत कर चुका हूँ अब तुम्हें क्या चाहिए तन्य अर्पत कर चुका हूँ अब तुम्हें क्या चाहिए सरवस्वते कर चाहिए ताओ तुम सदा हसते रहो तैसराम में ही राम में होकर सदा पसते रहो अभी तक खन्नन मन्नन का कार करता रहा अब कोई मूर की खन्दित रहे हो बाव क्रिपा मूरत अनिकूला बोलत बचन जरत जन फूला परिवर्तन प्रिकृति का नियम है प्रिकृति परिवर्तन शील है प्रिकृति जब पुरोद करती है गर्मी के रूप में तो पस्षात आपके आशु भी बहाती है वो पस्षात के रूप में । गए अभी एक ब्रिक्ष मेंने देखा था। बड़ा प्रिकृति ठीक देखा बीड़िक है के कर देखना अक्राओ की ब्रिक्ष हुई है काटी नहीं है कांटों की जनगे फूलों ने ले ली है पर शुनौं जी के शुभाव देस की संथा में परिवद्धां आ गया है का सासक गदर गया जिस सुभाव देश की संथा में शासक रूप में आरू का करो अब सासक रूप में आरू राद बृवाद करो मैं एक बृचार रहता है कोई भी कसा Inc कोई भी किसक जिसकी छेट पर जिसकी खेट पर जिसकी बीज का पीजार ओपर करता है तो फसल उसी की काटता है किसान जो बोबएगा वो ही काटेगा मैंने सोचा कि भ्रगुरामती ने अपने सुभाव रुपी खेट में आज तक अभी तक दया किरपा बीजों का बीजार उपड़ ही नहीं थिया खेट में दया करपा के बीज बोए नहीं गए ये फसल कहां से तयार होगे कहां से आ गई दया करपा करूना कहां से आ गई अभी मैं सुन रहा था लोग सुन रहे थे ये क्या कह रहे थे कर उठार मैं करून करूण करूणा रही प्रोद करने वाला और जब करूणा कृपा तया यह थी नहीं यह कहां से प्रकट होगी है करें गर्व स्रमय वने प्रवनी सुन कुठार का की घोर परश अच्छत देखों चियत बैरी भूपकिशोर एक और तो यह कहते कि लक्षमण बैरी भूपकिशोर है और दूसरी और कहते कि मौरे हर्दे कृपा लक्षमण के लिए कृपा है तो जब यह बैरी है तो यह कर्पा कैसे और अगर कर्पा है तो यह बैरी कैसे जहां कर्पा होती है वहाँ बैर भाव नहीं होता कर्पा में आत्मीता होती है कर्पा में अपना पन होता है कर्पा में अपनत होता है ओ यह कहते हैं करपा भी है, और बैरी पर करपा की जाते हैं, और अगर बैरी पर कोई करपा करता है तो पर करपा परम ख़दराई सत्रू पर करपा करना ये कायरता, है लेकिन ऐसा हो कि हुआ है तो कहते हैं वह वह बाम भी थी विधाता बाम होता है तो मनुष्ट की शिटी क्या हो जाती है बढ़ activity को अब ची अचए Betsy intuition जा ही जब होएंग्हाता बाम तो थूले रुसम जनक जंता ही विआल समदाम गहाइस जब आप होता है तो अपना पटा यमदू दिखाई देता है जो कि विधाता जब बाम होता है तो धूल एकन मेरे परवदtså्धा रv होता है तो ब्याल समगत में भाने दाम ये रस्ती पड़ी होता थालन था जे विदादा वार विंद्बाम की करनी कठन्त या तू क्तर खुर ए है ऐ tobacco का री के ए और जब आं वक टा बहुता है कि इतव हैं है प्रत तो हो लक्षमण पर मैंने दया कर दी, दुशा दुख मिला, और गया दया करने पर दुशा दुख मिलता है मैंने तो सुना है कि जीवन में दुशा दुख दो बार होता है जन्मत और मरत दुशा दुख हो या जन्म के समय दुशा दुखोता है और या मर्तु के समय दुशा दुखोता है दो बार तो पहली बार जन्म हुआ तो मिल चुपा अवाज इनको दुबारा मिल रहा है तो हमने सोचा क्या समय नहीं करता आ गया है आज देखनी दुशा सा ओगार बाव करपा मुरत नुकूला भाहरी करपा की मूर्ती हाइसा लगजा रहा है समय की बोली रहे वोता हुर्पूल जरी रहे कैसे और किस रूप पे ये अब देराज की हरी भरी अब देराज की हरी भरी पहुरंगों की फुलवारी चार फूल नितन बल नागरे ये खिलते हैं बारी बारी है चार स्या फूल है राम बरत बरत को हरा भरा पहिचानों लखन शेत्रगन की गड़ना में वहां कुलाब खुश है भूमानों ये न सोचना की फूल है आके वाला है कटक कटीलों शेयाक्षा दितव अर रहता है गुलाम तरवार और कभी भूल कर्मत फस जाना ये बतला ये देते मुनिबर नहीं अरसा परशाओ रुक जाएगा रुक जाएगा कि रुक गया रुक गया जब मारने चले तो ये बहाइन हाथ दायर शादी बाग ठार कुंठित मारने चले दूप आप से ज्यादा समध्दार है फर्षाप आप से समध्दार है आपका हाथ जब चले तो उचले नहीं था और कुथार जान बूचके कुंठित हो गया अब समगीए हाथ चैतान है फर्षाजड़ग है तो जड़ में चलता रहा है और फर सालोहा है हो जान गया कि टोग आ नहीं गया चलाने के पहले कुछ निश्य होगा अंत एक दिन निश्य होगा अंत एक दिन अब नीशे अंध्या चारी का पर भूल भूल ना भूल भूल ना पंदल होगा इन बीलों की फुलम वारी का ये फूल पमीले नीले पीले अवलाद गुलादी होते हैं को गंद किनी में होती हैं कोई निर गंदी होते हैं इन धूलों में अभीलत चमर ये पतलादों बना परिचें इत कठेल कुधार की प्रबलधार से कर लेंगे मद पराज का निष्चें ये फूल पूल कर फूल रहा तुम अरे फूल है तुम ये जडाली का फूल फूल ना बनना होगा इस नाहर की फुलवारी का प्रफूलों पराज इतना है कि जतना फूले होजे परियाग के ज़्यादा जरूरत नहीं है अब घनत्य की आवश्यक्ता है क्योंकि अहिम में आदमी फूल सकता है फैल नहीं सकता विकास नहीं हो सकता है अहिसा जब तब दोदो न सकता हूं तो प्रमातमा की मूते का दर्शन होता है विफज़क्ता है यह है अहिसा पूल का घनतर की दिंटर होगा जब दिंटेगा तो भगवान के दर्शन होंगे बाधा तो वह भी जांओ वह यह वो फूल नहीं है महारार tweet जो काट गिराए जाते हैं वो भूल नहीं ये महावने जो धूल मिलाए जाते हैं ये भूल भूल करके स्वामीर अर पिख्यात पिस्व बलसाली है और जैशे गुलाब का भूल दिजिश्की कटके कटी भी दाली है निश्य होगा अंत एक दिन भरती से अंत्याचारी का फूल भूल ना बंद न होगा वीरों की फुल भारी का ये आंक धकूरे बेल बमूरे ये आंक धकूरे बेल बमूरे ओ बेलर या पिक्रावून्या ओ कांट कटीले ओ चमतीले जगते नाम भी चाहूंगा यदि उन में क्या यदि उन में स्ष्टी नष्ट का होतन कं अंत पाजाओंगा तो गुरसंकर की भात कभी बिस पूद पूद पी जाओंगा ये फूल भूल करग फूल रहा तूं अरे फूल है दूं कि दाली का और फूल फूलना बनना होगा तनार की फुलवारी का इन फूलों में जिस समय आप वो ऐसी चीज देखेंगे रस्मनामेंगे फिर क्या करेंगे शंकर की तरह जहर पा जाओंगा तो बूंद बूंद पी जाओंगा ब्याजी यह कहते हैं मैं जहर बूंद बूंद पी जाओंगा संकर की तरह पी जाओंगा बाबा संकर बाबा ने जहर पिया है पिया है दो इनको मालों था राम नाम की की सक्त्र से संकर बाबा ने जहर पी लिया तो जहर ने जहर का फल नहीं दिया नाम प्रभाव जान शीवनी को, तो काल खूटे फल दीवे अमिये को, काल खूट ने काल खूट का फल नहीं दिया, काल खूट ने अम्रत का फल दिया, ते राम नाम का प्रभाव, यदि खंड हर में जनम गुलाब खंड हर में जनम गुलाब, तो यस से बच्चित रह जाता है, गमले में, गमले में, नाग फनी वाला काटा चर्चित हो जाता है, निश्य होगा, अन्त एक दिन, धर्ती से अंत्याचारी का, फूल फूल ना बंद न होगा, फीरो की फुलवारी का, ये फूलो की चर्चा बंद करो नहीं ब्यथा, ये मितला से लेकर अबद पुरी जाओ, खुल बजिया एक लगाऊंगा, और रामल जमल भरत सत्रगन ये चारो फूल लगाऊंगा, फेर उन फूलों गोस्च जवाने हे, तसर तमाली मुलमाऊंगा, फूल फूल कर जब फूले हे, लेकर कुठार में जाओंगा, फिर गाड़ गाड़ चाट फिर चाट चाट कर उन फूलोंगा, एक सुन्दर हार बनाऊंगा, अउ अगड़ाम बगड़ाम, हरा हरा बबबबब, कह करके, अउ हर पे माल पिनाऊंगा, ये फूल फूल कर फूल रहा तू, अरे फूल हे दूंगत दाली का, और फूल फूल ना बन न होगा, इतन नार की फुलवारी का, और पिर काटेंगे, और फूल से हार तयार करेंगे, और हार ले जाकर के कहा जाएंगे, संकर बाबा के पास, हर हर, बम-बम कह करके, फिर सुपर हार, ये फूल आप काट करके लाएंगे, और फिर हार तयार किया, और हार बना करके कहा ले गएंगे, संकर बाबा के पास, हर चडा दिया, तो छो फूल आपके, पूजा के काम आ गए, इस्तिके मनाने के काम आ गए, संकर बाबा के चलाने के काम आ गए, तो का पुजारी पूजा के फूल के साथ बढ़ता इसे बिवार और नेश कुझा है या पूजरी और यह फी आप फूल सब्सक्राइब कि अरे पुजरी फूल को बड़ी श्रद्धा के साथ ले करें आस्ता के साथ जात पुजरी पहले करें गरत पुजरी की पक्क्य उजरी यह है यह फूजरी वादबुदबाले हैं देखिए आप कातेंगे छाटेंगे मिट्टी में मिलावेंगे लेकिन फूल का जीवन है वो अपकार का प्रतिकार भी उपकार से देता है दो जीवन एक साधू का जीवन एक फूल का जीवन साधू का कोई कितना अपकार करें कितनी बुराई करें लेकिन बुराई का बदला भी भलाई से देता है फूल जिन हाथों से तोड़ा गया है परिवार से अलग किया गया है डाली से अलग किया गया है बदले में उन हाथों को क्या दिया है उन्हीं हाथों को सुगंदित कर द सम्सुगंद करीदों दोनों एक छोटिस बात पूल एक है कारण अनेक है तृष्टियां अलग-अलग है दर्शन अलग-अलग है सबके देखने का प्रकार अलग-अलग है पूल एक है कभी ने देखा तो मुश्कराहट का दर्शन करता है बहुरे ने देखा तो पराग का दर्शन करता है माली समस्ता है मेरी वाटका का स्रंगार फूल बैद समस्ता है मेरी यौसदी का तक तो फूल कामनी समस्ती है मेरे सवंदरी का प्रसादन फूल लेकिन एक भक्त समस्ता है कि मेरे पूजा का उपकरन है रास्ते अनेक हैं पर इ अब पस वही मिलना है, हसाओ ना, अब हमें जिससे मिलना है उससे मिलाओ बार बार मुनि विप्रिवर, कहा राम सन राम, दोले भजू पति सरुष हसी, तहू बंधू सम बार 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 पिप्र पिप्र कहकर विरा पर ध्यात कर रहा है राम होत, तो बार ब कुछ नहान होरा है , तुछ नहीं बार बाब हो भाहुष संद्यों मेरे प्रोद को भैं कर बढ़ा दिन सब्यों मैंने को शैत्रणगी सेरा और विराष किया है जिसमें एश्चाम कुछ पुछ की भाद वल करके सब्सक्राइब करके मैं यही स्पर उसकी प्रवलगर के दोड़ा आनने को राजाओं को पसुछ कि भाँ काट काट करके परिप्रदान की है अने वह समरंगल में दीते हैं रागहोमोर्ड मेरे प्रभाव को मेरे शुभाव को नहीं जानता आज एक प्राम्हां का दरादर करके बोला भाज्योग भगवान शंकर जाए तका ठंद्र कर दिया तम बढ़ गया ये सोत्रा में ती नो लोग को जीत लिया हे भगवान ये जो अपराद हुआ है इसमें हमारे भीया लक्षमन का कोई दोस्ट नहीं है क्योंकि छुवत ही तूटी पिना के पूरा ना मैं केई है तु कराभी माना जो हम निद रही पिप्रवर सत्त सुनो प्रगुनाद तो असको जक्षुभट जेई भैवस नाम हिमाद सुनी म्रद गूड बचली रगपती के उगरे पटल परसुधन मती के राग हो आपकी वारता को सुत्तर के मेरे बनवार करें संद्धेहुत पनुफ़ा जब मैं पांच वर्ष की वस्था में चक्रतीर की नाम के स्थान में तब कर रहा तहां तो भैवान रुष को के दोबरा ये सारंग नाम कायद में प्रद्ध किया गया और कहा गया कि केता में जब मेरा अंसाबतार होगा तब मुझे ये प्रद्ध कर देना ये आप वही हैं तो राम रमा पती कर धन ले हूँ खैंचव मूर मितईशन ने हूँ देत चाप आप ही जली गया हूँ परस राम मने बिश्च मैं भया हूँ जाला राम प्रभाव तब पुला की प्रफुलित गाती जोरी पाली बोले बचन रदय नभीम समाँ कि जै रभु बन से बन जै बन भादू ओ गाहन दनुल्य पुल गाहन क्रशानू कि जै सूर बिप्र भेनो ही जकारी ओ जै बद वो है कोई भ्रमहारी कि बिन ये सीर कलुदा गुल शागर ओ जै यती बचन रट जा अति जागर सेवा क सुकद अरे हां तु भड तब आंगा ओ जै सरीर छभी पोटी अनंगा करहू का हा बुख अरे हां एक प्रसंशा ओ जै महेश मन मान शेहन शाग अनुची के बहुत कई हूँ अज्या का अच्छम हूँ जूदाश बन गया इन चरणों का क्या उसे हरे से ठुकराना क्या प्रभू आपको सोबा देगा अर यही धावना दिखलाना कि तुम्हे प्रम्हें की जो की जान सर्वस्व तुम्हारा पागर के दन मन दन न उच्छावर कल्कुका हे प्रभू आपके चरणों पे यगेंद पर भी विश्वा आतन हो हे प्रभू हमारी बातों का तो अपनी उन तीखे पाणों द्वाला बदला लो अपनी जातों का यदित पर भी सर्दों तन हो तो अपना परसू दालाओं अपने हाथ होते आज करते चरणों पे आज चड़ा जानूं हे लिया भी हल्य हे मर्यादा पुसोत्तंग आपकी सेवा है हमारा बहुत अल्प समय है अन्यान पुठिया हमसे हो जाती है उन्हें आप छमा करेंगे हम पतित हैं आप पतित पामन हैं हम दीन है आप दीन वस्तल है दीना आप पस्तला एक आश्चर हो रहा हूँ कि मैंने ये स्वरूप क्यों नहारण किया है ये आप हैं राजकुमार जी रेलवे बिभाग के कर्मचारी हैं इक्यावन पत्मुद्राएं स्री राम जी के चणों में इक्यावन पत्मुद्राएं स्री लखलाज जी के चणों में और इक्यावन पत्मुद्राएं भार्गोजी के चणों में सवर्पित हैं कोट-कोट सा धनवाद है धनवाद यह स्वरूप मैंने कि उधारन किया इसमें कारण बना वहुएं कि जब मैं छोटा था तो मैं बहुत उधन्य था सरकाथ छोटा नहीं मैं आज भी उधन्य इसको मैं हज़र सिश्वार करता हूँ मैंने अकरिवि कहा करते थे कि भगवाण नाम संक्रिष्टन करो मैं न ही कर पाता था मैंने एक निदान निकाला कि इस तरूप को धारण करूंगा इसके माद्धंत मैं आपके नाम का उच्छान करूंगा मैं वही करकर दो इतनी दिन की सेवा में हमारा एक स्वार्थ है हमारा एक निमेदन है सुनेंगे सुनकर के ना मत करिए असका भगवल आज ये जिप्या मेरी बस में है ये जीप मेरी बस में है तो मैं आपके नाम का उचारण कर लेता हूँ आपके नाम को लेता हूँ आपके नाम को जब लेता हूँ पर मेरी सकार अंत समय में ये हिली ना हिली तो एक गरपा कर देना एक कुपार कर देना मेरे भगवण की जिस तबह इस सरीर से प्राण निकल लह हो उस समय तुम दोनों भाईया मेरे नेत्रों के सम्मु कुपस्तित हो जाना में आपके धन नहीं बागता इत नहीं बागता इत नहीं बागता संसार का कोई भी पईभव मैं आपके नहीं माग रहा हूं केवल इस इंदर की ताथ को पूरा कर देना कि जिस समय इस सरीर से प्राण निकल लहे हो उस समय तुम दोनों भाईया मेरे नेत्रों के सम्मु कुपस्तित हो जाना दर्थन देजीना मैं आपके दर्थन करते हुए अपने प्राणों का उससर्ग करना चाहता हूं भगवन एक पर आउर कर देना जो मेरे जीवन का यतार्थ सत्त है तरे कोई बड़ा भाई नहीं है मेरे कोई छोटा भाई भी नहीं है सारे जीवनी साथ में रहा कि कोई तो मिलेगा पर स्रंतार के जो भी भाई मिले नहीं तक चोड़ करके जाने वाले मैंने सुना है कि आपके जो जैता तंबंद स्थापित कर लेता है प्रहलाज ने आपके संबंद को स्थापित किया आपको खंभा भाड़ करके प्रिकट होना पड़ा धुरू ने आपके संबंद को स्थापित किया तो आपको छे महिदा में दर्तन देने पड़े भगवल वत पस्तू गज ने आपके संबंद को स्थापित किया तो आपने कि पल भर में बिगड़ी बनाई क्या हमारी बनाओंगे कि नहीं बनाओंगे छोटे तरकार वह उल्लाई रड़ी तुक्ते अबसे पर हमारी कैसा भी हो अच्छा हूं बुरा हूं भला हूं पर तरकार एक बात बताओं मैं हर्दैसे मैं आप का हूँ आप का हूँ जिस समय बनेंगे आप हमारे भाई चाहे अक्रिज बन जाए चाहे अनुज बन जाए भाई तो बन नहें हो भाई बन गए हो पर भाई के जाईतु का निर्वाहन कर देना है सरकार जिस समय इस सरीर की सोयात्रा निकल नहीं हो उस समय तो दोनों भाईया करदा देने के लिए उपस्चित हो जाना हुआ दा गुरू बेरी दाल है दाल रखकार दाल मैं है कि सुनो ना थे अब तो कहानी है दुख की कि किसे और जग में सुनाओं मैं जाकर कि पिता मात तुम के तुम्ही तो कहाते कोई नहीं आता तुम्ही दोड आते कि छमा करो रहूं इन दुख की कि किसे और जग में सुनाओं मैं जाकर हे जगन इंता जग पालक हे जगदाधार प्रणाम तुम्हे दुरिया के सचे बारसा है बारंबार प्रणाम तुम्हे किये आप है राजिय सुकला जी आपकी उर से 51 पत्मद्राए श्राम जी के चड़ों में 51 पत्मद्राए लखन लाल जी के चड़ों में और 51 पत्मद्राए भारगोु जी के चऩों सवर्पत हैं बहुत-बहुत धनवाद कॉठ रसा दुम्हे हे निराकार हे नराकार मेरे सरकार प्रणाम तुम्हें दुनियां के सत्य बादता है बारंबार प्रणाम तुम्हें एक बार प्रेम से बोली ो परेद आप फुर्टम छिराम जी शरकार की पुरी लखन लाले ती पुरी जान की मैं जाद की पुरी आस्तोत गंबर की पुरी अहल मंतरा ले ती काई ही जय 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 रगु कुल के तू भगु पती गए बनही तप हे तू कि यह आज की लीला का पसारन यूट्यूब में धर्म संसकार चैनल पर किया गया है अगर जिसको देखना हो तो धर्म संसकार चैनल में आज की लीला देख सकते हैं आज आज़ाओ अगर आज़ाओ नहीं है कि झालनी में आपड़ के बादंसा कि आ गरा стала करका लो ऩेडिती कि प्सकेश कि 0 Il tô और गा है음 कि उर तर जर उरा है कि घर खोर में आदत smत ificación कि प्सकेश झाल झाल झाल